Hello commandos welcome to Biomentors classes online और अब हम यहाँ शुरू कर रहे हैं one shot of surface chemistry काफ़ी बढ़िया चैप्टर है ये और फ़िज़िकल केमिस्ट्री का लास्ट चैप्टर में से एक है और ये ऑलमोस्ट यहाँ पर ये कह सकते हैं कि थोड़े बहुत कॉन्सेप्ट्स हैं, लेकिन मोस्टली ये चैप्टर जो है वो थ्योरेटिकल है। तो इसमें और ये मान लो कि बहुत ही आसान क्वेश्चन है, एकदम फ्री के जो है यहाँ पर हमको नंबर मिलते हैं इस चैप्टर से तो इस चीज़ इस चैप्टर को मिस मत करना। एंड जो हम यहाँ पर देख रहे हैं उसको ही यहाँ पर अगर तुमने कर लिया तो बहुत अच्छे से हम यहाँ पर हमारे क्वेश्चंस को, हमारे एग्ज़ाम को अप्रोच कर पाएँगे। तो बस आ, देखते हैं इस चैप्टर में क्या क्या है। ठीक है, तीन चार चैप्टर, तीन चार उसमें ये चीज़ बटी हुई है, एब्जॉर्प्शन, एड्सॉर्प्शन का फिनोमेना, उसके बाद फिर कैटलिस्ट का फिनोमेना, और उसके बाद फिर कहीं जाके लास्ट में कोलॉइड्स का आता है। तो कोलॉइड्स का थोड़ा सा मेजर पार्ट है जो लेटर उसमें आएगा, लेकिन उससे पहले हमको ये सारी जानकारी एड्सॉर्प्शन और कैटलिस्ट के बारे में जानना है। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी के, one shot of surface chemistry. Hmm adsorption से यहाँ पर हम शुरू करेंगे। तो एड्सॉर्प्शन जो है ये जो चैप्टर है उसमें सबसे पहले हम एड्सॉर्प्शन के बारे में देखें। एड्सॉर्प्शन क्या होता है? एड्सॉर्प्शन का मतलब है adsorption is the surface phenomena in which one substance gets accumulated. ठीक है, इकट्ठा होना है ना, एक चीज जो है वो इकट्ठी हो जाती है किसके ऊपर? Over the surface of the another. तो यहाँ पर दूसरे सरफेस के ऊपर यहाँ पर ये चीज इकट्ठी हो जाती है, तो इसलिए ये एक सरफेस फिनोमेना होता है। एडजॉर्प्शन लिखा हुआ है, एडजॉर्प्शन, ठीक है, तो एड्सॉर्प्शन है, ध्यान रखना, एब्जॉर्प्शन अलग चीज होती है। सरफेस मतलब सिर्फ जो ऊपर ऊपर की परत होती है उसको हम सरफेस बोलते हैं, बाकी जो अंदर की चीज होती है उसको हम बल्क बोलते हैं। तो हम बल्क और सरफेस में हमको चीज क्लियर होनी चाहिए। सरफेस मतलब ऊपरी जो सतह होती है उसको हम सरफेस बोलते हैं, अंदर की चीज को हम बल्क बोलते हैं। तो जो सिर्फ और सिर्फ सरफेस के ऊपर ही चीज इकट्ठी हो रही है, उस इकट्ठे होने को, सरफेस के ऊपर बैठने को हम एड्सॉर्प्शन कहते हैं। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर डर्ट ओवर स्किन, जैसे हमारी स्किन के ऊपर डर्ट लग जाती है वो हो गया। चॉक ओवर ब्लैक बोर्ड है ना, जैसे ब्लैक बोर्ड के ऊपर चॉक लगी रहती है वो भी एड्सॉर्ब होती है ना, अंदर नहीं जाती, उसमें कहीं पे भी एब्जॉर्प्शन नहीं होता है। Water over raincoat, water over raincoat, raincoat हम जानते हैं रेनकोट के ऊपर वाटर आ जाता है तो वो चीज हो गई। कोरोजन, ठीक है, कोरोजन जो है यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि वो भी एक सरफेस फिनोमेना ही है, सरफेस पर ही होता है वो, है ना, बल्क के अंदर, अंदर से जंग नहीं लगती कभी, जंग केवल ऊपर ऊपर रखती है, ठीक है ना। चारकोल इन गैस मास्क, जो गैस मास्क होता है उसमें जो चारकोल यूज होता है वो भी एड्सॉर्प्शन का काम करता है, वहाँ पर जितनी भी गैसेस हैं वो एड्सॉर्ब हो जाती हैं। सिलिका जेल, सिलिका जेल जो है वो यहाँ पर मॉइस्चर को एड्सॉर्ब करने का काम करता है सिलिका जेल, है ना? तो वो भी एक सरफेस प्रोवाइड करता है। पेंट ओवर वॉल, वॉल के ऊपर जो पेंट होता है, हम जानते हैं कि अगर हम वॉल को उसको ठोकेंगे अंदर तो हम जानते हैं कि अंदर ईंट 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 पूरी ब्रिक्स निकलेंगी, है ना? क्यों? क्योंकि जो पेंट हमने किया है वो सिर्फ़ सरफेस तक ही सीमित है, वो कहीं अंदर तक ऐसा एब्जॉर्ब नहीं हुआ है कि पेंट हमको अंदर तक मिल जाएगा, इजंट it? तो यहाँ पर ये सारे एग्जाम्पल हैं एडजॉर्प्शन के, ठीक है? तो यहाँ पर जैसे एक प्रेशर है, यहाँ पर अच्छा खासा गैस गैसेस मौजूद हैं। यहाँ पर क्या होगा कि जैसे ही हम इसके अंदर एक एक्टिवेटेड चारकोल इंट्रोड्यूस करेंगे तो जितने भी गैस मॉलिक्यूल्स हैं वो कंपेयर यहाँ पर आकर के सबके सब सतह पर बैठ जाएँगे, इसके सतह पर बैठ जाएँगे, एड्सॉर्ब हो जाएँगे। तो हम देखेंगे कि यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा था और यहाँ पर प्रेशर एकदम से कम हो गया है due to the activated charcoal, क्योंकि एक्टिवेटेड चारकोल ने क्या किया है वहाँ पर, जैसे ही वो इंट्रोड्यूस किया गया उसने दूसरी गैसेस को एड्सॉर्ब कर लिया है, ठीक है? इतनी बात समझ में आ गई। Organic dyes like methylene blue loses its colour on introduction to charcoal. जो भी ऑर्गेनिक डाई होता है वो मिथाइलिन ब्लू कलर का जो होता है वो चीज लूज करता है अपना कलर, और जैसे ही उसके अंदर चारकोल लाया जाता है। ब्राउन शुगर के ऊपर भी अगर अपन अपन चारकोल इंट्रोड्यूस करेंगे तो व्हाइट शुगर में कन्वर्ट हो जाएगा, तो वही रॉ शुगर जो है वो रिफाइंड शुगर बन जाती है, है ना? ये चीज भी तुमने आ, पढ़ी होगी, तुम जानते होगे इस चीज के बारे में। इंपॉर्टेंट टर्म्स अब देख लेते हैं जो एड्सॉर्प्शन से रिलेटेड है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट टर्म्स है एड्सॉर्बेट। तो एड्सॉर्बेट क्या होता है? The substance which gets adsorb, जो सरफेस के ऊपर एड्सॉर्ब हो रहा है, यानी ऐसी चीज जो सरफेस के ऊपर जाकर के बैठ रही है उसको हम एड्सॉर्बेट कहेंगे। क्या कहेंगे? एड्सॉर्बेट। एड्सॉर्बेंट वो जिसके ऊपर एड्सॉर्प्शन हो रहा है, the substance over which the adsorption occurs, यानी कि जो अपना खुद का सरफेस प्रोवाइड कर रहा है वो स्पीशी जो है एड्सॉर्बेंट कहलाती है। जो आकर के बैठ रहा है वो एड्सॉर्बेट, जिसके ऊपर बैठ रहा है वो एड्सॉर्बेंट। बहुत सिंपल सी बात है ना। डीसॉर्प्शन, डीसॉर्प्शन मतलब reverse process of adsorption, that is removal of adsorbate from adsorbent, है ना। कोई आकर के बैठ गया तो एड्सॉर्बेट एड्सॉर्बेंट के ऊपर आकर के बैठ गया तो इसको एड्सॉर्प्शन बोलेंगे, उठकर चला गया उसे डिसॉर्प्शन कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो removal of adsorbate from adsorbent जो होता है उसको हम डिसॉर्प्शन कहते हैं। Since adsorption is a surface phenomena, it increases with increase in surface area. जैसे ही हम यहाँ पर, क्योंकि हम जानते हैं कि सरफेस फिनोमेना है, तो जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा उतना ज्यादा यहाँ पर हमको एड्सॉर्प्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। अब एड्सॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन में क्या अंतर है? दोनों सिमिलर टर्म्स हैं, एक एडजॉर्प्शन है, एक एब्जॉर्प्शन है। तो दोनों में अंतर यह होता है कि एडजॉर्प्शन जो होता है वो सरफेस फिनोमेना होता है, वहीं एब्जॉर्प्शन जो है वो बल्क फिनोमेना है, अंदर एब्जॉर्ब हो गया वो, है ना। एब्जॉर्ब अलग है, एड्सॉर्ब अलग है। Adsorbate can not penetrate in the bulk of the adsorbent, ठीक है। एड्सॉर्बेट जो है वो एड्सॉर्बेंट के बल्क में नहीं एड्सॉर्ब हो सकता है ना। वहीं एब्जॉर्बेट की अगर बात करेंगे, it can uniformly penetrate inside the bulk of absorbent. तो वहाँ एब्जॉर्ब, देखो यहाँ बी है ठीक है? तो यहाँ पर वो बल्क में चला जाता है। बटर पेपर वाटर जैसे इसका एग्जांपल है, यहाँ पर बटर पेपर इसका बटर पेपर के ऊपर वाटर जाता है तो एडजॉर्ब होता है, वो अंदर बल्क के अंदर नहीं जाता। वहीं गुलाब जामुन जो है वो चाशनी जो है गुलाब जामुन और चाशनी जो है वो आ, क्या बोलते हैं एब्जॉर्प्शन का एग्जांपल है क्योंकि हम जानते हैं गुलाब जामुन के अंदर ही वहाँ पर चाशनी एब्जॉर्ब हो जाती है ठीक है? तो ये चीज़ है एड्जॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन में अंतर। फिर जब सॉर्प्शन की बात करते हैं the phenomena in which the adsorption and absorption happens है ना? तो जहाँ पर ये चीज़ है ना phenomena in which adsorption and absorption happens simultaneously जहाँ पर ये दोनों चीज़ें साथ में हो जाएँ उसको हम यहाँ पर क्या बोलते हैं? सॉर्प्शन बोलते हैं सॉर्प्शन जैसे एग्जांपल के तौर पर chalk in what chalk in ink तो हम जानते हैं कि चौक को जब हम इंक के अंदर डिप करेंगे तो वहाँ पर जो कलर होगा, वो एड्सॉर्ब हो जाएगा और वो सिर्फ़ और सिर्फ़ सरफेस तक रहेगा। लेकिन जो वाटर होगा, वो एब्जॉर्ब होगा और पेनिट्रेट हो जाएगा बल्क के अंदर, चौक में, है ना? तो तुम जब चौक को इंक में डुबोगे और उसको तोड़ोगे तो तुम्हें दिखेगा कि जो कलर है, इंक का जो कलर है वो सिर्फ़ सरफेस तक ही है, लेकिन जो वेटनेस है, जो गीलापन है, वो तो अंदर तक हो जाएगा। उसका रीजन क्या है कि जो वाटर है वो तो एब्जॉर्ब हो गया, लेकिन जो डाई है वो सिर्फ़ एडजॉर्ब हुआ है है ना? तो जहाँ पर एड्जॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन साथ में अकर होते हैं, उसको हम सॉर्प्शन कहते हैं। ठीक है, बात क्लियर हो गई, है ना? अब मैकेनिज्म ऑफ़ एड्जॉर्प्शन कि यहाँ पर एड्जॉर्प्शन होता है तो क्यों होता है, why it happens, है ना, why adsorption. Now this is an important thing और ये एक कंसेप्चुअल पार्ट है, तो अच्छे से देखना। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं इसका एनवायरनमेंट जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। दस मॉलिक्यूल्स एट सरफेस ए, यहाँ पर अगर देखें, attracts the molecules from the surrounding in order to compensate the net force. तो अगर यहाँ पर हम देखते हैं ये ए मॉलिक्यूल है, ये बी मॉलिक्यूल है, तो बी मॉलिक्यूल बल्क का है, ए जो है वो सरफेस का है। तो अगर हम यहाँ पर ये देखेंगे कि ये मॉलिक्यूल सरफेस वाला है तो यहाँ पर नेट फोर्स जो है जीरो नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो दूसरे दूसरे मॉलिक्यूल्स हैं जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स इसको लगा रहे हैं तो वो अंदर की तरफ़ इसको खींचेंगे। वहीं अगर बी की बात करते हैं जो कि बल्क में बैठा हुआ मॉलिक्यूल है, तो उसमें सारी ही तरफ़ से बराबर बराबर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स आती है, तो इस वजह से नेट फोर्स तो है यहाँ पर जीरो हो जाता है बी के अंदर, ठीक है। तो इस वजह से thus the molecules at surface A, जो सरफेस पे जो मॉलिक्यूल्स हैं, अट्रैक्ट करते हैं from the surrounding in order to compensate the net force. अब वो चाहते हैं कि ये नेट फोर्स जो है कंपनसेट हो जाए, है ना। कंपनसेट इसलिए करवाते हैं क्योंकि यहाँ पर ये हायर एनर्जी स्टेट में हो जाते हैं, क्योंकि नेट फोर्स जीरो नहीं होती है। तो इस वजह से वो क्या करते हैं कि अपनी एनर्जी लोअरिंग करने के लिए वो यहाँ पर यहाँ पर ये चीजें जो है दूसरे मॉलिक्यूल्स जो बाहर से हैं उसको एब्जॉर्ब एड्सॉर्ब करते हैं, ठीक है। तो they from the surrounding in order to compensate the force. This justifies the fact that the extent of adsorption increases with increase in surface area. और इसी वजह से जितना ज्यादा सरफेस एरिया रहेगा, सरफेस पर मॉलिक्यूल्स उतने ज्यादा रहेंगे, उतने मॉलिक्यूल्स जो हैं, उन मॉलिक्यूल्स की जो सरफेस पर बैठे हुए हैं, उनकी नेट फोर्स ज़ीरो नहीं रहेगी, एनवायरनमेंट अलग रहेगा, इस वजह से एड्सॉर्प्शन ज़्यादा होगा, है ना। तो ये चीज़ हम यहाँ पर समझ सकते हैं। दूसरा, heat of adsorption. Since the molecules at the surface do not have net force zero, जो सरफेस पर बैठे हुए मॉलिक्यूल्स हैं उनका नेट फोर्स ज़ीरो नहीं होता है, thus they are highly unstable, और इसी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबल रहते हैं, ठीक है। We can say its surface energy is high, उसकी जो सरफेस एनर्जी होती है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। एज the adsorption starts, जैसे ही एड्सॉर्प्शन स्टार्ट होता है तो हम जानते हैं कि इसके ऊपर मॉलिक्यूल्स आकर के बैठना स्टार्ट कर देंगे, और जैसे ही एड्सॉर्प्शन होगा तो net force on the surface molecule starts decreasing, और इस वजह से जो ए मॉलिक्यूल्स था उसकी, क्योंकि इसके ऊपर आकर के कोई बैठ जाएगा तो इसके नेट फोर्स जो है वो ज़ीरो अब नहीं रहेगा, आ, मतलब ज़ीरो होना स्टार्ट हो जाएगा, ज़ीरो की तरफ़ टेंड होगा, क्योंकि सारी चीजें है ना, तो net force on the surface of molecule starts decreasing, they tends to go towards more stability, और वो जाते हैं जब तक वो ज़्यादा स्टेबिलिटी रीच नहीं करते हैं ना, वो इसलिए होते हैं क्योंकि स्टेबिलिटी जो है उनको चाहिए रहती है। They will have lower surface energy, जैसे ही वो एब्जॉर्ब करेंगे तो उनकी सरफेस एनर्जी जो है वो लोअर हो जाएगी, isn't it. So the energy will be released, that is delta H जो है वो नेगेटिव रहेगा, और हम कह सकते हैं कि ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। This is an important thing that adsorption is an exothermic process, ठीक है। क्यों होता है? क्योंकि उसकी सरफेस एनर्जी जो है कम हो रही होती है, सरफेस एनर्जी कम होगी तो ओवरऑल एनर्जी जो है लोअर हो रही है, और लोअरिंग एनर्जी हो रही है इसका मतलब एनर्जी जो है वो हीट में बदल रही है, तो delta H negative exothermic reaction है, ठीक है। स्पॉन्टेनिटी की अगर बात करते हैं तो स्पॉन्टेनिटी में हम देखते हैं तो delta G is equal to delta H minus T delta S है। डेल्टा जी जो है स्पॉन्टेनिटी के लिए delta G less than zero होना चाहिए, ये हम जानते हैं। अगर डेल्टा जी जो है वो delta H minus T delta S है और delta H enthalpy of the process है, delta S entropy of the process है। एंट्रोपी का मतलब होता है रैंडमनेस, यानी कि कितना ज्यादा चीज बिखरी हुई है, है ना, जितना ज्यादा डिसऑर्डर है, तो डिसऑर्डर इंक्रीजेस, एंट्रोपी इंक्रीजेस। हम जानते हैं जितना ज्यादा रैंडमनेस बढ़ेगी उतना ज्यादा यहाँ पर एंट्रोपी बढ़ेगी, ठीक है। तो जैसे जैसे डिसऑर्डर इंक्रीज होगा एंट्रोपी भी आ, क्या बोलते हैं इंक्रीज होगी, यहाँ पर इंक्रीज होना चाहिए, एंट्रोपी इंक्रीजेस, ठीक है। और अगर डिसऑर्डर ऑर्डर इंक्रीज होगा, है ना, ऑर्डर अगर वहाँ पर मतलब चीज ज्यादा ऑर्डर्ड वे में जाएगी, इंक्रीज होगी, तो यहाँ पर एंट्रोपी जो है वो डिक्रीज होगी, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखना, delta G is equal to delta H minus T delta S, यहाँ पर हम देख सकते हैं। तो ये चीज तो नेगेटिव है, डेल्टा एच का नेगेटिव था, एक्सोथर्मिक था, और डेल्टा एस जो है वो भी नेगेटिव होता है। अब क्यों नेगेटिव होता है? क्योंकि जब बाहर की जो दूसरी गैसेस हैं जो इधर उधर पहले बिखरी हुई थी, लेकिन एड्सॉर्प्शन की वजह से वो चीज वहाँ पर आकर के बैठ गई है, तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो बिखरे, बिखराव जो है वो कम हो गया है। चीज़ जो है ज़्यादा बिखरी हुई से कम बिखरी हो गई है, यानी कि रैंडमनेस कम हो गई है। इसलिए हम बोलेंगे कि यहाँ पर एंट्रोपी घट गई है तो डेल्टा एस नेगेटिव होगा, जिसकी वजह से यहाँ पर माइनस टी डेल्टा एस जो है वो पूरी चीज़ पॉजिटिव हो जाएगी। अब ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, इसका मतलब अब पूरी चीज़ इस बात पर डिपेंड करेगी कि डेल्टा एच जो है वो कितना नेगेटिव है, है ना। तो in adsorption the randomness decreases and hence delta S is negative. Delta G is equal to delta H minus T delta S. If delta H is negative, delta H जो कि नेगेटिव है is more than minus T delta S जो कि पॉजिटिव है, तो डेल्टा जी जो है वो नेगेटिव होगा और स्पॉन्टेनियस होगा प्रोसेस, तो एड्सॉर्प्शन कंटिन्यू करेगा। सही बात है। As the adsorption process continues, जैसे जैसे प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू होती जाएगी, net force of the surface molecules starts closing to zero. Net force जो सरफेस मॉलिक्यूल्स पर लग रहा है वो जीरो होना स्टार्ट हो जाएगा। इसका मतलब the need of adsorption decreases. जो एड्सॉर्प्शन की नीड थी, जिस एड्सॉर्प्शन की नीड क्यों थी, क्योंकि नेट फोर्स जीरो नहीं था सरफेस मॉलिक्यूल्स का, उनको कम करना था, लोअर एनर्जी करना था, तो इस वजह से यहाँ पर उनका नीड ऑफ एड्सॉर्प्शन जो है घटता जाएगा, है ना। नीड ऑफ एड्सॉर्प्शन घटने की वजह से लेस एनर्जी is release, और इसी वजह से कम एनर्जी रिलीज होगी, less energy will be release and delta H becomes less negative, isn't it? तो the need of adsorption, जो एड्सॉर्प्शन की नीड है वो घटती जाएगी, जिसकी वजह से लेस एनर्जी जो है वो रिलीज होगी, और लेस एनर्जी रिलीज होने की वजह से डेल्टा एच जो है वो लेस नेगेटिव हो जाएगा। और जैसे ही वो लेस नेगेटिव होगा, as soon as delta H negative becomes equal to minus T delta S, क्योंकि माइनस टी डेल्टा एस तो उतना ही है, लेकिन क्योंकि डेल्टा एच जो कि पहले किसी जमाने में इस माइनस टी डेल्टा एस से ज्यादा नेगेटिव था, तो इस वजह से ओवरऑल डेल्टा जी नेगेटिव हो रहा था, मतलब डेल्टा एच जीत रहा था उस टाइम। लेकिन जैसे जैसे डेल्टा एच कम होता जाएगा, डेल्टा एच कम नेगेटिव होता जाएगा, एक टाइम ऐसा आएगा जब माइनस टी डेल्टा एस के बराबर आ जाएगा। जैसे ही वो बराबर आ जाएगा तो हम बोलेंगे डेल्टा जी जो है वो जीरो हो गया है, क्योंकि delta H minus T delta S दोनों एक दूसरे को काट देंगे, आंसर चीज जीरो हो जाएगी। यानी कि डेल्टा जी जैसे ही जीरो हुआ, हम बोलेंगे कि इक्विलिब्रियम रीच हो जाएगा और एड्सॉर्प्शन जो है अब वो स्टॉप हो जाएगा, एड्सॉर्प्शन प्रोसेस स्टॉप हो जाएगी। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। हम्म, तो ये चीज हम यहाँ पर देख सकते हैं, है ना। तो ये चीज बहुत अच्छे से ध्यान रखना कि ये चीज इंपॉर्टेंट है और ये चीज तुम्हें समझना इंपॉर्टेंट है। तो डेल्टा एच नेगेटिव होता है, डेल्टा एस नेगेटिव होता है और डेल्टा जी भी नेगेटिव होता है। ठीक है, अगर एड्सॉर्प्शन हो रहा है तो। एक बार एड्सॉर्प्शन स्टॉप हुआ मतलब डेल्टा जी जो है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये चीज हमको क्लियर होनी चाहिए। ठीक है, बात समझ में आ गई, है ना। हम्म, तो अब देखते हैं हम types of adsorption. Types of adsorption जो है इसमें फिजिसॉर्प्शन और केमिसॉर्प्शन दो टाइप के एड्सॉर्प्शन होते हैं। फिजिकल एड्सॉर्प्शन जो है उसी को हम फिजिसॉर्प्शन बोलते हैं, है ना। तो there is no bond form between adsorbate and adsorbent. इस फिजिसॉर्प्शन में किसी भी प्रकार का कोई बॉन्ड फॉर्म नहीं होता है एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बेंट के बीच में। ठीक है, तो they are together only by the force of van der Waals interaction. Van der Waals interaction जो होते हैं, वैन डर वाल्स फोर्सेस जो होते हैं, उन्हीं के थ्रू वहाँ पर वो कनेक्शन होता है।
यानी कि वो जुड़े होते हैं। They are held together by van der Waals forces but यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई बॉन्ड फॉर्म नहीं होता है एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बर केवल टिके हुए हैं। ठीक है? जैसे एग्जांपल के तौर पर डर्ट ओवर स्किन है ना? गैस ऑन चारकोल गैस जो है चारकोल के ऊपर आ जाती है और चिपक जाती है मतलब एक प्रकार से चिपक गई, ठीक है? और अंदर एड्सॉर्ब नहीं हो रही है ना? तो लेकिन यहाँ पर जो चिपक गई है, कोई बॉन्ड फॉर्म नहीं हो रहा है है ना? वो सिर्फ़ टिके हुए हैं, यानी कि बैठ गए हैं आकर के, ऐसा समझ सकते हैं। डर्ट ओवर स्किन है ना? Very low energy of activation इनकी एक्टिवेशन एनर्जी काफ़ी कम होती है। डेल्टा एच नेगेटिव होता है और लेस एक्सोथर्मिक होता है। इनका जो डेल्टा एच होता है नेगेटिव तो होगा ही एड्सॉर्प्शन तो एक्सोथर्मिक होगा ही, लेकिन लेस एक्सोथर्मिक होगा फिजिसॉर्प्शन के केस में, ठीक है? Occurs at low temperature low temperature पर अकर होते हैं, ठीक है? वाटर ड्रॉपलेट्स ओवर लीव्स जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं वो आ, पत्तों के ऊपर तुमने देखा होगा कि ओस जब जम जाती है तो उसके ऊपर वाटर ड्रॉपलेट्स जम जाती है तो that is also a kind of adsorption only ठीक है ना? फिर केमिकल एड्सॉर्प्शन अगर हम देखते हैं तो केमिकल एड्सॉर्प्शन को ही हम केमिसॉर्प्शन बोलते हैं। तो यहाँ पर एक्चुअली बॉन्ड्स फॉर्म होते हैं, ठीक है? Actual bonds are formed between adsorbate and adsorbent इसका एग्जांपल है कोरोजन है ना? जंग जो लगती है, हम जानते हैं कि it is a reaction which takes place only at the surface तो इस वजह से यहाँ पर corrosion is an example of chemical adsorption ठीक है? हाई एनर्जी ऑफ़ एक्टिवेशन इसका डेल्टा एच ज़्यादा नेगेटिव होता है and therefore called as activated adsorption इसी को, इसीलिए हम लोग एक्टिवेटेड एड्सॉर्प्शन कहते हैं, क्योंकि इसका डेल्टा एच जो है वो काफ़ी नेगेटिव होता है, ज़्यादा नेगेटिव होता है, ठीक है? अकर्स एट हाई टेम्परेचर इस वजह से ये हाई टेम्परेचर पर अकर किया जाता है, <clears throat> ठीक है? Sometimes physisorption and chemisorption occur simultaneously ठीक है? कभी कभी फिजिसॉर्प्शन और केमिसॉर्प्शन जो है साथ में अकर करते हैं। हाइड्रोजनेशन ऑफ़ अल्कीन जब हम करते हैं तो उसमें फिजिसॉर्प्शन और केमिसॉर्प्शन दोनों ही साथ में अकर होते हैं तो इस वजह से ये एक टाइप का वो हो गया, है ना? तो फिजिसॉर्प्शन और केमिसॉर्प्शन में अंतर क्या है? फिजिसॉर्प्शन में बॉन्ड्स फॉर्म एक्चुअली जो होते हैं बॉन्ड्स एक्चुअली फॉर्म नहीं होते हैं फिजिसॉर्प्शन में, केवल वेंडरवॉल फोर्सेस रहती हैं, वहीं केमिसॉर्प्शन में यहाँ पर एक्चुअल बॉन्ड्स फॉर्म होते हैं, ठीक है? अब फीचर्स ऑफ़ फिजिसॉर्प्शन में देखें तो फीचर्स ऑफ़ फिजिसॉर्प्शन अगर हम देखते हैं फिजिसॉर्प्शन है not chemisorption lack of specificity lack of specificity मतलब नथिंग स्पेसिफिक किस चीज़ को लेकर के? देखो since there is no van der Waals force involved so there is nothing specific on the type of adsorbate which gets adsorbed over the adsorbent. ऐसा कुछ फिक्स नहीं रहता है कि कौन सा एड्सॉर्बेट जो है वो आकर के एड्सॉर्ब होगा। कोई सी भी चीज़ किसी भी चीज़ के ऊपर आकर के एड्सॉर्ब हो सकती है। It is nothing specific कि कोई पर्टिकुलर गैस ही आकर के एड्सॉर्ब होगी, दूसरी गैसेस एड्सॉर्ब नहीं होंगी, ऐसा कुछ नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि कोई पर्टिकुलर, जैसे मैं ऐसा समझो कि जैसे मैं आ, क्या बोलते हैं, रेनकोट है और रेनकोट में अगर बारिश होती है तो बारिश के पानी से भी बचाता है, लेकिन अगर किसी ने तुमको ऐसे पिचकारी फेंक के मार दी और उसमें से रंग निकल रहा है तो और तुमने रेनकोट पहना हुआ है तो तुम्हें उससे भी बचाएगा। ऐसा थोड़ा ना है कि डिस्क्रिमिनेट करेगा वो इस चीज को लेकर के क्या चीज तुम्हारे ऊपर फेंकी जा रही है ना। तो वो चीज है कि रेनकोट दोनों ही चीज से बचाएगा, मतलब कि आपको एड्सॉर्ब, एड्सॉर्प्शन जो हो रहा है वो स्पेसिफिक नहीं होता है, है ना, it is not specific to anything. तो वही चीज यहाँ पर बताने की कोश-, कोशिश की गई है कि there is nothing specific about adsorbate which gets adsorbed over adsorbent. Example, charcoal can adsorb SO2 and CO2, ठीक है, चारकोल जो है वो SO2 को भी एड्सॉर्ब करेगा और CO2 को भी एड्सॉर्ब करेगा, ठीक है। फिर नेचर ऑफ एड्सॉर्बेट की अगर बात करते हैं, नेचर ऑफ एड्सॉर्बेट जो होता है यहाँ पर, नेचर ऑफ एड्सॉर्बेट, तो इसमें हम देखते हैं the amount of adsorption will depend on the liquefiability of the gas. तो ये चीज ध्यान रखना कि नेचर ऑफ एड्सॉर्प्शन का ये एक फीचर है कि जो एड्सॉर्प्शन है हमारा वो क्या बोलते हैं इस बात पर डिपेंड करता है कि जो गैस एड्सॉर्ब हो रही है उसकी लिक्विफिएबिलिटी क्या है। लिक्विफिएबिलिटी यानी कि कौन कितनी आसानी से लिक्विफाई हो रहा है। तो ध्यान रखना, जो आसानी से लिक्विफाई होता है वो आसानी से एड्सॉर्ब होता है। जो इजीली लिक्विफाइड गैसेस होती हैं वो एड्सॉर्ब होती हैं ज्यादा रिएडिली, ज्यादा आसानी से, ठीक है। The ability of the gas to liquefy depends on the critical temperature of the gas because van der Waals forces are stronger near critical temperature. तो क्रिटिकल टेम्परेचर के पास the ability of the temperature to the ability of the gas to liquefy, है ना, एबिलिटी ऑफ द गैस जो लिक्विफाई होने की है वो डिपेंड करता है क्रिटिकल टेम्परेचर पर, है ना। तो क्रिटिकल टेम्परेचर जितना ज्यादा होता है उतनी आसानी से वो चीज लिक्विफाई होती है। On the critical temperature of the gas because van der Waals forces are stronger near critical temperature, therefore 1 gram of charcoal adsorbs more SO2 than CH4 and then H2। यानी कि SO2 जो गैस है वो कम ज्यादा किसको एड्सॉर्ब करेगा, वो इस चीज को एड्सॉर्ब, एड्सॉर्ब इस चीज पर डिपेंड करेगा कि कौन ज्यादा आसानी से लिक्विफाई होगा। तो जो SO2 है उसका क्रिटिकल टेम्परेचर 630 केल्विन है, मतलब जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज्यादा होता है वो आसानी से एड्सॉर्ब होता है। ये चीज ध्यान रखना, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, कि जो 630 के जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज्यादा होगा, जो आसानी से लिक्विफाई होगा वो आसानी से एड्सॉर्ब होगा। Then CH4 190 kelvin है और critical temperature of H2 is 33 kelvin, जो कि काफी कम है, तो इस वजह से इसको लिक्विफाई करना काफी डिफिकल्ट होता है, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर, अ, इसका एड्सॉर्प्शन भी काफी कठिन है H2 का, <clears throat> ठीक है। फिर रिवर्सिबल नेचर, इसका जो नेचर होता है, अ, किसका, फिजीसॉर्प्शन का, वो रिवर्सिबल नेचर का होता है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि सॉलिड अगर गैस के ऊपर एड्सॉर्ब हो रहा है, सॉलिड और गैस आकर के मिल रहे हैं, सॉलिड गैस का एक एड्सॉर्प्शन और एड्सॉर्बेट का एक वो चीज बन गया है और ये यहाँ पर हीट एड्सॉर्ब करेगा, ठीक है, यहाँ पर हीट जो है रिलीज करेगा क्योंकि हम जानते हैं एक्सोथर्मिक।
तो प्रेशर बढ़ाने पर एड्सॉर्प्शन बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ाएँगे तो एड्सॉर्प्शन जो है वो इंक्रीज होगा, यानी कि फॉरवर्ड जाएगा, क्योंकि प्रेशर कम होने से एड्सॉर्प्शन कम होगा, यानी कि ये चीज बैकवर्ड जाएगी। तो ये चीज ध्यान रखना, जितना ज्यादा हम प्रेशर इंक्रीज करेंगे तो एड्सॉर्प्शन बढ़ जाएगा, एड्सॉर्प्शन इंक्रीज होगा, क्योंकि हम गैस के ऊपर प्रेशर लगा रहे हैं तो ज्यादा मॉलिक्यूल्स अंदर की नीचे की तरफ जाएँगे और जाकर के एड्सॉर्ब हो जाएँगे सरफेस के ऊपर। वहीं टेम्परेचर अगर बढ़ाते हैं, टेम्परेचर बढ़ाने से एड्सॉर्प्शन घटता है, यानी कि ये चीज जो है बैकवर्ड शिफ्ट होगी टेम्परेचर घटाने से, ठीक है। और टेम्परेचर कम करने से एड्सॉर्प्शन बढ़ेगा, टेम्परेचर कम करने से एड्सॉर्प्शन बढ़ेगा, ये चीज फॉरवर्ड शिफ्ट होगी, ठीक है। तो ये चीज तुम ध्यान रखना कि प्रेशर और टेम्परेचर, यानी कि यहाँ पर ये चीज पता हो, चल रही है हमको कि एक रिवर्सिबल नेचर है इसका, यानी कि ये चीज एड्सॉर्प्शन और डीसॉर्प्शन दोनों ही कर सकते हैं, ठीक है। सरफेस एरिया, सरफेस एरिया ये है कि भाई सरफेस एरिया जितना ज्यादा होगा एड्सॉर्प्शन उतना ज्यादा होगा, डायरेक्टली रिलेटेड है। देयरफॉर फाइनली डिवाइडेड और porous substances are good adsorbent, वो गुड एड्सॉर्बेंट होते हैं, ठीक है। Enthalpy of adsorption, enthalpy of adsorption की बात करें तो weak van der Waals forces that is therefore less exothermic, ठीक है। 20 टू 40 किलो जूल पर मोल जो होता है इसका ये रहता है ना, वीक वैन डर वाल्स फोर्सेस होते हैं, लेस एक्सोथर्मिक होता है ये, ठीक है, लेस एक्सोथर्मिक होता है, इसलिए एंथैल्पी ऑफ एड्सॉर्प्शन भले ही नेगेटिव होती है क्योंकि वैन डर वाल्स फोर्सेस हैं, लेकिन कम एनर्जी रिलीज होती है, ठीक है। ये किसकी बात हो रही है हमारी, फिजिसॉर्प्शन की बात हो रही है, ठीक है। अब बात करते हैं केमिसॉर्प्शन के फीचर्स की, तो ये हाईली स्पेसिफिक होते हैं, है ना। हम ऐसा बोलते हैं कि केमिसॉर्प्शन में केमिकल बॉन्ड्स फॉर्म हो रहे हैं, तो सीधी सी बात है हर किसी के साथ तो कोई भी बॉन्ड फॉर्म नहीं कर लेगा। जो चीज एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बेंट दोनों के ऊपर ही डिपेंड करेगा कि दोनों एक दूसरे से रिएक्टिव है भी या नहीं। अगर रिएक्टिव होंगे तो ही यहाँ पर क्या होगा, वो स्पेसिफिकली उससे एक केमिसॉर्प्शन यानी कि केमिकल एड्सॉर्प्शन परफॉर्म करे। The one which are capable of forming bond are adsorbed and hence specific, और इसी वजह से वो स्पेसिफिक भी रहते हैं, ठीक है, क्योंकि बॉन्ड फॉर्म होता है वहां पे। इरिवर्सिबल प्रोसेस, इरिवर्सिबल होता है क्योंकि एक बार बॉन्ड फॉर्म हो गए, एक बार कोरोजन जंग लग गई तो वापस से ऐसा थोड़ा ना होता है कि जंग लगने के बाद हम उसको हटा सकते हैं। Once the bond is formed, it cannot be reversed, although the process is slow at lower temperature. Lower temperature पर ये प्रोसेस जो है स्लो होती है। It increases with increase in temperature. जैसे जैसे टेम्परेचर इंक्रीज होता है वैसे वैसे ये प्रोसेस इंक्रीज होती है। टेम्परेचर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा, तो ये सारी चीजें जो है फेवरेबल कंडीशन है केमिसॉर्प्शन की। केमिसॉर्प्शन इंक्रीज होगा with increase in temperature and increase in pressure, ठीक है। सरफेस एरिया, सरफेस एरिया बढ़ेगा तो केमिसॉर्प्शन बढ़ेगा, है ना। ये चीज तो ऑब्वियस है, मतलब ये तो चाहे फिजिसॉर्प्शन हो चाहे केमिसॉर्प्शन हो, सरफेस एरिया बढ़ने से केमिसॉर्प्शन मतलब कोई भी कोई सा भी एड्सॉर्प्शन हो वो बढ़ता ही है, क्योंकि सब सरफेस फिनोमेना है, ठीक है। एंथैल्पी की बात करें तो हाई नेगेटिव होती है। हमने ये देखा था कि जो क्या बोलते हैं फिजिसॉर्प्शन है वो लेस नेगेटिव होता है, ये हाई नेगेटिव होता है, ठीक है। 80 टू 240 किलो जूल ज्यादा एक्सोथर्मिक होता है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई केमिसॉर्प्शन से रिलेटेड।
अब अगर समराइज करें और इन दोनों का यहाँ पर हम डिफरेंस देखते हैं तो हम ये पाएँगे कि फिजिसॉर्प्शन में वेंडरवाल फोर्सेस होती हैं, इसमें फॉर्मेशन ऑफ़ बॉन्ड होता है, इसमें स्पेसिफिसिटी लैक करती है, इसमें हाईली स्पेसिफिक होते हैं ये। ये रिवर्सिबल होते हैं फिजिसॉर्प्शन केमिसॉर्प्शन ये रिवर्सिबल होता है। फिजिसॉर्प्शन जो है वो डिपेंड करता है नेचर ऑफ़ एड्सॉर्बेट पर, जो कि ज़्यादा लिक्विफेबल गैस होगी तो ज़्यादा एड्सॉर्प्शन बढ़ेगा। वहीं ये भी डिपेंड करता है नेचर पर, जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है वो प्रेफर किया जाता है, ठीक है। लो एंथैल्पी एंथैल्पी इसकी लो होती है 20 to 40 kilo joule per mole come exothermic होते हैं ये ये हाई एक्सोथर्मिक होते हैं, यहाँ पर 80 टू 240 किलो जूल पर मोल रहता है। टेम्परेचर लोअर टेम्परेचर प्रेफरेबल रहता है, इसमें हायर टेम्परेचर प्रेफरेबल रहता है। इसका एक्टिवेशन एनर्जी लो होता है, इसका एक्टिवेशन एनर्जी ज़्यादा होता है। इसमें मल्टी लेयर ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, इससे क्वेश्चन आ सकता है। मल्टी लेयर जो है वो फिजिसॉर्प्शन पे फॉर्म हो सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि वैन फोर्सेस हैं तो एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक आकर के बैठ सकते हैं तो मल्टी लेयर फॉर्म हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन केमिसॉर्प्शन जो है वो यूनिमोलिकुलर लेयर बनाता है, क्योंकि हमें पता है कि केमिकल बॉन्ड्स हो रहे हैं, तो एक बार जो पहली पहली लेयर ने अगर बॉन्ड्स बनाए तो सीधी बात है कि उसके ऊपर दूसरी चीज़ें जो होंगी वो आकर के बॉन्ड्स दोबारा नहीं बना सकती उन्हीं चीजों से, क्योंकि ऑलरेडी वो बॉन्ड फॉर्म कर चुके हैं। इस वजह से यहाँ पर यूनिमोलिकुलर लेयर फॉर्म देखने को मिलती है किसमें, केमिसॉर्प्शन में, ठीक है। अब एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म की बात करें तो एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म में हम देखते हैं कि it variation of amount of gas adsorbed expressed by X by M with the pressure at constant temperature, है ना, variation of amount of gas adsorbed, है ना। तो what is this Freundlich Lewis, ये एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म जो है वो किसका वेरिएशन बताता है, एड्सॉर्ब्ड गैस का, जो कि x by m से एक्सप्रेस किया गया है with pressure at constant temperature, pressure के साथ, है ना, उसका जब कांस्टेंट टेम्परेचर पर है तभी उसको आइसोथर्म बोल रहे हैं, इसलिए कांस्टेंट टेम्परेचर। तो ये चीज किसने दी थी, फ्रेंडलिक ने दी थी, ठीक है। इसका रिलेशनशिप क्या कहता है, रिलेशनशिप कहता है x by m is equal to K into P की power one by m, x by m is equal to K into P की power one by n, n जो है वो ग्रेटर देन वन होता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। यहाँ पर जो n है वो ग्रेटर देन वन है, इसका मतलब कि वन बाय एन जो है वो जीरो से वन के बीच में है, n by one by n जो है वो जीरो से वन के बीच में है। एक्स बाय एम क्या डिनोट करता है, एक्स बाय एम डिनोट करता है अमाउंट और मास, ठीक है, that is X of gas adsorbed, जो गैस एड्सॉर्ब हो रही है उसका जो मास है, जिसको हम एक्स से बोल रहे हैं, एड्सॉर्बेट का जो मास है वो एक्स है, by unit mass of adsorbent. तो यहाँ पर जो एम है वो क्या है, M is the mass of adsorbent, तो हम बोल सकते हैं gas adsorbed per unit mass of adsorbent, gas adsorbed per unit mass of adsorbent, तो उसको हम बोलते हैं एक्स बाय एम, और इसी को कहेंगे एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन, है ना, तो एक्सटेंट ऑफ एड्सॉर्प्शन है। और के एंड एन, ये जो के और एन है ये क्या है, ये कांस्टेंट है and depends on the nature of adsorbate and adsorbent, ये एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बेंट के नेचर पर डिपेंड करने वाली चीजें हैं, कौन, एड्सॉर्ब के और एन, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई है ना।
तो जो एड्सॉर्प्शन आता है, जो आइसोथर्म आता है, वो कैसा आता है? एक्स बाय एम यहाँ से शुरू हुआ, ये प्रेशर के टर्म्स में एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म है ये। तो यहाँ पर ये जो x by m versus P का ग्राफ है, ये कुछ इस तरीके से हमको देखने को मिलता है। ठीक है, एक टाइम के बाद आने पर ये चीज़ कांस्टेंट हो जाती है, बिल्कुल सेचुरेट हो जाती है। ठीक है तो x by m is equal to k into P की पावर वन बाय एन ये हमारा यूनिट वो है, क्या बोलते हैं फ्रेंडलिक लुइस आइसोथर्म की इक्वेशन है। और एट कांस्टेंट टेम्परेचर फिजिसॉर्प्शन जो है वो घटता है विथ इंक्रीज इन टेम्परेचर तो जब हम यहाँ पर देखते हैं कि जब टेम्परेचर है ना फिजिसॉर्प्शन जो है वो कांस्टेंट प्रेशर पर अगर देखें, मान लो यहाँ पर मैं कांस्टेंट प्रेशर ये प्रेशर की एक कांस्टेंट प्रेशर की एक लाइन बना दूँ, मान लो ये मैंने प्रेशर फिक्स कर दिया। इस प्रेशर पर हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हैं, यहाँ पर एड्सॉर्प्शन घट रहा है। तो हम देख सकते हैं कांस्टेंट प्रेशर कांस्टेंट प्रेशर पर physisorption decreases with increase in temperature 195, 244, 273 temperature बढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर एड्सॉर्प्शन घट रहा है, यहाँ पर देख लो, है ना, एड्सॉर्प्शन यहाँ पर घट रहा है, तो ये चीज़ यहाँ नीचे आती जा रही है। क्लियर ना? At higher pressure it approaches saturation तो जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज होगा तो हायर प्रेशर पर ये सेचुरेशन रीच कर जाएँगे। ठीक है, this is only valid at low pressure. इस वजह से ये जो इक्वेशन है x by m equal to k into equal to k into P की power one by n, this is only valid at low pressure. ये सिर्फ़ और सिर्फ़ लो प्रेशर पर ही वैलिड होती है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखना, x by m equal to k into P की power one by n is the Freundlich adsorption isotherm equation. इसी को हम फ्रेंडलिक एड्सॉर्प्शन आइसोथर्म इक्वेशन कहते हैं। ठीक है, बात इतनी बात क्लियर हो गई है ना। अब इसी में अगर मैं लॉग ले लूँ तो ये चीज़ क्या बनेगी, log x by m is equal to log k plus one by n log p, log x by m equal to one by log k plus one by n log p। तो uh, ये हमने वही इक्वेशन में यहाँ पर हमने क्या किया है, <clears throat> उसी चीज़ को दोनों तरफ़ लॉग ले लिया। जो हमारी इक्वेशन थी x by m is equals to k into P की पावर वन बाय एन, तो दोनों तरफ़ अगर मैं लॉग ले लूँगा तो log x by m equal to log k plus log p, लेकिन one by n log p। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं ये इक्वेशन आ जाएगी लॉग जब दोनों तरफ़ लेंगे तो हम देखेंगे कि जब हम log x by m versus log p graph plot करेंगे तो ये एक लीनियर रिलेशन दिख रहा है हमको। <clears throat> इसका मतलब ये लीनियरली रिलेटेड होगा, है ना, लीनियर रिलेशन है, स्ट्रेट लाइन आएगी और स्ट्रेट लाइन आएगी तो हम कह सकते हैं कि इसका कुछ ना कुछ स्लोप होगा। जो भी हमारा y equal to M x, यानी m नहीं, ये mx plus सी है, तो हम बोल सकते हैं कि जो x का कोएफिशिएंट है वन बाय एन वही हमारा स्लोप है। तो इसका स्लोप क्या है, प्लस वन बाय एन, और पॉजिटिव है, इसका मतलब ये एक चढ़ती हुई लाइन रहेगी। ठीक है, और शुरू कहाँ से हो रहा है, स्टार्ट्स फ्रॉम लॉग के, क्योंकि c की वैल्यू क्या है, लॉग के। तो इसका मतलब कुछ ग्राफ ऐसा आएगा लॉग के से शुरू होता हुआ एकदम चढ़ता हुआ स्ट्रेट लाइन का ग्राफ, जिसका स्लोप होगा प्लस वन बाय एन का। ठीक है, प्लस वन बाय एन ये चीज हो गई। तो x by m is equal to k into P की पावर वन बाय एन, तो वन बाय एन जो होगा वो इक्वल टू जीरो होगा, तो x बाय एम जो होगा वो के को अप्रोच करेगा मतलब कांस्टेंट हो जाएगा इंडिपेंडेंट ऑफ़ प्रेशर हो जाएगा। कब? जब वन बाय एन जो है वो ज़ीरो होगा। जब वन बाय एन ज़ीरो होगा, तब एक्स बाय एम क्योंकि ये चीज़ ज़ीरो हो गई तो पावर ज़ीरो हो गई। पावर ज़ीरो हो गई तो anything to the power zero is nothing but one तो ये चीज़ वन हो जाएगी। यानी x by m equal to k हो जाएगा, यानी कि एक्स बाय एम कांस्टेंट हो जाएगा एड्सॉर्प्शन कांस्टेंट हो जाएगा। यानी अब वो चीज़ इंडिपेंडेंट ऑफ़ प्रेशर हो जाएगी, ठीक है, वो प्रेशर पर डिपेंडेंट नहीं रहेगी। लेकिन one by n equal to one अगर रहा if one by n equal to one तो x by m जो होगा, हम बोल सकते हैं कि ये अगर वन है तो ये x by m is directly proportional to P, it will be directly proportional to P. और जैसे ही वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हुआ तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर आ, जो रहेगा तो शुरुआत में हम देखेंगे कब जब वन बाय एन वन के बराबर रहेगा तो एक्स बाय एम जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू पी रहेगा, है ना, ये चीज़। और वन बाय एन जो है वो ज़ीरो से वन के बीच में ही लाई कर सकता है, वन से ज़ीरो ज़ीरो से वन के बीच में ही लाई कर सकता है, वन से बड़ा नहीं होगा, ज़ीरो से छोटा नहीं होगा, ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब एड्सॉर्प्शन सॉल्यूशन फेस में अगर देखते हैं तो सेम चीज़ जो यहाँ पर हम देख रहे हैं, अगर उस चीज़ को हमने सॉल्यूशन फेस में देखते हैं तो कॉन्सेंट्रेटेड एसिड है, उसमें अगर हमने चारकोल इंक्रीज किया तो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ़ एसिड जो है वो डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि जो दूसरे आयंस हैं जो एसिडिक कैरेक्टर को डिटरमाइन करते हैं, H plus ions जो है वो एड्सॉर्ब हो जाएँगे इस चारकोल के ऊपर। ऐसे लिटमस सोल्यूशन जो है वो चारकोल के यूज़ करने पर कलरलेस हो जाएगा, ठीक है। MgOH whole twice का अगर पीपीटी है जो कि एड्सॉर्बेंट है, ठीक है, मैग्नेसॉन रिएजेंट के अंदर जो कि एड्सॉर्बेट होता है उसमें पीपीटी जो प्रेसिपिटेट है वो ब्लू टर्न आउट हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? ब्लू टर्न आउट हो जाएगा in the presence of Magneson reagent, ठीक है। तो ये है कुछ सॉल्यूशन फेस की बात, है ना। तो कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि extent of adsorption decreases with increase in temperature. तो एक्सटेंट ऑफ़ एड्सॉर्प्शन जो है वो टेम्परेचर बढ़ने के साथ घटता है। हमने देखा कि जैसे हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो एक्सटेंट ऑफ़ एड्सॉर्प्शन कम हो रहा है। Extent of adsorption depends on the concentration of the solute. तो हम जानते हैं वो यहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंड रहेगा। जैसे गैस के केस में प्रेशर पर डिपेंडेंट था, सॉल्यूशन के केस में ये कॉन्सेंट्रेशन पर डिपेंडेंट है। Also it depends on the nature of adsorbate and adsorbent. तो हम जानते हैं कि वहाँ पर भी K और वन बाय एन जो है वो एड्सॉर्बेट और एड्सॉर्बेंट के नेचर पर डिपेंड करते हैं। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ रहेगी, एग्जैक्टली सेम जो फ्रेंडलिक का था वही रहेगा, लेकिन यहाँ पर प्रेशर की जगह कॉन्सेंट्रेशन रहेगा। That's it, everything will be same, x equal to x by m equal to k into concentration की power one by n, that's it, है ना। तो एप्लीकेशन ऑफ़ एड्सॉर्प्शन अब देख लेते हैं, एड्सॉर्प्शन के एप्लीकेशंस क्या क्या है। तो गैस मास्क में इसका यहाँ पर क्या बोलते हैं एप्लीकेशन है चारकोल, है ना। Creation of high vacuum, charcoal के थ्रू हमको वैक्यूम क्रिएट करना है तो हम यहाँ पर कर सकते हैं। ह्यूमिडिटी कंट्रोल करना है तो सिलिका जेल यूज़ कर सकते हैं। तुमने तुमने लैपटॉप बैग्स के अंदर एक ऐसे छोटी छोटी चीजें लिखी रहेंगी, उसमें लिखा रहता है कि ये खाने की चीज नहीं है, ये खाने की वस्तु नहीं है, क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं उसको खोल के देखते हैं, उसको लगता है कि शक्कर है, जबकि वो शक्कर नहीं होती, वो सिलिका जेल होता है। और वो चीज इसलिए रखी जाती है क्योंकि वो मॉइस्चर एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। तो ये चीज है ना। Removal of colouring matter from solution, removal of colouring matter from solution, है ना। तो कलरिंग सॉल्यूशन जो है उससे अगर हमको कलर हटाना है तो एनिमल चारकोल का यूज करते हैं। हेट्रोजीनियस कैटालिसिस, हेट्रोजीनियस कैटालिसिस में यूज होता है ये। सेपरेशन ऑफ इनर्ट गैसेस में एड्सॉर्प्शन का यूज होता है, जब कोकोनट चारकोल यूज करते हैं। ड्रग एक्शन में यूज होता है, ठीक है। फ्रॉथ फ्लोटेशन में यूज होता है, ये चीज हम मेटलर्जी में देखेंगे, फ्रॉथ फ्लोटेशन। क्रोमेटोग्राफिक एनालिसिस में भी यहाँ पर एड्सॉर्प्शन टेक प्लेस करता है। All these are the applications of adsorption, है ना। हम्म, तो कैटालिसिस अब देखते हैं, तो इसमें क्या है कि it is a process of altering the rate of reaction. हम जानते हैं कैटालिसिस जो होती है, ये हमने केमिकल काइनेटिक्स में भी देखा था कि जो कैटालिसिस होता है वो यहाँ पर क्या करता है, ऑल्टर करता है रेट ऑफ रिएक्शन को। क्या करता है, ऑल्टर करता है रेट ऑफ रिएक्शन को। It is based on the theory of adsorption, वो एड्सॉर्प्शन की थ्योरी पर बेस्ड है। तो जब हम देखते हैं, आ, है ना, तो यहाँ पर क्या होता है कि जो KClO3 है, वैसे तो 653 टू 873 केल्विन टेम्परेचर पर KCl और 3O2 में ये चीज डिकम्पोज होती है, लेकिन जब हम यूज कर ले MnO2 तो यही चीज जो है वो कम लोअर टेम्परेचर पर काम चल जाएगा। 473 टू 633 केल्विन पर हमारा काम हो जाएगा KCl पर। सेम रिएक्शन हो रही है, लेकिन हमने यहाँ पर कैटालिसिस यूज कर लिया है, तो इस वजह से हमारी जो प्रोसेस है वो कंपैरेटिवली लोअर टेम्परेचर पर ही अकर हो गई, ठीक है। तो इस वजह से ये कैटालिसिस क्या करता है, ये रेट ऑफ रिएक्शन को ऑल्टर करता है। कैटालिसिस या कैटलिस्ट जो है वो क्या करता है, रेट ऑफ रिएक्शन को ऑल्टर करता है। For altering the activity of the catalyst, जो एक्टिविटी ऑफ द कैटलिस्ट को ही अगर हम यहाँ पर क्या बोलते हैं ऑल्टर करने की कोशिश करें कि कौन अच्छे से उसको, अगर कैटलिस्ट की एक्टिविटी को अच्छा करना है, एनहांस करना है, तो अगर एनहांस करना है तो हम यूज करेंगे प्रमोटर, ठीक है। और अगर डिक्रीज करना है कि भाई उसकी जो एक्टिविटी है वो बहुत ही तेज हो रही है तो उसमें पॉइजन है ना। तो एक प्रकार से ऐसा समझो कि एक इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन होता है कि अगर आप आ, कोई पर्टिकुलर इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन या कोई सी भी प्रोसेस के लिए कैटलिस्ट यूज कर रहे हैं, तो कैटलिस्ट यूज करने से होता क्या होगा कि यहाँ पर आ, जैसे ही आप कैटलिस्ट यूज करें तो हो सकता है कि कोई पर्टिकुलर रिएक्शन जो है वो हद से ज्यादा ही तेज हो जाए। इतनी तेज तो हम नहीं चाहते थे, तो हम क्या करेंगे कि भाई कैटलिस्ट इंक्रीज तो करवाना चाहते हैं, लेकिन इतना भी इंक्रीज नहीं जितना उस कैटलिस्ट की वजह से हो गया है। तो इस वजह से हम क्या करेंगे, हम वहां पर एक पॉइजन यूज कर लेंगे। उस पॉइजन के यूज करने से जो एक्टिविटी ऑफ कैटलिस्ट है वो कंपेरेटिवली कम हो जाएगी, यानी कि हमको जो रिएक्शन है वो आ, क्या बोलते हैं, बहुत ज्यादा तेज नहीं मिलेगी, मॉडरेटली जितना हमको चाहिए उतना हम वहां पर ला सकते हैं। ऐसे अगर मान लो कोई कैटलिस्ट हम यूज कर रहे हैं जिसकी वजह से रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ तो रहा है, तेज तो हो रही है रिएक्शन, लेकिन उतनी तेज नहीं हो रही जितनी हम चाहते थे। हम चाहते हैं कि थोड़ा सा और इंक्रीज हो, तो हम क्या करेंगे कि उस टाइम पर वहां पर प्रमोटर यूज़ कर देंगे। तो promoter and poisons are nothing but they just alter the activity of catalyst. Catalyst जो भी काम कर रहा है उसकी एक्टिविटी को ऑल्टर करते हैं, या तो उसको इंप्रूव कर देते हैं या तो उसको और कम कर देते हैं, है ना। तो वो चीज depending on the use to use हम यहाँ पर यूज करते हैं, है ना। तो एनहांसिंग के लिए ध्यान रखना, प्रमोटर यूज करते हैं, और डिक्रीज करने के लिए यहाँ पर हम पॉइजन यूज करते हैं, ठीक बात है ना। तो these are not just catalyst, catalyst are different, है ना, ये कैटलिस्ट नहीं है, ठीक है। Promoters and poisons are not catalyst, catalyst are different. These promoters, these promoters and poisons are just like supplements, ये सिर्फ और सिर्फ सप्लीमेंट्स ही है। They just control the activity of catalyst, ठीक है, वो सिर्फ और सिर्फ एक्टिविटी ऑफ द कैटलिस्ट को कंट्रोल करते हैं। Sometimes the used catalyst is not increasing the rate of reaction as required, so we use promoter to complete the job. समझ रहे हो बात को? तो हम यहाँ पर वो करते हैं। तो N two plus three H two gives two N H three, तो हमने आयरन कैटलिस्ट यहाँ पर यूज किया, लेकिन मजा नहीं आ रहा था, तो हमने कहा थोड़ा सा और तेज इंक्रीज करते हैं कैटलिस्ट, तुम थोड़ा अच्छे से काम करो तो जरा, तो हमने यूज कर लिया यहाँ पर मोलिब्डेनम। तो मोलिब्डेनम ने बोला कैटलिस्ट को कि भाई तुम अच्छे से काम करो, तो अब वो अच्छे से काम करेगा और यहाँ पर हमको जो जरूरत है वो चीज पूरी होगी। Sometimes the use catalyst is increasing the rate more than what is required. कभी-कभी वो चीज कैटलिस्ट जो है इतना इंक्रीज कर देता है रेट जितना हमको जरूरत थी भी नहीं। तो and thus in order to control its activity we use poison. इस वजह से हम पॉइजन यूज करते हैं। जैसे अल्काइंस से हमको अगर अल्केन बनाना है तो अगर प्लेटिनम यूज किया हमने तो यहाँ पर, आ, मतलब अल्काइंस में अगर H2 के साथ आ, करेंगे रिएक्शन, रिडक्शन करेंगे प्लेटिनम की प्रेजेंस में, तो अल्केन बन जाएगा। लेकिन हम नहीं चाहते अल्केन, हम चाहते हैं अल्कीन बने, तो हम क्या करते हैं प्लेटिनम के साथ आर्सेनिक या सल्फर यूज करते हैं एज अ पॉइजन। तो ये जो पॉइजन है यूज होता है तो इसकी वजह से अल्कीन्स में ही आके हमारा प्रोडक्ट जो है रुक जाता है। नहीं तो अल्काइंस यानी कि ट्रिपल बॉन्ड वाला पहले डबल बॉन्ड बनाता है, फिर बिना रुके वो जो है सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाता है अल्कीन में। बट हम नहीं चाहते, हम चाहते हैं अल्कीन में ही रुके, तो इस वजह से हम पॉइजन यूज करेंगे आर्सेनिक एंड सल्फर, जिसकी वजह से प्लेटिनम की जो एक्टिविटी है वो कंट्रोल हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर प्रमोटर और पॉइजन को समझ लिया है, ठीक है। Types of catalyst, types of catalyst में अगर देखें तो एक होमोजेनियस कैटलिसिस होता है जिसमें reactants and catalyst are in the same phase, जो सेम फेज में होते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल के तौर पर लेड चैम्बर प्रोसेस जो है, ठीक है, two S O two plus O two gives two S O three, तो यहाँ पर एनओ एज अ कैटलिस्ट है, ये, ये भी, ये भी और ये भी सबके सब गैसियस फेज में है, तो इस वजह से यहाँ पर हम बोलेंगे कि ये homogeneous catalyst है। Hydrolysis of methyl acetate, hydrolysis of methyl acetate CH3COO CH3 liquid plus H2O liquid गिव्स HCl liquid तो यहाँ पर ये लिक्विड ये लिक्विड ये लिक्विड तो यहाँ पर भी हम बोल सकते हैं कि hydrolysis methyl acetate is an example of homogeneous catalyst hydrolysis of sugar C6H12O6 aqueous solution ये भी लिक्विड ये भी लिक्विड और ये भी लिक्विड कौन से जो कैटलिस्ट है वो भी H2SO4 है। तो इस टाइप के रिएक्शन को हम होमोजीनियस कैटलिसिस की कैटेगरी में डालते हैं। क्या बात समझ में आ गई? है ना? हेट्रोजीनियस कैटलिसिस की बात करें तो हेट्रोजीनियस कैटलिसिस जो है उसमें reactants and catalyst are in different phase उसमें जो है अलग अलग फ़ेज़ में होते हैं यहाँ पर कौन रिएक्टेंट्स एंड कैटलिस्ट पहला ऑक्सीडेशन ऑफ़ SO2 जैसे इसका एग्जांपल है तो it is not a lead chamber process तो जब लेड चैम्बर प्रोसेस से हट करके SO2 oxygen O2 के साथ मिलकर के SO3 बनाता है तो प्लेटिनम यहाँ पर सॉलिड स्टेट में यूज़ होता है। तो यहाँ पर ये गैस है, ये गैस है, ये सॉलिड है तो हेट्रोजीनियस हो गया। हैबर्स प्रोसेस में भी हम देख रहे हैं N2 plus three H two Q H three में बना रहा है, लेकिन इसमें भी हम यहाँ पर क्या यूज़ कर रहे हैं? आयरन सॉलिड यूज़ कर रहे हैं, जो कि अदर फेज में है एज that of reactants इस वजह से ये चीज़ हेट्रोजीनियस कैटलिसिस में आएगी, ठीक है? ओसवाल्स प्रोसेस को अगर देखें तो ओसवाल्स प्रोसेस जो है, ये गैस है, ये गैस है, ये सॉलिड है। तो हम यहाँ बोल सकते हैं ये गैस ये गैस, ये सॉलिड तो यहाँ पर भी ये हेट्रोजीनियस कैटलिसिस है है ना? हाइड्रोजनेशन ऑफ़ वेजिटेबल ऑयल में देखें तो ये लिक्विड है, ये गैस है, ये सॉलिड है, सब कुछ ही अलग अलग है तो हम बोल सकते हैं ये भी हेट्रोजीनियस कैटलिसिस, ठीक है? अब modern adsorption theory of catalysis अगर देखते हैं कि ये कैटलिसिस जो है काम कैसे कर रहा है, इसमें एड्सॉर्प्शन थ्योरी लग कैसे रही है, तो अगर उसके ऊपर देखें तो सबसे पहली स्टेप जो इसके अंदर आती है वो आती है diffusion of reactants over surface, यानी कि जो रिएक्टेंट्स हैं वो सरफेस के आसपास यहाँ पर उसकी विसिनिटी में आएँगे। तो ये रहे रिएक्टेंट मॉलिक्यूल्स और ये रहा हमारा एड्सॉर्बे एड्सॉर्बेंट, ठीक है, और ये है इसका सरफेस। तो इसकी जो सरफेस जो वैलेंसीज हैं, जो खाली वैलेंसीज हैं, वो ये दोनों हैं। तो अब यहाँ पर आकर के जो हमारे रिएक्टेंट्स हैं वो नेक्स्ट स्टेप में हम बोलेंगे कि adsorption of reactants over the surface of catalyst, यानी कि यहाँ पर जो हमारे आ, क्या बोलते हैं वो हैं, क्या बोलते हैं रिएक्टेंट्स हैं, वो यहाँ पर क्या हो गए, सरफेस के ऊपर आकर के यहाँ पर एड्सॉर्ब हो गए। तो adsorption of the reactants over the surface of the catalyst, ठीक है। Bulk atoms, surface atoms of catalyst have free valencies, है ना, bulk atoms and surface atoms of catalyst have free valencies for reactants to come and sit, that is they provide a seat for the reactants to, ठीक है। आ, तो यहाँ पर अनलाइक बल्क एटम्स हो, अच्छा अनलाइक लिखा हुआ है लेकिन ये एक ही लाइन में आएगा, अनलाइक बल्क एटम्स यहाँ पर सरफेस एटम्स जो हैं कैटलिस्ट की जो वैलेंसीज है वो सब uh, जैसे बल्क है तो बल्क की चारों वैलेंसीज जो है एक दूसरे से भरी हुई है, लेकिन जो सरफेस का मॉलिक्यूल है उसमें जो सरफेस के बाहर की तरफ जो वैलेंसी वो खाली है, इस वजह से आकर के वो जो खाली जगह है उसने प्रोवाइड करी है इनकमिंग रिएक्टेंट्स की सीट प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है, कि reactants are adsorbed over the seat of the surface, तो सीट ऑफ द सरफेस पर एड्सॉर्ब हो गए वो आकर के। फॉर्मेशन ऑफ इंटरमीडिएट, इसके बाद फिर एक एक्टिवेटेड कॉम्प्लेक्स बनता है जिसमें यहाँ पर ए और बी आजू बाजू वाली पोजीशन में होने की वजह से यहाँ पर बढ़िया यहाँ पर रिएक्ट करते हैं और रिएक्ट करके एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर क्या होता है, फिर डीसॉर्प्शन ऑफ़ प्रोडक्ट होता है। तो डीसॉर्प्शन ऑफ़ प्रोडक्ट मतलब कि जो भी हमारा इंटरमीडिएट प्रोडक्ट था, वो यहाँ से वो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अलग हो जाएगा। तो हम बोलते हैं कि कैटलिस्ट जो है, ये कैटलिस्ट वैसा का वैसा रहेगा और हमारा प्रोडक्ट जो है वो अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारी मॉडर्न एड्सॉर्प्शन थ्योरी जो है, वो यहाँ पर काम करती है। समझ रहे हो बात को? इस तरीके से वो यहाँ पर काम, कैटलिस्ट जो है वो एज it is है और बाकी जो प्रोडक्ट है वो अलग हो जाता है। तो this is the this is how क्या बोलते हैं एड्सॉर्प्शन थ्योरी वर्क्स ठीक है? उसके बाद हम देखते हैं catalyst will now be available for other reactants catalyst जो है वो दूसरे रिएक्टेंट्स के लिए यहाँ पर अवेलेबल रहता है। This theory explains the activity of catalyst and tells us why the catalyst remains unchanged, but this theory does not explain the activities of promoters and poison. ठीक है कैटलिस्ट will जो है पांचवी इसकी यह पॉइंट हो गया कि जैसे ही वहाँ पर डीसॉर्प्शन हुआ ए और बी चले गए तो जो फिर अब वो वापस से सीट अवेलेबल हो गई तो कोई भी दूसरा इनकमिंग मॉलिक्यूल जो है वो यहाँ पर आकर के जो है वो सब बैठ जाएँगे और फिर रिएक्शन करके फिर निकलते जाएँगे। ठीक है? तो catalyst will now be available for other this theory explains the activity of catalyst and tells us why the catalyst remain unchanged तो ये हमको ये बताता है कि कैटलिस्ट क्यों अनचेंज रहता है पूरी प्रोसेस के दौरान। But this theory does not explain the activity of promoter और पॉइजन ये प्रमोटर और पॉइजन की एक्टिविटी को कैसे करते हैं, वो चीज़ ये चीज़ एक्सप्लेन नहीं करता है। ठीक है बात? हाँ तो अब देखते हैं important features of solid catalyst ठीक है तो important features of solid catalyst में हम देखते हैं कि केमिकली ये अनचेंज रहते हैं रिएक्शंस के दौरान पर, है ना, जब रिएक्शंस होते हैं तो उस टाइम पर ये जो केमिकली इसका जो फॉर्मूला है वो सेम रहता है। फ़िज़िकल फॉर्म में चेंज फ़िज़िकल फॉर्म जो है वो चेंज हो सकता है, यानी कि कोई चीज़ लंप से पाउडर बन सकती है, यानी कि कोई चीज़ अगर मान लो मैंने किसी की डल्ली डाली है, मान लो अदरक की डल्ली डाली है तो ज़रूरी नहीं है कि क्या बोलते हैं वो अगर कैटलिस्ट है मतलब डल्ली समझ रहे हो मतलब तुम लोग उसका हार्ड मास अगर मैंने डाला है तो हो सकता है कि रिएक्शन चेंज होने पर वो चूरा बन जाए तो उसका फ़िज़िकल फॉर्म चेंज हो सकता है बट केमिकली वो अनचेंज रहते हैं, ये चीज़। Even the small amount of amount can alter the rate of reaction efficiently छोटा सा भी अगर अपन अमाउंट लेते हैं कैटलिस्ट का तो बहुत खतरनाक तरीके से रेट ऑफ़ रिएक्शन पर फ़र्क डालता है। It does not affect any thermodynamic और इक्विलिब्रियम प्रॉपर्टीज़ वो किसी भी तरीके से यहाँ पर अफेक्ट नहीं करता है इक्विलिब्रियम प्रॉपर्टीज़ को अफेक्ट नहीं करता है वो ठीक है? तो ये चीज़ ध्यान रखना। फिर अगर इसकी एक्टिविटी की बात करते हैं आ, क्या बोलते हैं एक्टिविटी ऑफ़ सॉलिड कैटलिस्ट की तो activity of the catalyst depends on the strength of adsorption strength of adsorption पर डिपेंड करता है यहाँ पर activity of catalyst reactants must not reasonably strongly absorbed on catalyst to become active यहाँ पर रीजनेबली स्ट्रांगली एड्सॉर्ब होना uh, नहीं है ना adsorb on the catalyst to become active यहाँ पर कुछ भी करने की ज़रूरत uh, नहीं रहती है ना। Activity of the catalyst depends on the strength of adsorption कितना तगड़े तरीके से एड्सॉर्ब्ड हो रहा है वो Reactants must reasonably strongly adsorb उसको अच्छे खासे तरीके से एड्सॉर्ब होना पड़ेगा, तब जाके कैटलिस्ट जो है वो थोड़ा एक्टिवेट हो पाएगा। It must not be not get too strong that the desorption becomes difficult उतना खतरनाक स्ट्रॉन्ग भी नहीं होना चाहिए कि पता चला डीसॉर्प्शन ही कठिन हो गया उसका, है ना? Catalytic activity increases from group five to group 11 तो ये चीज़ ध्यान रखना। ग्रुप 5 टू ग्रुप 11 जो है कैटलिस्टिक एक्टिविटी जो इंक्रीज होती है ट्रांजिशन मेटल्स की it is maximum for group 7 8 and 9 जो ग्रुप 7 8 और 9 होते हैं, वो वहाँ पर maximum group maximum tendency show करते हैं कैटलिटिक टेंडेंसी ठीक है? फिर अगर हम बात करते हैं सिलेक्टिविटी की तो सिलेक्टिविटी में different catalyst catalyses different reactions and have different impact on the product तो यहाँ पर जो कैटलिस्ट हैं डिफरेंट कैटलिस्ट जो है वो कैटलाइज करते हैं डिफरेंट रिएक्शन को and have different impact on the product जैसे अगर मैं सेम रिएक्शन को अगर मैं अलग अलग तरीके से यहाँ पर कैटलिस्ट यूज़ करता हूँ तो हो सकता है वो डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स भी फॉर्म करे। जैसे सी और एच के केस में मैंने निकल यूज़ किया तो C H four plus H two बन गया। सी और एच टू को ही H2 को ही मैंने copper Z N oxide C R O two C R two O three के प्रेजेंस में किया तो मेरे को सी एच थ्री ओ एच मिल जाएगा। ठीक है? कार्बन मोनोऑक्साइड और H2 को ही मैंने कॉपर की प्रेजेंस में कराया तो मुझे एच सी एच मिल जाएगा। मतलब मुझे मीथेन, अल्कोहल, अल्डिहाइड अलग अलग प्रोडक्ट्स मिल रहे हैं यहाँ पर। चेंज ऑफ़ कैटलिस्ट करने से, है ना? चेंज ऑफ़ कैटलिस्ट करेंगे तो हमको डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स यहाँ पर मिल रहे हैं। तो समझ रहे हो? तो यहाँ पर सिलेक्टिविटी कहलाती है ये चीज़, ठीक है? Given catalyst is specific for catalyzing a particular reaction only and not all. तो ऐसा नहीं है कि कोई पर्टिकुलर जो कैटलिस्ट है वो सारे ही रिएक्शन को कैटलाइज करने योग्य होता है, ऐसा नहीं है। वो कैटलिस्ट स्पेसिफिक होता है, यानी कि किसी पर्टिकुलर रिएक्शन को ही स्पेसिफाई स्पेसिफिकली कैटलाइज करता है, ठीक है। A substance which catalyzes one reaction may not act as catalyst for other. वो ज़रूरी नहीं है कि किसी दूसरी रिएक्शन के लिए भी वो कैटलिस्ट का काम करे, ठीक है। तो यही चीज़ वो कहना चाह रहा है सिलेक्टिविटी का मतलब। टाइप्स ऑफ़ कैटलिस्ट की अगर बात करते हैं तो टाइप्स ऑफ़ कैटलिस्ट यहाँ पर दो टाइप के होते हैं, एक पॉजिटिव कैटलिस्ट, एक नेगेटिव कैटलिस्ट। पॉजिटिव कैटलिस्ट वो जो इंक्रीज करता है रेट ऑफ़ रिएक्शन को, है ना, it increases the rate of reaction. और आ, क्या बोलते हैं टाइप uh, जो नेगेटिव कैटलिस्ट होते हैं वो डिक्रीज करते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर अल्कोहल, टेट्राइथाइल लेड, है ना, it slows down the ignition of petrol. तो यहाँ पर पेट्रोल का जो इग्निशन का प्रोसेस है उसको स्लो डाउन कर देते हैं, ये नेगेटिव कैटलिस्ट कहलाते हैं। मतलब कि जो पॉजिटिव कैटलिस्ट का ठीक उल्टा काम करते हैं। ऑटो कैटलिस्ट, ऑटो कैटलिस्ट वो होते हैं जो rate of reaction increases due to the formation of one of the product, जो किसी कोई वन ऑफ़ the product जो है ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, one of the product act as auto catalyst, यानी कि वो चीज यहाँ पर वन ऑफ़ the product जो है वो कैटलिस्ट का काम करता है, इस वजह से that product is said to be acting as auto catalyst, है ना। तो रेट ऑफ़ रिएक्शन जो है उसी वन ऑफ़ द प्रोडक्ट की वजह से इंक्रीज होती है। तो जैसे यहाँ पर हम बोल सकते हैं, जैसे ये हाइड्रोलिसिस ऑफ़ ईस्टर है तो हाइड्रोलिसिस ऑफ़ ईस्टर में एक प्रोडक्ट यहाँ पर एसिड है तो वही एसिड यहाँ पर एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करता है, वही मीडियम एसिडिक मीडियम ही एक कैटलिस्ट की तरह यहाँ पर रोल प्ले करता है, ठीक है? तो ये चीज़ हम यहाँ पर देख सकते हैं टाइप्स ऑफ़ कैटलिस्ट ठीक है? अब यहाँ पर शेप सिलेक्टिव कैटालिसिस भी होता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, this is also important. Shape selective catalysis, catalytic activity of such catalyst depends on the pore structure of the catalyst, ठीक है? Pore structure of the catalyst पर डिपेंड करने वाली जो कैटलिस्ट होता है, जो है ना, जो कैटलिटिक एक्टिविटी होती है, वो दरअसल क्या होती है, shape selective catalyst and shape and size of reactants, ठीक है? Shape and size of reactants पर डिपेंड करता है and thus called as shape selective catalyst, और इसीलिए उनको शेप सिलेक्टिव कैटलिसिस बोला जाता है। जियोलाइट्स, जैसे इसका एग्जांपल है zeolite ZSM5, important example, ठीक है? क्या होते हैं जियोलाइट्स? मेटल सिलिकेट्स होते हैं ये, एल्यूमिनियम ऑक्सीजन और सिलिकॉन का यहाँ पर एक थ्री डायमेंशनल नेटवर्क होता है, ठीक है? तो ये यहाँ पर ये चीज ध्यान रखना है तुमको, एल्यूमिनियम ऑक्सीजन सिलिकॉन एल्यूमिनो सिलिकेट होते हैं, मेटल सिलिकेट है ना, हनी कोम्ब लाइक स्ट्रक्चर होता है, used as ion exchanger, ion exchanger की तरह ये यूज करते हैं। Widely use in petrol petrochemical industry, ये पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में वाइडली यूज होते हैं क्योंकि ये अल्कोहल से गैसोलाइन बनाने के काम आते हैं। Z S M five, Z S M five जो है ये पेट, आ, उसके लिए काम आता है, ठीक है? तो widely use as petrochemical industry, alcohol से गैसोलाइन बनाने के काम आता हुआ ZSM5। क्या होता है Z S M five? Honeycomb like structure होता है इसका, तो इसका पोर स्ट्रक्चर होने की वजह से यहाँ पर ये चीज यूज होती है ना, और ये यूज होता है आयन एक्सचेंजर की तरह यहाँ पर, ठीक है? इतनी बात क्लियर हुई यहाँ पर, है ना? उसके बाद एंजाइम्स, तो एंजाइम्स जो होते हैं वो बायोकेमिकल कैटलिस्ट होते हैं, बायोकेमिकल कैटलिस्ट होते हैं ये, ठीक है? Catalyses natural reactions that are taking place inside every creature, जो भी क्रिएचर है, चाहे प्लांट एनिमल, जो भी चीजें होती हैं, इंसेक्ट्स, उनके अंदर जो कैटलिटिक एक्टिविटी होती हैं, जो नेचुरली होती हैं, वो जो नेचुरल कैटलिस्ट होते हैं वो एंजाइम्स होते हैं, ठीक है? These are the complex nitrogenous organic substances. क्या होते हैं ये? कॉम्प्लेक्स नाइट्रोजनस सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है? तो ये चीज nitrogenous organic substances, they actually are the proteins, वो प्रोटीन्स होते हैं of higher molecular mass, higher molecular mass के प्रोटीन्स होते हैं जो एक्टिविटी को इंक्रीज करते हैं, ठीक है? समझ में आई बात एंजाइम्स के बारे में, क्या होते हैं एंजाइम्स? उसके बाद जैसे एग्जांपल के तौर पर inversion of cane sugar, inversion of cane sugar जिसमें C twelve H twenty two O eleven H two के साथ मिलकर के यहाँ पर इन्वर्टेज की प्रेजेंस में, इन्वर्टेज की प्रेजेंस में यहाँ पर हमको ग्लूकोज और फ्रक्टोज देता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज देता है। Conversion of glucose to ethyl alcohol, अगर हम यहाँ पर C six H twelve O six को देखें तो ये C two H five O H में जाइमेज की प्रेजेंस में ये चीज करता है, है ना? तो ये चीज जाइमेज की प्रेजेंस में जो है ग्लूकोज इथाइल अल्कोहल में कन्वर्ट होता है।
स्टार्च टू माल्टोस की बात करें तो स्टार्च जो है यहाँ पर वो मॉलिक्यूल जो है वो यहाँ पर डायस्टेस यहाँ पर यूज़ करके डायस्टेस जो है उसकी प्रेजेंस में ये यहाँ पर टूट जाता है, माल्टोस में टूट जाता है, N C twelve H twenty two O eleven में टूट जाता है। तो पहले हमने C six H ten O five लिया था जो कि C twelve H twenty two O eleven maltose में कन्वर्ट हो गया। फिर माल्टोस से चीज़ ग्लूकोज में कन्वर्ट होती है, पहले चीज़ स्टार्च से माल्टोस जा रही है तो उसमें डायस्टेस यूज़ होता है, और अगर माल्टोस से फर्दर वो चीज़ और टूटती है, है ना, हाइड्रोलिसिस होता है उसका ग्लूकोज में, तो उस टाइम पर C twelve H twenty two O eleven ये माल्टोस है, माल्टोस से अगर हमको ग्लूकोज मिलता है तो ये प्रोसेस माल्टेस की प्रेजेंस में होता है। तो यहाँ पर जो एंजाइम यूज़ होता है वो माल्टेस होता है। तो अलग अलग यहाँ पर रिएक्शंस के लिए अलग अलग यहाँ पर हमको एंजाइम्स देखने को मिल रहे हैं, है ना, अलग अलग enzymes. Urea to ammonia, urea से अमोनिया में अगर देखते हैं तो N H two C O N H two, N H two C O N H two ये यूरिया है, इसका हाइड्रोलिसिस हुआ यूरिएस की प्रेजेंस में तो हमको अमोनिया मिलता है। तो यूरिया से अमोनिया बनाने के लिए हम जो एंजाइम देखते हैं जो यूज होता है वो होता है यूरिएस, ठीक है। स्टमक में जो रिएक्शंस होती हैं जिसमें प्रोटीन्स जो हैं वो पेप्टाइड्स में कन्वर्ट होते हैं, तो ये होता है इसमें पेप्सिन एंजाइम्स के अंदर की प्रेजेंस में ये चीज होती है। ऐसे ही अगर इंटेस्टाइन्स में अगर देखते हैं तो प्रोटीन से अमोनी अमीनो एसिड्स में ये चीज कन्वर्ट होती है in the presence of pancreatic trypsin, pancreatic trypsin की प्रेजेंस में। मिल्क टू कर्ड अगर हम देखते हैं तो मिल्क से कर्ड बनाने में लैक्टोबैसिलाई एंजाइम का यूज होता है। लैक्टोबैसिलाई जो है मिल्क से कर्ड बनाने में यहाँ पर हमारे लिए हेल्पफुल रहता है, ठीक है। फिर अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एंजाइम कैटलिस्ट की बात करते हैं तो they are highly efficient in nature. जो एंजाइम कैटलिस्ट होते हैं वो हाईली एफिशिएंट होते हैं। One enzyme molecule catalyses more than one million molecules of reactants per minute. Per minute जो है वो यहाँ पर मोर है ना, तो एक एंजाइम मॉलिक्यूल जो है वो कैटलाइज करता है एक लाख लगभग वन मिलियन दस लाख मॉलिक्यूल्स जो है एक रिएक्टेंट्स है ना ऑफ रिएक्टेंट्स पर मिनट, एक मिनट में लगभग दस लाख मॉलिक्यूल्स जो हैं वो एक मॉलिक्यूल एंजाइम का करता है। तो इतना शानदार एफिशिएंट होता है ये enzyme catalyst. Highly specific nature होते हैं इनके, specific nature, highly specific. One enzyme specifically catalyses only one biochemical reaction. ये चीज तुमको पता होगी कि एक एंजाइम स्पेसिफिकली सिर्फ और सिर्फ एक ही है ना, जितने भी हमने पूछा इन्वर्टेस है तो इन्वर्टेस केवल इन्वर्जन ऑफ केन शुगर में ही यूज होगा, इन्वर्टेस और किसी भी दूसरी रिएक्शन को कैटलाइज नहीं करेगा। तो in one enzyme specifically catalyses only one chemical, क्या बोलते हैं, बायोकेमिकल रिएक्शन, इस वजह से वो हाईली स्पेसिफिक नेचर कहा जाता है।
Highly active under optimum temperature optimum temperature पर ही ये यहाँ पर हाईली एक्टिव रहता है। Enzymes are active only at optimum temperature ठीक है? On either side of the optimum temperature activity of the enzyme decreases है ना? 298 टू 310 केल्विन जो होती है, यही ह्यूमन बॉडी का जो है ऑप्टिमम रेंज ऑफ़ टेम्परेचर कहलाता है। अगर हम 310 केल्विन से ऊपर जाएँगे तो भी हम यहाँ पर दिक्कत होगी और 298 केल्विन से नीचे जाएँगे तो भी हमको दिक्कत होगी। तो ह्यूमन बॉडी के लिए 310 kelvin is the optimum temperature ठीक है? Highly active at optimum pH also तो 5 टू 7 जो पीएच है वो ऑप्टिमम पीएच रहता है और अगर हम बहुत ज़्यादा एसिडिक या बहुत ज़्यादा बेसिक मीडियम की अगर बात करते हैं तो ऑटोमेटिकली जो एक्टिविटी ऑफ़ एंजाइम्स है वो कम हो जाती है, ठीक है? एंजाइम्स उतने अच्छे से काम नहीं करते हैं। Activity increases in the presence of activators activators की प्रेजेंस में ये चीज़ होती है, ठीक है? आ, मतलब क्या होती है? यहाँ पर एक्टिविटी एंजाइम्स की इंक्रीज होती है। यही एक्टिवेटर्स को हम को एंजाइम्स बोलते हैं। जैसे बिल्कुल प्रमोटर जैसे हुआ करता था वैसे ही यहाँ पर ये चीज़ जो है इंक्रीज करते हैं एक्टिविटी जैसे एग्जांपल के तौर पर विटामिन जितने भी विटामिन हैं Na plus M N two plus U two plus U two plus ये जितने भी आयंस हैं ये सब अपार्ट फ्रॉम विटामिन ये सारी चीज़ें जो हैं यूज़ होती हैं एज एन एक्टिवेटर यानी कि जो एंजाइम्स हैं उनकी एक्टिविटी को इंक्रीज करते हैं ये, ठीक है? Activity decreases due to the presence of inhibitors अगर इनहिबिटर्स यूज़ करते हैं, यानी कि जो जिस तरीके से पॉइजन्स होते हैं तो वो यहाँ पर एंजाइम्स की कैरेक्टरिस्टिक्स को कम करते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर आर्सेनिक आर्सेनिक जो है वो एंजाइम्स की एक्टिविटी को कम करता है, ठीक है? तो वो इनहिबिटर्स कहलाते हैं। तो ध्यान रखना एक्टिवेटर्स या कोएंजाइम्स और इनहिबिटर्स में क्या अंतर है तो मेरे ख्याल से ये चीज़ तुम लोग क्लियर रहेगी, है ना? मैकेनिज्म ऑफ़ एंजाइम कैटलिस्ट की बात करें तो एक लॉक की मैकेनिज्म होता है, ये चीज़ हम देखते हैं, है ना? Enzyme catalyst have characteristic shape है ना? कैरेक्टराइज्ड शेप होता है which makes them highly specific और इसी वजह से वो हाईली स्पेसिफिक होते हैं। That space is called as active site और उन्हीं को हम एक्टिव साइट कहते हैं। रिएक्टेंट और substrate gets adsorbed at the active sites which have complementary shape तो रिएक्टेंट्स और सबस्ट्रेट जो उसमें एब्जॉर्ब होते हैं एट the active site जो उस एक्टिव साइट में which have complementary shape उनका जो शेप होता है वो कॉम्प्लीमेंट्री शेप होता है। Further that intermediate decomposes to the product और फर्दर जहाँ पर वही जो इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बनता है, वही डिकम्पोज हो जाता है प्रोडक्ट में। जैसे कि एंजाइम और सबस्ट्रेट की बात करें तो ये लॉक की मैकेनिज्म है कि जैसे हम जानते हैं किसी पर्टिकुलर लॉक के लिए कोई पर्टिकुलर की ही वहाँ पर लगाई जा सकती है, वैसे ही सबस्ट्रेट का जो शेप होता है, वहाँ पर कोई स्पेसिफिक एंजाइम ही आकर के फिट इन हो सकता है। इसी शेप जो स्पेस है उसको एक्टिव साइट बोलते हैं। तो जितने भी एंजाइम्स है वो दरअसल यहाँ पर क्या करेंगे, इसके अंदर फिट इन हो जाएँगे और उसके बाद फिर एक इंटरमीडिएट कॉम्प्लेक्स बनेगा एंजाइम और सबस्ट्रेट का और बाद में वापस से ये जो है दोनों प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पर टूटने के बाद एंजाइम हमारा अलग हो जाएगा और प्रोडक्ट जो है अलग हो जाएँगे। तो इस तरीके से ये चीज जो है यहाँ पर हमको प्रोडक्ट इंटरमीडिएट जो है वो डिकम्पोज हो जाता है प्रोडक्ट में। ठीक है तो इस तरीके से लॉक की मैकेनिज्म होता है आ, क्या बोलते हैं एंजाइम कैटलिस्ट का। ठीक है बात समझ में आ गई है ना? हाँ कोलॉइड्स के बारे में अब हम जानते हैं। कोलॉइड्स जो है वो क्या है? Colloidal particles provide enormous surface area which makes them highly efficient और इसकी वजह से यहाँ पर सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा होने की वजह से कोलॉइड्स का, इस वजह से हम उसको सरफेस chhemmistrry में डील कर रहे हैं। अदरवाइज़ यहाँ पर कोलॉइड्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? Colloids are nothing but a type of solution तो उसको हम यहाँ पर सरफेस chhemmistrry में इसलिए डील कर रहे हैं क्योंकि इसका सरफेस एरिया इतना ज़्यादा होता है जिसकी वजह से इसकी जो एफिशिएंसी है वो काफ़ी इंक्रीज हो जाती है है ना? जैसे अदरक को हम कीसते हैं चाय बनाने के लिए तो जो किसा हुआ अदरक है और जो अदरक की डल्ली डाल देंगे तो सीधी सी बात है कि अदरक, किसा हुआ अदरक जो है हमको ज़्यादा स्वाद देगा चाय में, है कि नहीं? तो इसी वजह से यहाँ पर वो है, ऐसे सिरप्स जो होते हैं वो ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं रेदर देन टैबलेट्स तो इस वजह से, है ना? तो ऐसे भी तुम सोच सकते हो, उसका रीजन ये है कि ऑल these small जितना ज़्यादा स्मॉल एरिया होगा, उतना ज़्यादा एक्सपोज एरिया जो है सरफेस एरिया ज़्यादा होने की वजह से एक्सपोज एरिया ज़्यादा है है ना? तो इस वजह से वहाँ पर उसकी एफिशिएंसी जो है, जो एफिशिएंसी होती है वो इंक्रीज हो जाती है। A colloid is a heterogeneous solution in which one substance is dispersed, फैले रहना, है ना, in another in very fine particles, ठीक है? तो यहाँ पर एक कोलॉइड वो चीज़ है, एक हेट्रोजीनियस सॉल्यूशन के अंदर आता है ये, जिसमें एक सब्सटेंस जो है दूसरे सब्सटेंस के ऊपर फाइनली एकदम यहाँ पर डिस्पर्स्ड रहता है, ठीक है? फाइनली एकदम डिस्पर्स्ड रहता है, ठीक है? तो हम जानते हैं कि बचपन में हमने ट्रू सॉल्यूशन कोलॉइड्स और सस्पेंशन के बारे में पढ़ा था। तो ट्रू सॉल्यूशन जो होता है उसमें particle size less than one nanometre होता है और कोलॉइड्स में one to one one to one thousand nanometre होता है। This is the thing which makes colloids काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर, ठीक है? One nanometre to one thousand nanometre और सस्पेंशन जो होता है उसका साइज़ जो है वो ग्रेटर देन थाउज़ेंड नैनोमीटर होता है, उसको हम आ, बिल, बिल्कुल ऐसे नॉर्मली देख सकते हैं, जैसे रेत का पानी, हम रेत को आसानी से देख सकते हैं। It can't be seen with naked eyes, true solution में हम बिल्कुल नहीं देख सकते। शुगर ऑफ़ सॉल्ट सॉल्यूशन जो है, सॉल्ट सॉल्यूशन का जो शुगर uh, या सॉल्ट सॉल्यूशन जो होते हैं वो सब ट्रू सॉल्यूशन के एग्जाम्पल है। सैंड वाटर जो है वो सस्पेंशन का एग्जाम्पल है। Soap solution, milk, ice cream, fog, ये सब कोलॉइड्स का एग्जाम्पल है, ठीक है? ये सब कोलॉइड्स के एग्जाम्पल है। Dispersed phase, now this is an important, मतलब ये चीज है, ये चीज समझना। डिस्पर्स्ड फेस यानी कि सॉल्यूट जो है वो क्या सॉल्यूट uh, की तरह है, इसको सॉल्यूट की तरह ले सकते हैं, है ना। Substance in the form of finely divided particles that is colloidal range that is dispersed in another. तो वो चीज जो डिस्पर्स्ड है उसको हम बोलेंगे कि वो डिस्पर्स्ड फेज कहलाएगा। जो डिस्पर्स हो रहा है या जो फैला हुआ है वो डिस्पर्स्ड फेज। डिस्पर्शन मीडियम, इसको हम सॉल्वेंट की तरह ट्रीट कर सकते हैं, जैसे सॉल्वेंट होता है वैसे डिस्पर्शन मीडियम होता है।
Substance in which the dispersed phase is dispersed, जिसके अंदर डिस्पर्स्ड हो रहा है, जिसमें डिस्पर्स्ड है या जिसमें फैला हुआ है, उसको हम डिस्पर्शन मीडियम बोलते हैं, ठीक है। Note, it is not necessary that each dispersed phase particle lie in the colloidal range. ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि यहाँ पर हर डिस्पर्स्ड फेस पार्टिकल जो है वो कोलॉइडल रेंज में लाई करे। It can also be the group of smaller particles also. वो छोटे-छोटे ग्रुप ऑफ स्मॉलर पार्टिकल्स भी हो सकते हैं, grouping together to form in a colloidal, to lie in the colloidal range, ठीक है। Stability of the colloid means ability of dispersed uh, phase particles to remain dispersed in the dispersion medium. ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, इसको समझना कि स्टेबिलिटी जो है कोलॉइड की, उसका मतलब यह है, जब भी हम आगे आने वाले टाइम में स्टेबिलिटी ऑफ कोलॉइड की बात करेंगे, स्टेबिलिटी ऑफ कोलॉइड का मतलब यह है कि डिस्पर्स्ड फेज जो है वो फैला रहे। अगर वो नीचे जम गया, मतलब कोएगुलेट हो गया, मतलब प्रेसिपिटेट हो गया, तो वो चीज अब अनस्टेबल हो जाएगी, ठीक है। तो फैले, स्टेबल होने का मतलब, स्टेबिलिटी ऑफ कोलॉइड का मतलब यह है फैले रहना, ठीक है। अनस्टेबल कोलॉइड्स गेट्स कोएगुलेटेड या प्रेसिपिटेटेड, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये चीज क्लियर है तुमको, है ना। क्लासिफिकेशन ऑफ कोलॉइड्स की अगर हम बात करते हैं तो कोलॉइड्स को तीन तरीके से क्लासिफाई किया गया है, ठीक है। Physical state of dispersed phase and dispersion medium के आधार पर, nature of interaction between dispersed phase and dispersion medium के आधार पर, और types of particles in dispersed phase के आधार पर, पार्टिकल्स जो डिस्पर्स्ड फेस में है उसके आधार पर। तो एक एक करके सारी चीजों को देखते हैं हम। तो जब हम बात करेंगे क्या बोलते हैं फिजिकल स्टेट की, है ना, on the basis of physical state of dispersed phase and dispersion medium, तो ये चीजें बिल्कुल एनसीईआरटी में दी गई हैं, तुमको उसको ध्यान रखना है कि अगर हम सॉलिड को सॉलिड में मिलाएँगे तो वो सॉलिड सोल कहलाता है। इसके एग्जाम्पल्स ध्यान रखना, coloured glasses and gem stones, ये सारी चीजें, ठीक है। सॉलिड को अगर लिक्विड में मिलाएँगे तो वो सोल कहलाएगा, जैसे paints, not points, paints, cell fluids, ये सारी चीजें जो हैं एग्जाम्पल्स हैं सॉलिड इन लिक्विड के, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एग्जाम में डायरेक्ट आ जाता है कि which of the following is an example of solid in liquid sol या लिक्विड इन सॉलिड, इस टाइप से चीजें आ जाती हैं। तो तुमको ये सारे एग्जाम्पल्स जो हैं वो बाय हार्ट याद होने चाहिए, सच्ची बोल रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना। सॉलिड को अगर गैस में मिलाएँगे तो ये चीज एरोजोल कहलाती है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर स्मोक हो गया, डस्ट हो गया। लिक्विड अगर सॉलिड में मिलाया जा रहा है तो ये जेल कहलाता है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर चीज हो गया, जेलीज हो गई। लिक्विड अगर लिक्विड के अंदर मिलाएँगे तो ये इमल्शन कहलाएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, इसको हम बाद में देखेंगे। इमल्शन है, इसके example milk, butter, hair cream, ये सब इसके एग्जाम्पल्स में आएगा, ठीक है। लिक्विड जो है वो अगर गैस में मिलाया जाए तो एरोजोल, ये भी एरोजोल, अगर यानी कि डिस्पर्शन मीडियम जहाँ गैस हुआ तो वहाँ समझ जाना कि उसको एरोसोल ही कहेंगे, ठीक है, एरोसोल कहेंगे। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं लिक्विड को अगर हम गैस में ला रहे हैं तो ये fog, mist, cloud, insecticide sprays, ये सब इसके एग्जाम्पल है कि लिक्विड जो है वो गैस में डिस्पर्स। अगर गैस सॉलिड में डिस्पर्स्ड है तो उसको हम सॉलिड सोल कहेंगे। गैस अगर लिक्विड में डिस्पर्स्ड है तो उसको हम फोम कहेंगे, ठीक है। जैसे सॉलिड सोल के एग्जाम्पल हो गया प्यूमिक स्टोन, फोम, रबर, ये सब है ना, उसके एग्जाम्पल हो गए।
ऐसे गैस इन लिक्विड का जो फोम का एग्जांपल है, जैसे फ्रॉथ हो गया, झाग जिसे हम बोलते हैं, ठीक है, व्हिप्ड क्रीम, सोप, लेदर, है ना, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं यहाँ पर आ, किस चीज के, gas in gas in gas नहीं होता है, ये चीज ध्यान रखना, गैस इन गैस नहीं होता है। गैस को गैस में मिलाओगे तो वो तो ट्रू सॉल्यूशन जैसा एग्जिस्ट करेगा ना, आपको दिखेगा थोड़ा ना वो, है ना। तो इस वजह से ये चीज है, उसको डिस्पर्शन, उसको कम से कम कोलॉइडल रेंज में तो आए वो, बात समझ में आ रही है, तो इस वजह से, है ना, क्या बात समझ में आई, ठीक है। On the basis of nature of interaction between dispersed phase and dispersion medium. Now this is also important, ठीक है, इसको भी समझना इंपॉर्टेंट है, nature of interaction between dispersed phase and dispersion medium. अगर लायोफोबिक सोल्स की बात करते हैं तो लायोफोबिक सोल्स जैसे हाइड्रोफोबिक कहलाएगा ये वाटर के मीडियम, मतलब जब हम डिस्पर्शन मीडियम की बात करते हैं तो डिस्पर्शन मीडियम अगर वाटर है तो यहाँ पर हम बोलेंगे कि वो हाइड्रोफोबिक हम यूज करेंगे, उसके लिए जो वर्ड यूज करेंगे कौन सा यूज करेंगे, हाइड्रोफोबिक। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे मेटल सल्फाइड्स हो गया, मेटल सल्फाइड्स जो है वो हाइड्रोफोबिक नेचर के होते हैं, ठीक है, तो या हाइड्रोफोबिक या लायोफोबिक, है ना। तो फोबिया मतलब समझ रहे हो ना, फोबिया, फोबिया मतलब डर, तो यहाँ पर हाइड्रोफोबिक का मतलब ये है या लायोफोबिक का मतलब है these are liquid hating, ये लिक्विड से हेट करते हैं ना भाई, हमें नहीं चाहिए, ठीक है। These are formed by special techniques, ये स्पेशल टेक्निक से बनाए जाते हैं क्योंकि लिक्विड हेटिंग है, ये नहीं रहना चाहते लिक्विड में, अलग रहना चाहते हैं, तो डिस्पर्स्ड नहीं रहना चाहेंगे, तो इस वजह से उनको बनाने के लिए स्पेशल टेक्निक्स लगती हैं, इसलिए वो अनस्टेबल भी होते हैं। एक बार अगर वो अलग हो गए, मान लो कि अगर हमने उसको बनाया जैसे तैसे और वो अलग हो गए, अगर वो सेपरेट हो गए तो वो वापस से नहीं बनाए जा सकते, it can not be remixed. It can be coagulated by mixing of very small amount of electrolyte, ठीक है, वो जरा सा छोटा सा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट, अगर नींबू का पानी, नींबू भी अगर अपन ने उसके अंदर डाल दिया तो खटाक से कोएगुलेट हो जाएगा, तो वो चीज काफी अनस्टेबल रहती है, इसलिए उसको अनस्टेबल कहा गया है। They can be coagulated by very small amount of electrolyte, ठीक है, एंड they are irreversible, इस वजह से वो एक बार सेपरेट हो गए तो दोबारा नहीं बनाए जा सकते, इसलिए उनको इरिवर्सिबल कहा गया है। और उनको स्टेबलाइज करने के लिए हमको प्रिवेंशन स्टेबलाइजिंग एजेंट की जरूरत पड़ती है उनको प्रिवेंट करने के लिए, ठीक है। तो ये चीज होती है लायोफोबिक सोल्स के साथ, ठीक है। और दूसरी ही इसकी कैटेगरी आती है lyophilic sols. Now these lyophilic sols, जिसको हम वाटर के केस में, वाटर अगर डिस्पर्शन मीडियम है तो उसके केस में हम हाइड्रोफिलिक कहते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर गम, जेलेटिन, स्टार्च, है ना, तो एग्जांपल ध्यान रखना है लायोफिलिक के, ठीक है। गम, जेलेटिन, स्टार्च जो है वो लायोफिलिक सोल्स के एग्जांपल है। और जैसा कि वो लिक्विड हीटिंग होते हैं तो लिक्विड लविंग होते हैं, ठीक है, लिक्विड लविंग, ठीक है, हाइड्रोफिलिक यानी कि लिक्विड लविंग, ओके। तो it can be formed by simple techniques, उसको सिंपली अपन यहाँ पर नॉर्मली आसान, आसानी से, बड़ी आसानी से बनाए जा सकते हैं, लाइक जस्ट बाय मिक्सिंग और स्टिरिंग, जस्ट मिक्स कर दो और घुमा दो तो वो चीज आसानी से बन जाएगी। स्टेबल भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से वो कोएगुलेट हो जाए, है ना। Separation of dispersion and dispersion medium require special techniques, उनको अलग करने के लिए, है ना, उसको कोएगुलेट करने के लिए अलग अलग टेक्निक्स अपनानी पड़ती हैं, कठिन होता है उनको अलग करना। If separated, और अगर सेपरेट हो भी गए तो उनको दोबारा बनाया जा सकता है कि भाई वापस से मिक्सी में डालो, घुमा दो, बन जाएगा वापस। एंड they are reversible, इस वजह से उनको रिवर्सिबल भी कहा गया है। Small amount of electrolyte does not coagulate this sol, और इस वजह से वो काफी स्टेबल भी होते हैं। स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट से वो कोएगुलेट नहीं होते, कोएगुलेट मतलब नीचे जम जाना, नीचे नहीं जमते, इस वजह से काफी स्टेबल होते हैं। क्या बात समझ में आ गई? हाँ, तो अब बात करते हैं on the basis of types of particles of disperse phase की। Types of particles of disperse phase. तो मल्टीमोलिकुलर कोलॉइड्स की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पर एक मल्टीमोलिकुलर कोलॉइड्स होते हैं, तो ये क्या होता है, डिसोल्यूशन है ना, डिसोल्यूशन होने के बाद on dissolution small individual particles group together to lie in the colloidal range. वैसे तो ये जो स्मॉल इंडिविजुअल पार्टिकल्स होते हैं वो कोलॉइडल रेंज में लाई नहीं करते हैं इंडिविजुअली अगर देखा जाए तो, लेकिन जब ये साथ में आ जाते हैं तो ये ग्रुप टुगेदर हो जाते हैं और फिर बनाते हैं ये मल्टी मॉलिक्यूलर कोलॉइड। और वो लोग लाई करते हैं, जो ग्रुप है वो लाई करता है one two one thousand nanometre में। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर गोल्ड सोल हो गया, सल्फर सोल हो गया, ये सारे के सारे इसमें जो पार्टिकल्स हैं individual particles they do not lie in the colloidal range, but ये सब एक साथ एग्रीगेट हो जाते हैं, एक जगह पर आते हैं और फिर वो बनाते हैं मल्टी मॉलिक्यूलर कोलॉइड्स। ठीक है, तो ये जो चीज है ये कोलॉइडल रेंज में लाया करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो इसे कहते हैं हम मल्टी मॉलिक्यूलर कोलॉइड। इसका एग्जाम्पल्स ध्यान रखना, गोल्ड सोल और सल्फर सोल। ठीक है, फिर बात करते हैं मैक्रो मॉलिक्यूलर कोलॉइड्स की। Macro molecular colloids, the particle itself lie in the colloidal range. जो पार्टिकल्स हैं वो खुद ही कोलॉइडल रेंज में लाई करते हैं, यानी कि जो नॉर्मली हम बात करते हैं सिंगल मॉलिक्यूलर होते, सिंगल मॉलिक्यूल्स होते हैं और ये आ, क्या बोलते हैं, खुद ही कोलॉइडल रेंज में लाई करते हैं, काफी स्टेबल होते हैं और ट्रू सॉल्यूशन से रिजेंबल भी करते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर जैसे स्टार्च हो गया, सेल्यूलोज हो गया, प्रोटीन्स हो गए, एंजाइम्स हो गए, पॉलीथीन हो गया, नाइलॉन, पॉलीस्टायरीन, सिंथेटिक रबर, ये सारे इसके एग्जाम्पल्स आ जाएंगे मैक्रोमोलिकुलर कोलॉइड्स की। ठीक है, associated colloids is very important, this is an important topic. इसकी डेफिनेशन से रिलेटेड सारी चीजें जो भी एसोसिएटेड कोलॉइड से रिलेटेड जानकारी है वो तुमको याद रहनी चाहिए, ध्यान रहनी चाहिए। At lower concentration normal strong electrolyte. ठीक है, तो जब एसोसिएटेड कोलॉइड्स की खास बात ये होती है कि लोअर कॉन्सेंट्रेशन पर तो ये एक नॉर्मल स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह होते हैं, यानी कि एकदम डिसोसिएटेड फॉर्म में रहते हैं पूरे तरीके से। लेकिन जैसे ही कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है, हाई कॉन्सेंट्रेशन रीच होता है, तो एग्रीगेशन टुगेदर है ना, they aggregate together to come under the colloidal range, है ना। तो जो नॉर्मल स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होता है, यानी कि नॉर्मल डिसोसिएटेड फॉर्म में ये लोग बिखरे रहते हैं, कब? जब लो कॉन्सेंट्रेशन रहता है। हाई कॉन्सेंट्रेशन होने पर ये सब एक साथ आ जाते हैं और फिर लाए करते हैं ये कोलॉइडल रेंज में। ठीक है, तो aggregate together to come under the colloidal range and called as associated colloid. क्या कहलाते हैं ये? एसोसिएटेड कोलॉइड। तो लो कॉन्सेंट्रेशन पर नॉर्मल स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट यानी कि डिसोसिएटेड फॉर्म में रहेंगे, लेकिन जैसे ही कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज होगा तो और ज़्यादा ये सबके सब साथ में आ जाएँगे। They will aggregate together to come under the colloidal range ठीक है? तो इसे कहते हैं एसोसिएटेड कोलॉइड इसका एग्जांपल है मिसल ठीक है? तो एग्जांपल इसका क्या है? Micelle formation very important very important ठीक है? Micelle is formed after a minimum concentration called as critical micelle concentration. उसको हम क्या कहते हैं? क्रिटिकल मिसल कॉन्सेंट्रेशन कहते हैं। And after minimum temperature called as यहाँ पर क्राफ्ट टेम्परेचर इसको हम क्या बोलते हैं? क्राफ्ट टेम्परेचर बोलते हैं। क्राफ्ट टेम्परेचर एक्चुअली यहाँ होना था, ठीक है? तो यहाँ पर एग्जांपल क्या है? मिसल का। Micelle is formed after a minimum concentration called as critical micelle concentration यानी कि हम जानते हैं कि लोअर कॉन्सेंट्रेशन से हायर कॉन्सेंट्रेशन में जाने पर जो है वो क्या होता है? लोअर कॉन्सेंट्रेशन से हायर कॉन्सेंट्रेशन में जाने पर चीज़ जो है वो एसोसिएटेड कोलॉइड में कन्वर्ट होती है, यानी कि वो एसोसिएट होते हैं, कोलॉइडल रेंज में लाया करते हैं। वैसे ही मिसल भी ये होता है कि लोअर कॉन्सेंट्रेशन पर, micelle is an example of associated colloid, ठीक है? तो मिसल क्या करता है कि लो कॉन्सेंट्रेशन पर तो ऐसा बिखरा हुआ रहता है, लेकिन जैसे ही हायर कॉन्सेंट्रेशन होता है तो सब एक साथ आ जाते हैं, एग्रीगेट टुगेदर हो जाते हैं, और फिर वो चीज़ किसी पर्टिकुलर कॉन्सेंट्रेशन के बाद ही रीच होगी, है ना? हम कह रहे हैं कि हाई कॉन्सेंट्रेशन, तो कितना हाई है ना, कुछ तो लिमिट होती होगी उसकी, तो कौन सा मिनिमम कॉन्सेंट्रेशन है जिसके ऊपर ही यहाँ पर मिसल फॉर्मेशन टेक प्लेस कर सकता है, उसे हम बोलते हैं क्रिटिकल मिसल कॉन्सेंट्रेशन। तो सीएमसी या क्रिटिकल मिसल कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर वाला कॉन्सेंट्रेशन पर ही वो चीज एग्रीगेटेड कोलॉइड के फॉर्म में रहेगी, यानी कि एसोसिएटेड कोलॉइड के फॉर्म में रहेगी। अदरवाइज़ उससे नीचे, यानी कि सीएमसी यानी क्रिटिकल मिसल कॉन्सेंट्रेशन से नीचे कॉन्सेंट्रेशन पर वो एक नॉर्मल स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट की तरह ही रहेंगे, ठीक है। और यही चीज टेम्परेचर पर भी डिपेंड करती है, यानी कि एक मिनिमम टेम्परेचर होना चाहिए, ठंडे टेम्परेचर पर या कहेंगे कि कोल्ड टेम्परेचर पर हम कह सकते हैं कि जो है वो एग्रीगेशन शायद उतना अच्छे से नहीं होगा, यानी एसोसिएशन एक साथ नहीं होगा। लेकिन टेम्परेचर जैसे ही हम बढ़ाएँगे, थोड़ा सा गर्म होगा, तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो है वो एसोसिएशन ज्यादा आसान है। तो वो मिनिमम टेम्परेचर जिसके ऊपर ये सीएमसी पॉसिबल या कह सकते हैं मिसल फॉर्मेशन पॉसिबल होता है, उसे हम बोलते हैं क्राफ्ट टेम्परेचर। दो चीजें हम लोगों ने देखी, क्रिटिकल मिसल कॉन्सेंट्रेशन और क्राफ्ट टेम्परेचर। तो Krafft temperature is the minimum temperature and critical micelle concentration is the minimum concentration above which only the micelle formation takes place, ठीक है। तो उसे हम बोलते हैं आ, क्या बोलते हैं, सीएमसी एंड क्राफ्ट टेम्परेचर, ठीक है। They get revert back on dilution, तो यहाँ पर ये रिवर्ट बैक हो जाते हैं, डाइल्यूट करने पर ये चीज रिवर्ट बैक हो जाती है। One micelle contains as many as hundred individual molecules, ठीक है। एक मिसल जो है वो सौ, सौ से ज्यादा जो है उसमें एक मॉलिक्यूल्स होते हैं, सौ मॉलिक्यूल्स एक साथ एग्रीगेट होते हैं कम से कम, है ना। तो एक वन मिसल में, ठीक है? और ये रिवर्ट बैक हो जाते हैं, जैसे डाइल्यूशन होता है, यानी कि अब सीधी सी बात है, एक बार एसोसिएट हो गए तो इनको रिवर्ट बैक भी हो जाते हैं। अगर हमने वापस से उसको डाइल्यूट कर दिया, वापस से डाइल्यूट किया तो वापस से कॉन्सेंट्रेशन सीएमसी से नीचे जाएगा तो वापस से अलग अलग हो जाएँगे, ठीक है? जैसे एग्जांपल के तौर पर सोप और डिटर्जेंट जो है, इसका एग्जांपल है very important example soap and detergent CMC for soaps and detergents are 10 to the power minus four to 10 की power minus three molar 10 to the power minus four molar to 10 to power minus three molar ठीक है? तो ये सीएमसी का रेंज होता है 10 to power minus four to 10 की पावर माइनस थ्री ठीक है? मैकेनिज्म ऑफ़ मिसल फॉर्मेशन अगर हम देखते हैं तो मिसल फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर अगर देखें तो Na plus K plus salt of higher fatty acids higher fatty acids के लिए ये चीज़ होती है। तो यहाँ पर जब हम देखते हैं तो जैसे ये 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 एक हायर फैटी एसिड्स का मतलब है कि लॉन्ग चेन फैटी एसिड्स ठीक है? तो एक बहुत ही लंबी चेन होती है और उसके बाद फिर फैटी एसिड बोले तो सीओओ देखो जब यहाँ पर ऐसे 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 और ये बहुत लंबी चेन के बाद सीओओ एच लगा दूँगा मैं तो ये फैटी एसिड है। लेकिन हमसे बोला गया है सोडियम या potassium salt of fatty acid तो जब हम सॉल्ट की बात करेंगे तो सीधी सी बात है यहाँ पर H की जगह Na plus आ जाएगा तो ये सॉल्ट बन जाएगा। तो this is a salt है ना, और यही सोप है। और अगर ये सोडियम का सॉल्ट है तो ये R C O minus N A plus is the general formula of a soap ठीक है। अगर इस आर की जगह मैं यहाँ पर सी एच टू सिक्सटीन लगाता हूँ तो ये चीज़ बन जाती है सोडियम स्टीयरेट जो कि जनरल फॉर्मूला होता है। जनरली ज़्यादातर सोप्स जो होती हैं, यही फॉर्मूला कैरी करती हैं सोडियम स्टीयरेट का, ठीक है। उस सोडियम स्टीयरेट में कितने कार्बन होते हैं? एक कार्बन तो इसका 16 कार्बन इसके और एक कार्बन इसका तो टोटल 18 कार्बन होते हैं किसमें? सोडियम स्टीयरेट में। अब होता यह है कि जब RCO minus Na plus water के अंदर जाता है तो RCO minus अलग होता है और Na plus अलग होता है। तो अब हमारे पास एक एनायनिक चीज़ है और एक कैटायन तो यहाँ पर घूमता रहेगा आयन जो है वो पानी में। तो अब होता यह है कि जैसे ही ये चीज़ RCO minus Na plus पानी में जाता है तो यहाँ पर ये जो CO minus है, ये जो CO minus है, ये जो है पोलर एंड है ना, क्योंकि इसके पास चार्ज है तो ये एक पोलर एंटिटी है और पोलर एंटिटी होने की वजह से इस, ये जो है आयोनिक नेचर का होता है। और आयोनिक नेचर होता है तो यहाँ पर ये हाइड्रोफिलिक होता है, यानी कि जो पोलर चीज़ है वो पोलर को अट्रैक्ट करेगी, लाइक डिसॉल्व्स लाइक है ना, तो यहाँ पर इस वजह से पोलर चीज़ पोलर को अट्रैक्ट करती है। CO minus जितने भी वाटर से रिलेटेड चीज़ है वो यहाँ पर वो कर लेगा। तो इस वजह से यहाँ पर ये जो पार्ट रहता है पोलर वाला पार्ट होता है, यही चीज़ हेड होती है, this is a head, ये हेड है, ठीक है। अब ये जो पूरा हेड है क्योंकि आयनिक है, क्योंकि ये हाइड्रोफिलिक है, तो ये वाटर की तरफ़ रहता है, यानी कि बाहर की तरफ़ रहता है, ठीक है। तो it it use to be outwards. वहीं अगर टेल की बात करते हैं तो टेल जो है वो क्या है, वो नॉन पोलर है। It is an alkyl group which is non polar in nature, उसके पास कोई वो नहीं है, there is no polarization of charge, जिसकी वजह से वो नॉन आयोनिक रहता है। और नॉन आयोनिक होने की वजह से वो हाइड्रोफोबिक होता है। कैसा होता है? हाइड्रोफोबिक, यानी कि वाटर रिपेलिंग। तो वो चीज क्या रहती है, वो अंदर की तरफ़ रहते हैं।
सारी की सारी टेल अंदर की तरफ़ रहेगी, सारे के सारे हेड्स बाहर की तरफ़ रहेंगे, ठीक है? तो ये चीज़ इनवर्ड्स रहती है है ना? तो इस वजह से यहाँ पर जो चीज़ बनती है तो यहाँ पर बोल सकते हैं कि लोअर कॉन्सेंट्रेशन पर जब हम बात करें तो ये जो टेल है this is hydrophobic tail that use to be inside and जो हेड होता है वो बाहर की ओर रहता है है ना? तो लोअर कॉन्सेंट्रेशन पर तो ये चीज़ें ऐसे अलग अलग रहेंगी, पानी अलग है है ना? यहाँ पर ये सारी चीज़ें लोअर कॉन्सेंट्रेशन पर कुछ ऐसी स्थिति रहती है, ठीक है? बट हायर कॉन्सेंट्रेशन पर तुम देख सकते हो यहाँ पर कि जितने भी हेड्स हैं वो बाहर की तरफ़ रहेंगे all the heads are outside and all the tails are inside तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं और इस वजह से ये लोग क्या बनाते हैं? This is called as micelle ये मिसल कहलाता है। तो हायर कॉन्सेंट्रेशन पर वो एग्रीगेट हो गए और जितने भी हेड्स थे वो बाहर हो गए, क्योंकि वो पोलर नेचर के थे, क्योंकि वो हाइड्रोफिलिक थे तो इस वजह से वो बाहर हो गए। वहीं जो जो क्या बोलते हैं हमारी जो क्या बोलते हैं टेल है, जो कि नॉन पोलर नेचर की थी, वो सारे सारे अंदर आ गए। तो इसे बोलते हैं हम यहाँ पर मिसल ठीक है? तो ये कहलाता है आयनिक मिसल हेड्स आउट होते हैं एंड टेल्स इन होते हैं, ठीक है? Heads out and tails in ठीक है? डिटर्जेंट में सेम चीज़ होती है, लेकिन apart from COO minus COO minus की जगह यहाँ पर SO4 minus रहता है। तो यहाँ पर SO4 जो पोलर हेड होता है that is change in that case of detergent बाकी ये चीज़ सिमिलर होती है हमारे सोप जैसी, है ना? सब कुछ सेम है। तो ध्यान रखना R SO four minus Na plus detergent होता है R CO minus Na plus soap होता है। ठीक है? तो डिटर्जेंट और सोप में केवल SO4 minus और CO minus का ही अंतर होता है कि हेड जो है वो अलग अलग होता है। बाकी सब उसका एक्शन उसका जो वर्किंग एक्शन है वो सब कुछ सेम सेम ही रहता है। ठीक है? फिर क्लींजिंग एक्शन ऑफ़ सोप की अगर हम बात करते हैं तो cleansing of action of soap में हम बोल लेते हैं कि यहाँ पर the ionic heads being polar ठीक है, जो आयनिक हेड्स होते हैं, वो पोलर नेचर होने की वजह से इंटरेक्ट्स विद वाटर ठीक है, वो वाटर की तरफ़ से and take away the oil from the surface अब ऑयल जो होता है, वो कैसा है? Oil is something which is non polar in nature है ना? ये नॉन पोलर है। तो जितनी भी नॉन पोलर चीज़ है, इससे जुड़ जाएँगी, यानी कि टेल से टेल्स टेल भी नॉन पोलर है ऑयल भी नॉन पोलर है तो सारी चीज़ें जो है, यहाँ पर एक तरीके से जुड़ जाएँगी। और जैसे जुड़ेंगे, लेकिन यहाँ पर अगर मान लो हम पानी और ज़्यादा डालते हैं तो उससे क्या होगा कि वाटर जो कि पोलर नेचर का है तो हाइड्रोफिलिक जो बाहर वाला पार्ट है वो हाइड्रोफिलिक है, यानी कि वो पूरा पार्ट जो है वाटर लविंग है। तो ये पूरी चीज़ वाटर के साथ चली जाएगी और इस वजह से क्योंकि ये सारी चीज़ें इकट्ठी हैं तो जो ऑयल ड्रॉपलेट है, जो कपड़े पर लग गई है या कोई दाग लग गया है है ना, वो ऑयल के फॉर्म में तो वो उसके साथ यहाँ पर चिपक जाएगा और पूरा का पूरा जो दाग है वो पानी के साथ ऐसा धुल जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर क्लींजिंग एक्शन ऑफ़ सोप होता है। The ionic heads being polar interacts with water and take away the oil from the surface.
They do not aggregate as they are negatively charged shield which repel and does not allow to come together, है ना? तो अब यहाँ पर ऐसा नहीं होता है कि सारे के सारे ये सब के सब पास में आ गए। ये सब के सब पास में नहीं आते हैं, ये सब सब दूर दूर रहते हैं, ठीक है? क्या होते हैं? ये सब दूर दूर रहते हैं और दूर दूर रहने की वजह दूर दूर रहने की कारण क्या है कि सारे के सारे आयनिक हैं, एनायनिक हैं, करेक्ट है? तो इस वजह से मान लो एक मिसल ये रहा, ये पूरा मिसल है, ये नेगेटिव चार्ज है। ऐसे दूसरा मिसल होगा, वो भी नेगेटिव चार्ज होगा, उसमें भी सारे नेगेटिव आयंस रहेंगे जो बाहर की ओर रहेंगे, है ना, नेगेटिव हेड्स रहेंगे सारे के सारे। तो अब ये नेगेटिव चार्ज शील्ड है, ये नेगेटिव चार्ज शील्ड है, तो दोनों एक साथ आएँगे क्या? नहीं आएँगे। तो इस वजह से जब वो एक साथ नहीं आएँगे, दोनों एक दूसरे से दूर रहेंगे, तो एग्रीगेशन नहीं होगा, है ना। अदरवाइज क्या होता है कि यहाँ पर ये नेगेटिव चार्ज होता, मान लो ये किसी पॉजिटिव चार्ज चीज से इंटरेक्ट करता, दोनों मिल जाते तो यहाँ पर उनका चार्ज खत्म हो जाता, चार्ज खत्म हो जाता तो वो कोएगुलेट हो जाते, नीचे जम जाते, ठीक है। तो इस वजह से तुमने देखा होगा कि जब भी हम लोग कपड़े धोते हैं तो जो मैल होता है वो नीचे नहीं जमता है, ठीक है, वो ऐसा बिखरा हुआ रहता है, तो वो it is a colloid, ठीक है, वो कोलॉइड होता है, ठीक है, and does not allow to come together, isn't it, ठीक है। Preparation of colloids, next topic. अब यहाँ पर बात करते हैं, हमारा टाइप्स ऑफ कोलॉइड्स खत्म हो चुका है, अब बात कर रहे हैं हम प्रिपरेशन ऑफ कोलॉइड्स की। तो प्रिपरेशन ऑफ कोलॉइड्स में हम देखते हैं एग्रीगेशन या कंडेंसेशन, ठीक है। एक पहला तरीका है एग्रीगेशन या कंडेंसेशन। कंडेंसेशन में क्या करते हैं, सारे ग्रुप करते हैं, सारे स्मॉल पार्टिकल्स को ग्रुप करते हैं, ठीक है, स्मॉल पार्टिकल्स सारे ग्रुप करते हैं। डिस्पर्शन में हम कट डाउन करते हैं लार्ज पार्टिकल्स को, यानी छोटे से बड़ा बनाने के लिए हम एग्रीगेशन करेंगे, और अगर हमको आ, क्या बोलते हैं बड़े से छोटा करना है तो हम यहाँ पर डिस्पर्शन करेंगे। केमिकल मेथड्स हम यहाँ पर यूज करेंगे, जैसे डिकम्पोजिशन या डबल डिकम्पोजिशन, ठीक है, और रिडक्शन हो गया, ऑक्सीडेशन हो गया, हाइड्रोलिसिस हो गया, ये सारे केमिकल मेथड्स चारों के चारों जो हैं, है ना, केमिकल मेथड्स हैं for for the dispersion purpose, ठीक है, डिस्पर्शन पर्पस के लिए। फिर एक मैकेनिकल डिस्पर्शन होता है, ये बहुत सिंपल है कि हमने बस मिक्सी में डाल दी सारी चीजें और डिस्पर्स फेस और डिस्पर्शन मीडियम को डाल दिया मिक्सी में और घोल दिया, तो यहाँ पर ये एक मैकेनिकल डिस्पर्शन तरीके से हमने सोल क्रिएट कर दिया है, ठीक है। और अब एक मेथड होता है जिसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड। क्या बोलते हैं? Electrical disintegration method called as Brederis arc method. This is important, ध्यान रखना, Brederis arc arc method important है, ठीक है। Electrical disintegration, dispersion plus condensation, dispersion plus condensation को हम बोलते हैं, मतलब इसमें डिस्पर्शन भी होता है और कंडेंसेशन भी होता है। जैसे एग्जांपल के तौर पर गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम, ये सारी जो चीजें हैं, ये गोल्ड, सिल्वर, प्लेटिनम के लिए हम इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड ही यूज करते हैं। तो इसमें क्या करते हैं कि जैसे हमारा जो भी गोल्ड सिल्वर है, है ना, गोल्ड सिल्वर की प्लेट है, तो उसको हमने यहाँ पर लगाया, इसको हमने इलेक्ट्रोड से कनेक्ट कर दिया, और उसके बाद हमने यहाँ पर क्या किया, इसको एक आइस बाथ के अंदर यहाँ पर एक इलेक्ट्रोलाइट लिया KOH का इलेक्ट्रोलाइट लिया KOH electrolyte जो है स्टेबलाइजर का काम करता है यहाँ पर, और आइस बाथ लिया तो ये क्या करता है, कंट्रोल करता है हीट को। जो भी हम जानते हैं कि हम जो भी यहाँ पर हाई इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसकी वजह से एक खतरनाक इंटरेक्शन टेक प्लेस होता है, जिसकी वजह से हीट इवॉल्व हो सकती है, गर्म हो सकता है। तो उस गर्म को ठंडा करने के लिए हम यहाँ पर आइस बाथ में ये चीज करते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है कि यहाँ पर ये सारी चीजें जो हैं, जैसे ये टेक प्लेस होता है तो इसमें सारी चीजें ऐसे टूटती हैं। जो हमारा मेन हमारा गोल्ड है, मान लो ये गोल्ड मैंने लगा के रखा है, तो ये गोल्ड जो है डिस्पर्स होता है पानी के अंदर, यहाँ पर डिस्पर्स होगा ये, ठीक है। और उसके बाद फिर ये फर्दर जो है, क्योंकि ये छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं गोल्ड के, तो ये क्या करते हैं फिर उसके बाद एक साथ एग्रीगेट मल्टी मॉलिक्यूलर लेयर बनाते हैं ना। हमने पढ़ा है कि गोल्ड जो है वो मल्टी मॉलिक्यूलर बनाता है, तो इस वजह से ये यहाँ पर हम लोग यूज करते हैं स्टेबलाइजर, वही करता है, इलेक्ट्रोलाइट स्टेबलाइजर है। तो एक तो वो कंडक्शन कंडक्टिविटी भी बढ़ाता है, और दूसरी चीज गोल्ड जो है वो यहाँ पर क्या होते हैं, या जो भी हमारे जो मॉलिक्यूल्स हैं, जो गोल्ड के जो चीजें हैं, वो ऐसे टूटती हैं because of the electricity, वो यहाँ पर टूटते हैं, टूटते हैं तो डिस्पर्स होते हैं। डिस्पर्शन के बाद है ना, अपन ने क्या बोल रहे हैं, डिस्पर्शन भी हो रहा है, कंडेंसेशन भी हो रहा है। तो उसके बाद ये आइस बाथ जो है कंडेंस करने के लिए है, तो जैसे ये चीज टूटती है तो ये सारे अलग होते हैं। कंडेंस यानी कि ठंडा करने पर ये वापस से एक साथ आते हैं, तो when they come together तो वो मल्टी मॉलिक्यूलर कोलॉइड्स फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर हम बोल सकते हैं गोल्ड, सिल्वर और प्लेटिनम के लिए electrical disintegration Bragg arc method हम यूज करते हैं, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। उसके बाद एक और तरीका है जिसे हम बोलते हैं peptization. This is also an important method for the preparation of colloid, ठीक है, इंपॉर्टेंट मेथड है पेप्टाइजेशन। इसमें क्या रहता है कि हम, हमारे पास मान लो एक ऑलरेडी प्रेसिपिटेटेड या कह सकते हैं एक ऐसा चीज है जिसमें प्रेसिपिटेट हो रखा है, जैसे F U H whole thrice के पार्टिकल्स जो हैं वो यहाँ पर कोएगुलेटेड हैं या ये कह सकते हैं प्रेसिपिटेटेड है, ठीक है। लेकिन इसमें हमने FeCl3 मिला दिया और उसके बाद इसको घोल दिया, तो FeCl3 क्या करेगा कि यहाँ पर Fe3 plus ions जो हैं इसके इन सारे न्यूट्रल पार्टिकल्स के ऊपर जाकर के क्या हो जाएँगे, एड्सॉर्ब हो जाएँगे। और जैसे ये न्यूट्रल पार्टिकल्स के ऊपर एड्सॉर्ब होंगे तो ये चीजें चार्ज हो जाएँगी। ये पार्टिकल्स जो कि पहले किसी जमाने में न्यूट्रल हुआ करते थे तो इस वजह से नीचे जम गए थे। तो जैसे ही इनके ऊपर चार्ज एक्वायर होगा, चार्ज वही एक्वायर होगा जो कॉमन होगा। Fe3+ है यहाँ पर, ये भी Fe3+ डाल रहे हैं तो Fe3+ जाकर के इसके ऊपर एड्सॉर्ब हो जाएगा। जैसे ही Fe3+ आया तो सभी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। जैसे ही सभी के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया तो इसका मतलब अब ये वाली जो स्पीशी है वो इन सबके सबसे सारे पॉजिटिव चार्ज होने की वजह से रिपेल करेंगे। रिपेल करेंगे तो वापस ऊपर उठ जाएँगे, और आप स्टिर करेंगे तो वापस से वो चीज साथ में नहीं आएगी, जिसकी वजह से वो सारी चीजें बिखरी हुई ही रहेंगी। तो यहाँ पर सारे पॉजिटिव आयंस जो हैं, क्योंकि अब ये चीज क्या हो गई है, ये पहले न्यूट्रल थे और अब ये बाद में क्या हो गए हैं, चार्ज हो गए हैं। तो चार्ज होने की वजह से ये सब एक दूसरे से दूर दूर ही रहेंगे और चीज स्टेबल रहेगी। तो हम कोई भी प्रेसिपिटेट से अगर हमको एक फ्रेशली प्रिपेयर्ड हमको एक सोल बनाना है तो उसके अंदर हम क्या मिलाएँगे? पेप्टाइजिंग एजेंट मिलाएँगे। तो ये अलग अलग डिपेंड करता है कि आपका जो प्रेसिपिटेट है वो कौन सा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। अभी यहाँ पर F E O H whole thrice था तो यहाँ पर जो पेप्टाइजिंग एजेंट हमने यूज़ किया था वो F E C L three था, ठीक है? अलग अलग उसके लिए अलग अलग हो सकता है। तो प्रेसिपिटेट टू डिस्पर्स फ़ेज़ ठीक है? प्रेसिपिटेट से डिस्पर्स फेज में बनाने के लिए ये चीज़ यूज़ होती है peptization. Addition of electrolyte called as peptizing agent, जो इलेक्ट्रोलाइट हम ऐड करते हैं उसको हम पेप्टाइजिंग एजेंट बोलते हैं, followed by shaking and stirring, और उसके बाद फिर घोल देते हैं, ठीक है। घोलना भी इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज़ वो ग्रेविटी की वजह से बैठे रहेंगे, लेकिन एक बार घोल दिए तो वो सारी चीजें ऊपर भी आ जाएँगी, ठीक है। Precipitate adsorbs one of the common ion, जो भी कॉमन आयन रहेगा, जैसे यहाँ पर Fe3+ था, ये भी Fe3+ था, तो कॉमन आयन जो था वो एड्सॉर्ब हो गया, ठीक है। Common ion to attain the charge and gets disperse due to due to mutual repulsion. Mutual repulsion होने की वजह से यहाँ पर जो एक दूसरे से है ना, तो यहाँ पर रिपेल करेंगे ये, और रिपेल करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएँगे, क्या बोलते हैं, डिस्पर्स हो जाएँगे, एंड हेंस फॉर्म कोलॉइड, और इसी वजह से वो कोलॉइड्स फॉर्म कर लेंगे, ठीक है। इतने आसान सी बात है, ओके। हम्म तो अब देखते हैं हम प्योरिफिकेशन ऑफ कोलॉइड्स के बारे में। प्योरिफिकेशन ऑफ कोलॉइड्स, तो purification of colloid is nothing but impurities जो होती हैं, प्योरीफाई करना मतलब क्या होता है, जो भी इंप्योर चीज है उसको रिक्विजिट मिनिमम तक अगर हम लेके आ जाएँ तो वो चीज जो कहलाती है वो प्योरिफिकेशन कहलाता है। उसको हम मिनिमाइज करने की जो वो होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्योरिफिकेशन बोलते हैं। Impurities may exist due to different preparation methods, ठीक है। उसको हम यहाँ पर जो इंप्योरिटीज हैं वो क्यों आती होंगी, क्योंकि डिफरेंट प्रिपरेशन मेथड्स हैं इस वजह से, ठीक है। Example in the form of electrolytes, in the form of electrolytes जो है हम यहाँ पर जब हम मिलाते हैं तो इलेक्ट्रोलाइट्स जो होती हैं वो भी एक प्रकार से हम बनाते टाइम हमने देखा कि हम इलेक्ट्रोलाइट्स ऐड करते हैं, तो इलेक्ट्रोलाइट्स ऐड करना मतलब हम यहाँ पर इंप्योरिटीज को क्या कर रहे हैं, आ, मतलब इंप्योरिटीज क्रिएट कर रहे हैं एक प्रकार से, क्योंकि एक्सटर्नल चीजें हैं ना, तो इस वजह से यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट्स जो है वो एक फॉर्म ऑफ इंप्योरिटीज एग्जिस्ट कर सकती हैं, तो उन्हीं को हमको क्या करना है, मिनिमाइज करना है, ठीक है, प्योरिफिकेशन, ठीक है। तो अब उसके लिए सबसे पहली जो टेक्निक होती है वो है डायलिसिस, ठीक है। तो डायलिसिस क्या होता है, डिफ्यूजन थ्रू अ मेम्ब्रेन, एक मेम्ब्रेन के थ्रू इसका जो डिफ्यूजन होता है उसको हम यहाँ पर डायलिसिस बोलते हैं, कि डिफ्यूजन मतलब कि इधर से उधर जाना, ठीक है। Membrane can be animal membrane, cellophane, parchment paper etcetera, ठीक है। मेम्ब्रेन जो है वो यहाँ पर एनिमल मेम्ब्रेन है, सेलोफेन है, पार्चमेंट पेपर है, ये सारी चीजें। This membrane only allows smaller particles to pass through and restrict the larger one, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये membrane can be formed by animal membrane, cellophane and parchment paper, ठीक है। तो ये मेम्ब्रेन जो है वो किसी भी चीज से बनाई जा सकती है इनमें से, This membrane only allow smaller particles to pass through, केवल स्मॉलर पार्टिकल्स ही पास थ्रू हो सकते हैं और लार्जर पार्टिकल्स को वो रेस्ट्रिक्ट कर देता है, लार्जर पार्टिकल्स को रेस्ट्रिक्ट करता है वो, ठीक है। तो जो कोलॉइडल पार्टिकल्स होते हैं वो रुक जाते हैं, एक प्रकार से छन जाते हैं वो, ठीक है। तो इस प्रकार से तुम देख सकते हो जैसे डायलिसिस के दौरान यहाँ पर चीजें जो है ये हमारा वो है और उसके अंदर सारी चीजें भरी पड़ी हुई हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जितनी भी चीजें हैं वो बाहर की ओर जो छोटे पार्टिकल्स हैं वो बाहर की ओर चले जाते हैं, लेकिन जो कोलॉइडल पार्टिकल्स हैं, जो बड़े पार्टिकल्स हैं वो अंदर ही रहते हैं। तो एक प्रकार से हमारा जो कोलॉइड है वो प्योरीफाई हो गया, जो भी छो-, छोटे स्मॉलर पार्टिकल्स थे वो बाहर आ गए, है ना। तो यहाँ पर डायलिसिस is nothing but इसी तरीके से हम यहाँ पर क्या करते हैं, जो भी हमारा पार्टिकल्स हैं उनको हम बाहर कर सकते हैं, है ना। ओके, इंप्योरिटीज बाहर हो जाती हैं। फिर इलेक्ट्रोडायलिसिस की बात करते हैं, तो इलेक्ट्रोडायलिसिस में क्या करते हैं, this process is used to make dialysis faster. इसी में डायलिसिस को और फास्ट करने के लिए चीज होती है, यानी कि सेम प्रोसेस जो होती है डायलिसिस की, उसमें हम आसपास क्या कर दें, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर दें, तो जैसे मान लो यहाँ पर हमने इंप्योर कोलॉइडल सोल लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने क्या किया, ये दो हमने वो लगा दी, क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रो, जो हमने इलेक्ट्रोड्स थे वो लगा दिए। तो अब जैसे ही हमने इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करी तो हम जानते हैं कि क्योंकि उसके पास कोलॉइड के पास चार्ज होता है तो उसके जो चार्ज पार्टिकल्स हैं वो एक तरफ बढ़ना स्टार्ट हो जाएँगे, और इस तरीके से हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि जो इंप्योरिटीज हैं जिनके पास चार्ज होता है वो अलग हो जाएँगी, जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं वो यहाँ पर अलग हो जाएँगे। तो एक प्रकार से यहाँ पर भी अगेन हम प्योरिफिकेशन कर सकते हैं, ठीक है। तो प्योरिफिकेशन की एक और टेक्निक है यहाँ पर इलेक्ट्रोडायलिसिस, मतलब सेम चीज, only use when impurities are electrolytes. तो जब इंप्योरिटीज इलेक्ट्रोलाइट्स के फॉर्म में होंगी तो हम जानते हैं कि अगर हमने उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में अप्लाई कर दिया तो सारी जो भी डायलिसिस की प्रोसेस है सेम चीज होगी लेकिन फास्ट हो जाएगी, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड इसमें अप्लाई की जाती है, ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई की जाती है, सब कुछ सेम रहेगा, बस इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई कर देंगे, ठीक है। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, अब एक और तरीका है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। अब ये जो है ये खास बात इसकी क्या है कि colloidal particles are small enough to pass through the normal filter paper. Normal filter paper से यहाँ पर अगर हम यूज करेंगे तो कोलॉइडल पार्टिकल्स इतने छोटे होते हैं कि उससे पास हो जाए, क्योंकि फिल्टर पेपर का जो, जो, जो एक प्रकार से जो छेद होते हैं, जो होल्स होते हैं, वो इतने बड़े होते हैं कि कोलॉइडल को तो पास कर देंगे, ठीक है। So in order to separate them we need specifically specially prepared filter. हमको कुछ स्पेशली प्रिपेयर्ड फिल्टर्स को क्रिएट करना पड़ेगा ताकि हम उनको और ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स को अलग कर पाए। तो इस वजह से हम क्या करते हैं कि जैसे हमारे पास एक नॉर्मल फिल्टर पेपर है जो इतने बड़े-बड़े हैं उसमें, है ना, उसको हम क्या करेंगे, एक फोर परसेंट नाइट्रोसेल्यूलोज सॉल्यूशन के अंदर, जो अल्कोहल और ईथर से बना हुआ सॉल्यूशन है, nitrocellulose in alcohol and ether, उसके अंदर हम डालेंगे इसको।
ठीक है? और फिर जो है ये यहाँ पर जब इसको चीज़ बनेगी, है ना further gets hardened by formaldehyde तो उसके बाद फिर उसको फॉर्मल्डिहाइड और उसके बाद फिर उसको सुखाएँगे ड्राई करेंगे तो वहाँ पर जो अल्ट्रा फ़िल्टर पेपर रहेगा वो इस तरीके से यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा। तो हमने क्या किया, जो हमारा ये फ़िल्टर पेपर था नॉर्मल फ़िल्टर पेपर उसको अल्ट्रा फ़िल्टर पेपर बनाना है। कैसे बनाया? Four percent solution of nitrocellulose को अल्कोहल और ईथर के सॉल्यूशन में डालेंगे तो हमको ये चीज़ देखने को मिलेगी। ठीक है? इतनी बात समझ में आ गई। तो how to prepare such filters हम इसमें कैसे प्रिपेयर करेंगे ये चीज़? तो normal filter paper is dipped with the collodion solution है ना? कोलोडियन सॉल्यूशन यहाँ पर four percent solution of nitrocellulose alcohol and ether तो इस तरीके से हम यहाँ पर इसको बनाते हैं, ठीक है? तो ये चीज़ रहती है। Now this ultra filter paper is used to restrict और separate the colloidal particles from the impure dispersion medium and we are left with the pure colloidal particles only ठीक है, उसको हम प्योर कोलॉइडल पार्टिकल्स में डाल देंगे। Then we mix the pure colloidal particles to pure dispersion medium जो हमारा नया डिस्पर्शन मीडियम है, उसके अंदर हम वापस से कोलॉइडल पार्टिकल्स जो छन करके बाहर आए हैं अल्ट्रा फ़िल्टर पेपर से, उसको हम डाल देंगे। तो हमारे पास एक अच्छा या कहेंगे कि प्योरीफाइड कोलॉइडल सॉल्यूशन बन जाएगा, है ना? तो इस तरीके से हम यहाँ पर देख सकते हैं। फिर अब बात करते हैं हम प्योरिफिकेशन यहाँ पर खत्म हुआ, अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ कोलॉइडल पार्टिकल्स की, प्रॉपर्टीज ऑफ़ कोलॉइडल पार्टिकल्स की। तो जैसे सबसे पहली जो कोलॉइडल पार्टिकल्स की प्रॉपर्टी है वो है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़, ठीक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ हम लोगों ने सॉल्यूशंस चैप्टर में भी डिस्कस किया, तो वो क्या होते हैं, चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ होती हैं, relative lowering in vapour pressure, elevation in boiling point, depression in freezing point and osmotic pressure, ठीक है, ये होते हैं। They all depends on number of more number of solute particles. ये सारे के सारे जो हैं नंबर ऑफ़ सॉल्यूट पार्टिकल्स पर डिपेंड करते हैं, नंबर ऑफ़ सॉल्यूट पार्टिकल्स पर डिपेंड करते हैं। Size of colloidal particles we know is greater than that of true solution. तो हम जानते हैं कि वो ट्रू सॉल्यूशन से यहाँ पर जो कोलॉइडल पार्टिकल्स का साइज़ है वो बड़ा होता है ट्रू सॉल्यूशन के मुकाबले। Therefore with the same concentration, इसलिए सेम कॉन्सेंट्रेशन पर नंबर ऑफ़ कोलॉइडल पार्टिकल्स कम होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना, नंबर ऑफ़ कोलॉइडल पार्टिकल्स कम होते हैं और इसी वजह से कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू भी कम आती है as compare to the same concentration of true solution, ठीक है। जब हम ट्रू सॉल्यूशन की बात करेंगे तो उसके पार्टिकल साइज़ छोटे होते हैं, जिसकी वजह से कम कॉन्सेंट्रेशन में ज़्यादा नंबर ऑफ़ पार्टिकल्स होंगे। और हम जानते हैं कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ जो होती है वो नंबर ऑफ़ सॉल्यूट पार्टिकल्स पर ही डिपेंड करती हैं, तो नंबर ऑफ़ सॉल्यूट पार्टिकल्स जो है ट्रू सॉल्यूशन के केस में ज़्यादा होंगे और कोलॉइडल रेंज के जो पार्टिकल्स हैं वो कंपैरेटिवली कम होंगे सेम कॉन्सेंट्रेशन में, ठीक है। तो इस वजह से हम बोल सकते हैं कि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज़ की वैल्यू जो है वो इसमें कम आती है, ठीक है, किसमें, कोलॉइडल पार्टिकल्स के केस में कम आती है।
टिंडल इफ़ेक्ट अब टिंडल इफ़ेक्ट की अगर हम बात करें तो it is based on the phenomena of scattering of light ध्यान रखना स्कैटरिंग ऑफ़ लाइट पर बेस्ड होता है Tyndall effect scattering happens when the particle size matches with the wavelength of the light जब स्कैटरिंग तब होती है जब वेवलेंथ ऑफ़ लाइट जो है वो आ, क्या बोलते हैं पार्टिकल साइज़ की जो है वो मैच कर जाती है वेवलेंथ ऑफ़ the light से। पार्टिकल साइज़ जो है वो वेवलेंथ ऑफ़ the light से मैच कर जाएगा। तुम ऐसा समझो कि मान लो कि ये वेवलेंथ है ना this is just for understanding कि मान लो ये हमारा पार्टिकल और इतना बड़ा हमारा साइज़ है पार्टिकल का और इतनी ही बड़ी मान लो हमारे पास वेवलेंथ है, ठीक है, ये वेवलेंथ है। तो वेवलेंथ भी जो है अगर इतनी ही बड़ी है तो लगभग लगभग मैच कर गए तो जब ये लाइट इससे टकराएगी तो ये स्कैटर कर जाएगी मतलब कि फैल जाएगी, एक प्रकार से ऐसा समझ सकते हैं। तो कंडीशन फॉर क्या बोलते हैं scattering of light is that कि particle size must match with the क्या बोलते हैं wavelength of the light not exactly but आसपास भी रहेगा तो भी चलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। ना ही बहुत ज़्यादा छोटे, ना ही बहुत ज़्यादा बड़े, ठीक है? We know colloidal particles lie between 1 to 1000 nanometer है ना? 1 टू 1000 नैनोमीटर के बीच में कोलाइडल रेंज लाई करते हैं and wavelength of the visible rays lies in 400 to 750 nanometer तो हम जानते हैं दोनों ही लगभग सेम रेंज में लाई करते हैं और इस वजह से कोलॉइडल पार्टिकल्स जो हैं वो सेटिस्फाई करते हैं, क्या बोलते हैं आ, क्या इसको क्या बोलते हैं विजिबल रेंज की वेवलेंथ के रेंज को। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर पार्टिकल साइज़ मैच कर जाता है, इसलिए स्कैटरिंग होती है। इसलिए कोलॉइडल पार्टिकल्स जो हैं वो यहाँ पर स्कैटरिंग ऑफ़ लाइट शो करते हैं, यानी कि इसी को हम बोलते हैं टिंडल इफ़ेक्ट। क्या बोलते हैं? टिंडल इफ़ेक्ट, ठीक है? यानी कि लाइट का बिखर जाना in the presence of some colloidal particles, ठीक है? तो इसलिए हम यहाँ पर बोलते हैं वो टिंडल इफ़ेक्ट कहलाता है। कहाँ कहाँ देखने को मिलता है? Scattering happens due to the colloidal particle and is called Tyndall effect. जैसे एग्जांपल के तौर पर डेंस फॉरेस्ट में हमको देखने को मिलता है, प्रोजेक्टर या सिनेमा हॉल में हमको देखने को मिलता है, रोशनदान जो होते हैं, वेंटिलेटर्स जो होते हैं वहाँ पर तो हमको देखने को मिलता है, सोप सोल्यूशन जो है वो हमारा जो है वो एक कोलॉइडल वो है, है ना, सोल्यूशन है। तो तुम देख सकते हो कि टिंडल इफ़ेक्ट में जैसे यहाँ पर एक फ्लैश लाइट है, नाउ ये एक ट्रू सॉल्यूशन है, यहाँ पर लाइट जो यहाँ पर आ रही है वो स्कैटर नहीं कर रही है, तो हमको कुछ दिख ही नहीं रहा है यहाँ पर, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड चली जाएगी लेकिन हमको दिखेगा नहीं। लेकिन जब ये यहाँ से पास हो रही होगी तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ये चीज, ये कोलॉइड है, तो कोलॉइड के केस में स्कैटरिंग होती है, तो स्कैटरिंग के केस में ये जो लाइट का पाथ है ये हम यहाँ पर साफ देख पाते हैं कि ये इतने पार्ट में जो पार्टिकल्स जो लाइट है वो हमको दिख रही है, तो लाइट जो है स्कैटर हो रही है and this effect is called as Tyndall effect. समझ रही हो बात, समझ रहे हो बात को? तो इस तरीके से हम यहाँ पर देख सकते हैं कि टिंडल इफ़ेक्ट जो है वो हमको चीज जाती हुई दिखती है, है ना। तो ऐसे ही तुमने देखा होगा रोशनदान में से जो लाइट आती है तो हमको ऐसी लाइट दिखती है कि हाँ ये these are the rays of light that are coming, है ना। उस तरीके से हम जब सोचते हैं तो वो भी that is, that thing is nothing but Tyndall effect, वही टिंडल इफेक्ट है, ठीक है। ये हो गई बात। फिर यहाँ पर जब हम इसको देखते हैं using ultra microscope we can not observe uh, the colloidal particles and hence we cannot determine the exact size of the particle. However, by using a uh, क्या बोलते हैं source of light we can illuminate a particle and can observe its movement. तो अब यहाँ पर जो कोलॉइडल पार्टिकल है उसको हम अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से नॉर्मली तो हम देख नहीं सकते, ठीक है, लेकिन क्या है कि हमने अगर यहाँ पर टिंडल इफेक्ट यूज किया और हम जानते हैं कि टिंडल इफेक्ट यानी कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती है, तो अगर हम किसी पर्टिकुलर पार्टिकल्स पर, पार्टिकल पर एक लाइट हिट करते हैं तो लाइट हिट करेंगे तो वो जगमगाएगा एकदम, मतलब है ना, स्कैटर करेगा लाइट, स्कैटर करेगा लाइट तो वो चमकेगा, चमकेगा तो, तो उस चीज को हम अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से नॉर्मल केस में तो हम यहाँ पर कोलॉइडल पार्टिकल नहीं देख सकते, लेकिन जो यहाँ पर इस लाइट की वजह से जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट हो रही है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की वजह से जो आ, वो चमक रहा है, वो पार्टिकल जो चमक रहा है, उस चीज को हम ऑब्जर्व करके कोलॉइडल पार्टिकल्स के मूवमेंट को देख सकते हैं कि वो कैसे मूव कर रहे हैं, ठीक है। फिर से पढ़ते हैं, using ultra microscope we can not observe colloidal particles, हम उसको नहीं देख सकते, and hence we can not determine the exact size of the particle, और इस वजह से हम एग्जैक्ट साइज नहीं पता कर सकते कोलॉइडल पार्टिकल का। हाउएवर, लेकिन by using a source of light, जैसे ही हम यहाँ पर सोर्स ऑफ लाइट यूज करते हैं, we can illuminate a particle, मतलब हम उस पार्टिकल को इल्यूमिनेट कर सकते हैं, जगमगा सकता है वो, ठीक है, and can observe its movement, और तब हम इसके मूवमेंट को ऑब्जर्व कर सकते हैं कि इधर जा रहा है, फिर इधर जा रहा है, फिर इधर जा रहा है, इस तरीके से। तो ये चीज जो देखने को मिलती है, ऑब्जर्व करने को मिलती है, वो क्यों होता है? Because यहाँ पर स्कैटरिंग ऑफ लाइट पॉसिबल हो रही है, जगमगा रहा है, अदरवाइज हम देख ही नहीं पाते। In fact using ultra microscope also हम उसको देख नहीं पाते, है ना। अब important condition for Tyndall effect, Tyndall effect की क्या इंपॉर्टेंट कंडीशन है? जो diameter of the disperse phase particle है, it must not be too small compare to wavelength of the light. तो जो डिस्पर्स फेज पार्टिकल का जो डायमीटर है वो बहुत ज्यादा छोटा नहीं होना चाहिए वेवलेंथ ऑफ लाइट के मुकाबले, है ना। It must not be too small, ठीक है, मैच करना चाहिए उसको, मैच करेगा तो ही स्कैटर करेगा। The refractive indices of dispersed phase and dispersion medium should differ greatly in magnitude, ठीक है। डिस्पर्स फेज और डिस्पर्शन मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का जो डिफरेंस है वो बहुत ज्यादा होना चाहिए, तब जाके हमको टिंडल इफेक्ट जो है देखने को मिलता है। तो ये दो कंडीशंस तुम ध्यान रखना, ये सीधे सीधे which of the following statement is true false में पूछी जा सकती है, ठीक है।
कलर थर्ड प्रॉपर्टी यहाँ पर आती है प्रॉपर्टी ऑफ़ कोलोइडल पार्टिकल्स क्या कोलोइड्स की, जिसमें हम प्रॉपर्टीज़ ऑफ़ कोलोइड्स में थर्ड प्रॉपर्टी पढ़ रहे हैं कलर के बारे में। Colour of the colloid depends on two things colour जो है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहला wavelength of the light in which the colloid is observed जो यहाँ पर वेवलेंथ हम जानते हैं कि जो वेवलेंथ स्कैटर हो रही है, उसी के बेस पर हम बोलेंगे कि ये वही चीज़ है कि जो है ना wavelength of the light in which colloid is observe जिस वेवलेंथ ऑफ़ लाइट में हम यहाँ पर ऑब्ज़र्व कर रहे हैं उसको, वही चीज़ है। The size of the dispersed phase particle the manner in which the observer receive the light और किस तरीके से ऑब्जर्वर जो है वो रिसीव कर रहा है लाइट को, वो चीज़ यहाँ पर डिपेंड करती है। जैसे गोल्ड सोल है तो गोल्ड सोल आपको अलग अलग कलर का दिख सकता है रेड दिख सकता है पर्पल दिख सकता है ब्लू दिख सकता है गोल्डन दिख सकता है है ना? सेम सोल है, लेकिन इन दो चीज़ों पर डिपेंड करता है कि आपको वो पर्टिकुलर कोलॉइड कैसा दिखने वाला है। तो ठीक है, वो दो चीज़ों पर कौन कौन सी है? वेवलेंथ ऑफ़ the light किस लाइट से आप देख रहे हो, और दूसरा कि किस एंगल से देख रहे हो, ठीक है? तो ये चीज़ है manner in which the observer receive the light okay फिर एक और प्रॉपर्टी होती है जिसे बोलते हैं हम Brownian movement fourth property of the colloid is Brownian movement तो क्या होता है Brownian movement random zigzag motion of colloidal particles तो तुम देख सकते हो कि एक कोलॉइडल पार्टिकल इधर जा रहा है, इधर से फिर टकरा के इधर गया, फिर इधर गया, फिर इधर गया, फिर इधर गया, फिर इस तरीके से यहाँ पर ये जा जाके टकरा टुकरू के यहाँ पर ये क्या कर रहा है? यहाँ पर ब्राउनियन मूवमेंट परफॉर्म कर रहा है। तो ऐसे रैंडम जिगजैग मोशन परफॉर्मेंस हो रही है और ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि ये लोग भिड़ रहे हैं एक दूसरे से कोलाइड कर रहे हैं, ठीक है? तो observe through the powerful ultra microscope हमने देखा कि अल्ट्रा माइक्रोस्कोप से हम उसका मोशन जो है वो ऑब्ज़र्व कर सकते हैं इल्यूमिनेट करने के बाद। तो वो चीज़ हमको ऐसी ही पाई गई कि कुछ इस तरीके से हो रहा है। Independent of nature of colloid वो कोलॉइड से इंडिपेंडेंट हो जाए मतलब नेचर क्या है कोलॉइड का उससे इंडिपेंडेंट है, लेकिन ब्राउनियन मूवमेंट कैसा भी कोलॉइड हो वो होता ही depends on size of particle size of particle पर डिपेंड करता है and viscosity of dispersion medium dispersion medium किस मीडियम में है वो, उस पर भी डिपेंड करता है कि उसका मोशन कितना फास्ट हो रहा है, कितना स्लो हो रहा है है ना? तो वो चीज़ किस पर डिपेंड करती है? विस्कोसिटी पर डिपेंड करती है और साइज़ ऑफ़ पार्टिकल पर भी डिपेंड करता है कि कितना बड़ा साइज़ विस्कोसिटी कम होगी तो मूवमेंट जो है वो फास्ट होगा, ये चीज़ हम यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है? तो ये रही बात ब्राउनियन मूवमेंट की, है ना? क्या होता है, क्यों होता है Brownian movement why it happens ठीक है? It happens because of the random और unbalanced bombardment of colloidal particles with each other एक दूसरे से टकराते हैं ये रैंडमली है ना? इधर गया, फिर टकरा गया, फिर दूसरी जगह जा रहा है, फिर टकरा गया। तो इस तरीके से रैंडम अनबैलेंस्ड बम्बार्टमेंट होता है, इसलिए हमको ब्राउनियन मूवमेंट देखने को मिलता है। इसके क्या बेनिफिट्स हैं? इसके बेनिफिट्स ये हैं कि due to this the particle does not settle down and hence contribute in the stability of the colloid.
कोलॉइड की स्टेबिलिटी का वन ऑफ़ the reason होता है ब्राउनियन मूवमेंट का होना। ब्राउनियन मूवमेंट जो है वो आ, क्या है इधर उधर चलता फिरता रहता है। अगर चलता फिरता रहेगा तो हम बोलेंगे कि इसी वजह से हम यहाँ पर ये देखेंगे कि हेंस क्या बोलते हैं वो it contributes in the stability of the colloid. इस वजह से वो कोलॉइड की स्टेबिलिटी पर यहाँ पर वो करता है, ठीक है, तो कंट्रीब्यूट करता है। ओके, तो ये इसका बेनिफिट है ब्राउनियन मूवमेंट का। Clear. Charge on colloidal particles, तो प्रॉपर्टीज में अब बारी आती है चार्ज ऑन कोलॉइडल पार्टिकल्स की। Charge on colloidal particles, this is very very important property of colloid, ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। They always carry electric charge, ये बहुत ज्यादा जो है क्या बोलते हैं, ये जो कोलॉइडल पार्टिकल्स होते हैं हमेशा ही चार्ज कैरी करते हैं। डिस्पर्स फेज if positive तो डिस्पर्शन मीडियम नेगेटिव रहेगा, अगर डिस्पर्स फेज पॉजिटिव चार्ज है तो डिस्पर्शन मीडियम नेगेटिव है, और अगर डिस्पर्स फेज नेगेटिव है तो डिस्पर्शन मीडियम पॉजिटिव होगा, डिस्पर्शन मीडियम पॉजिटिव होगा। All the disperse phase particle carry same charge, जो डिस्पर्स फेज पार्टिकल है वो सेम चार्ज कैरी करते हैं, ठीक है। Why there is a charge on colloidal particle, charge colloidal particle पर क्यों होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज ध्यान रखना कि due to the electron capture by sol particles due during the electrical dispersion of metal. जब इलेक्ट्रिकल डिस्पर्शन ऑफ मेटल किया जाता है तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कैप्चर हो जाता है सोल के द्वारा, ये एक रीजन है। और जो दूसरा ज्यादा मान, मा, माना हुआ रीजन है वो ये है कि due to preferential adsorption of charge on the surface of disperse phase particle, this is the most important reason, preferential adsorption of charge, preferential adsorption of charge. तो ये जो प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन ऑफ चार्ज है ये क्या कहता है, इसका रूल क्या कहता है ये सुनो कि when two or more ions are present in the dispersion medium, जब दो या दो से ज्यादा चार्ज जो है, आयंस जो हैं वो मौजूद हैं डिस्पर्शन मीडियम के अंदर, तो प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन ऑफ आयंस उसका होगा, एड्सॉर्प्शन उसका होगा जो कॉमन होगा, common to the dispersion disperse phase, ठीक है। जो डिस्पर्स फेज पार्टिकल का कॉमन आयन है वो यूजुअली एड्सॉर्ब हो जाता है, तो प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन उसका होगा जो कॉमन आयन होगा, ठीक है। जो ज, जैसे आयंस बहुत सारे हैं और डिस्पर्स फेज है, डिस्पर्स फेज जिस भी चीज का है उस चीज से रिलेटेड वहाँ पर कौन सा आयन है, है ना, कौन सा आयन है वो जाकर के जो कॉमन होगा वो जाके एड्सॉर्ब होगा, ठीक है। तो ये कहलाता है rule of preferential adsorption of charge. तो इसलिए अब हम यहाँ पर इसको समझते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। क्या है एग्जाम्पल, इसमें क्या कर रहे हैं, AgNO3 को KI के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, तो AgI जो है यहाँ पर आ, क्या हो जाएगा? प्रेसिपिटेट होगा। और K plus और NO3 minus बनेगा। ठीक है K plus है। तो KNO3 जो है वो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होने की वजह से K plus और NO3 minus इसे डिस्पर्स फॉर्म में रहेंगे। लेकिन AgI जो है प्रेसिपिटेट हो जाएगा। अब अगर मान लो इसी में हम अगर ऐसा करें कि केस वन हमने लिया कि मान लो कि इसमें AgNO3 हमने एक्सेस में ले लिया। अब AgNO3 access में लेने की वजह से क्या होगा कि हमें पता है कि AgI precipitate तो होगा, K plus और NO3 minus disperse तो रहेंगे, लेकिन Ag plus के जो आयंस हैं, जो एक्स्ट्रा आयंस रहेंगे, क्योंकि Ag यहाँ पर AgNO3 जो है एक्सेस में है तो इस वजह से जो एक्स्ट्रा Ag plus है वो यहाँ पर बच जाएँगे। तो इस वजह से Ag plus के जो आयंस हैं वो भी यहाँ पर रह गए सॉल्यूशन के अंदर। तो अब क्या हुआ कि AgI जो हमारा यहाँ पर प्रेसिपिटेट था, जो प्रेसिपिटेट बन रहा था, पार्टिकल था, उसमें आसपास अगर सॉल्यूशन के देखें तो K plus है, NO3 minus है और Ag plus. Now this Ag plus being common to AgI, तो प्रेफरेंशियल एड्सॉर्प्शन क्या कहता है कि जो AgI है उसका जो कॉमन आयन रहेगा वही आके एड्सॉर्ब होगा। तो K plus NO3 minus और Ag plus में कॉमन कौन सा है? Ag plus है। तो Ag plus जाकर के इसके ऊपर जो है एड्सॉर्ब हो जाएगा। तो एड्सॉर्ब हो गया तो हम कहेंगे कि Ag plus being common to AgI is preferred for adsorption. और इसी वजह से क्योंकि पॉजिटिव चीज जो है उसके ऊपर आकर के एड्सॉर्ब हुई है, तो हम कहेंगे कि ये पॉजिटिव चार्ज सोल रहा। क्या रहा? पॉजिटिव चार्ज सोल रहा। Representation of colloidal particle Ag plus और AgI, यहाँ पर जो इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, इस कोलॉइडल पार्टिकल को Ag plus जो है वो AgI के ऊपर आया है, Ag plus जो है वो AgI के ऊपर आया है। ठीक है, बात समझ में आ गई यहाँ पर। ठीक है, ये रहा। फिर केस टू में अगर देखें तो सिमिलरली अगर मान लो Ki को हमने एक्सेस में ले लिया, Ki को अगर हमने एक्सेस में लिया तो AgNO3 जो है वो यहाँ पर Ki के एक्सेस में हमें पता है AgI और K plus और NO3 minus तो रह गई, लेकिन इस बार क्या है कि जितने आई Ag plus थे वो तो कंज्यूम हो जाएँगे, लेकिन I minus जो है वो एक्स्ट्रा बच जाएँगे, तो आई माइनस एक्स्ट्रा बच गया क्योंकि Ki हमने एक्सेस में लिया था। तो अब हम जब देखेंगे तो K plus NO3 minus तो रहेगा ही, AgI भी रहेगा ही, लेकिन इस बार जो होगा वो आई माइनस यहाँ पर आ गया है। आई माइनस जो है वो है, Ag plus नहीं है, Ag plus पूरा कंज्यूम हो चुका है, तो इस वजह से आई माइनस जो है कॉमन है AgI का, AgI और आई आई माइनस जो है कॉमन है, इस वजह से ये चीज इसके ऊपर आकर के चिपक जाएगी, यानी कि एड्सॉर्ब हो जाएगी। और एड्सॉर्ब हो गई तो अब इसके ऊपर एक नेगेटिव चार्ज आया है, तो I minus is preferred for adsorption over AgI as it was common, वो कॉमन था इस वजह से, और इस वजह से उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज सोल कहलाएगा। ये पूरा सोल कैसा कहलाएगा? नेगेटिव चार्ज सोल कहलाएगा। इसको रिप्रेजेंट करने का तरीका AgI के ऊपर आई माइनस या आई माइनस जो है वो AgI के ऊपर आ गया है, इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ठीक है, समझ में आ गया ये केस टू।
अब यहाँ पर जब एक और एग्जाम्पल लिया यहाँ पर, दूसरा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर टू, उसमें केस वन हमने लिया कि FeCl3 जब H2O के साथ यहाँ पर रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर Fe2O3.XH2 ये डिस्पर्स फेस रहा, यहाँ पर Fe3 plus है और 3Cl minus. Fe3 plus gets adsorb over the hydrated disperse phase particle, तो ये जो Fe3 plus है ये कॉमन था तो इस वजह से इसके ऊपर एड्सॉर्ब हो गया। तो इस वजह से यहाँ पर कुछ इस तरीके से बना रिप्रेजेंटेशन जो होगा, Fe3 plus जो है इस डिस्पर्स फेज पार्टिकल के ऊपर एड्सॉर्ब हो गया, तो हम कहेंगे कि यहाँ पर पॉजिटिवली चार्ज सोल्ट। ये कब केस लिया, जब हमने H2O hot लिया था तब हुआ ये, ठीक है। वहीं अगर मान लो यहाँ पर ये चीज मैंने NaOH के साथ करी होती, वाटर के बजाय यहाँ पर NaOH के साथ करा होता तो FeCl3 जो है same disperse phase particle same होता, लेकिन जो आयंस होते हैं कौन कौन से होते हैं, Na plus, OH minus और Cl minus. अब यहाँ पर इन तीन आयन में से ऐसा कौन सा है जो इस पूरी चीज के कॉमन है, वो है रहेगा OH minus ion. OH minus is adsorb over hydrated disperse phase particle, है ना। तो हाइड्रेटेड डिस्पर्स फेज पार्टिकल की वजह से कॉमन रहेगा OH माइनस, तो OH माइनस जाएगा इसके ऊपर एड्सॉर्ब, ये चीज हो जाएगी। तो इस वजह से यहाँ पर आएगा नेगेटिव चार्ज सोल। तो जो चीज कॉमन रही वो जाके एड्सॉर्ब हुई और उसी के रिलेटेड चार्ज आया, ठीक है। तो charge is the most important property of the colloid, as because of charge only the colloids are stable due to the repulsion between the particles which does not allow the particles to come together and coagulate. तो इस वजह से चार्ज जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है, क्योंकि चार्ज होता है तभी वो एक दूसरे से अलग होते हैं। अगर चार्ज नहीं होगा तो वो सब एक दूसरे से चिपक जाएँगे, अगर है ना, क्योंकि ब्राउनियन मूवमेंट हो रहा है तो वो सब एक दूसरे से टकरा के अलग क्यों हो रहे हैं, क्योंकि they have same charge. अगर सबके पास सेम चार्ज रहेगा तो सीधी बात है they will repel each other, और इस वजह से वो स्टेबल रहेंगे, डिस्पर्स रहेंगे, फैले रहेंगे। अदरवाइज वो सब चिपक जाएँगे एक दूसरे से और नीचे जम जाएँगे अगर चार्ज नहीं रहेगा तो, है ना। तो इस वजह से now AgNO3 excess जो, अब देखो यहाँ पर ये चीज बात हो गई यहाँ पर इसकी। अब सुनो, now AgNO3 excess में लिया तो हमको पता है कि AgI K plus NO3 minus और Ag plus बनता है, है ना। तो Ag plus आकर के इसके ऊपर एड्सॉर्ब हो जाएगा और ये बनेगा एक पॉजिटिव चार्ज सोल, है ना, इतनी बात हम जानते हैं। The opposite charge ion gets partially attracted to the charge sol creating a double layer called Helmholtz double layer. तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि AgI के ऊपर पॉजिटिव चार्ज सोल तो आ गया था, तो ये पॉजिटिव चार्ज सोल रहा जो कि एक फिक्स लेयर बनाई उसने, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि क्योंकि वो पॉजिटिव चार्ज था तो इस वजह से पॉजिटिव चार्ज जो है ऊपर ऊपर आ गया, तो ये क्या करेगा, हल्का सा नेगेटिव आयंस को अपने ऊपर अट्रैक्ट करेगा। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो NO3 minus और K plus में NO3 minus जो है वो नेगेटिव चार्ज है, तो इस वजह से Ag plus जो ऊपर ऊपर जमा हुआ है, जिसकी लेयर बन चुकी है, फिक्स लेयर एब्जॉर्ब हो चुकी है, वो NO3 minus को हल्का सा अट्रैक्ट करेगा और NO3 minus जो है उस अट्रैक्शन की वजह से यहाँ पर जो है एक डिफ्यूज लेयर फॉर्म करेंगे। डिफ्यूज लेयर मतलब मूवेबल not fixed ठीक है? तो इस वजह से ये चीज़ NO3 minus एक जम जाएगा यहाँ पर। और इसी को बोलते हैं ये फिक्स्ड लेयर और डबल लेयर डिफ्यूज लेयर को हम बोलते हैं हेल्महोल्ट्ज डबल लेयर क्या बोलते हैं? हेल्महोल्ट्ज डबल लेयर अब क्या होता है कि यहाँ पर ये प्लस है, यहाँ माइनस है तो इसकी वजह से यहाँ पर एक सेपरेशन ऑफ़ चार्ज क्रिएट होता है। इन दोनों के बीच में एक सेपरेशन ऑफ़ चार्ज क्रिएट हुआ। There is a potential difference which is created between the fixed layer and the diffuse layer due to the separation of charge और यहाँ पर एक सेपरेशन ऑफ़ चार्ज क्रिएट हुआ। और इसी सेपरेशन ऑफ़ चार्ज को this potential difference is called as electrokinetic और जीटा पोटेंशियल और इसी को हम इलेक्ट्रोकाइनेटिक या जीटा पोटेंशियल कहते हैं। क्या बात समझ में आई? इलेक्ट्रोकाइनेटिक या जीटा पोटेंशियल कहते हैं। This potential difference is called as electrokinetic और जीटा पोटेंशियल ठीक बात समझ में आ गई, है ना? Electrophoresis now this is the fifth property अभी हमने चार्ज चार्ज की प्रॉपर्टी पढ़ी। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस की। इलेक्ट्रोफोरेसिस जो होता है, वो होता है due to the charge on the disperse phase particle the movement of the colloidal particles on application of electric field happens towards the opposite terminal वो जो होता है, वो ऑपोजिट टर्मिनल की तरफ़ बढ़ेगा, ठीक है? तो वो चीज़ जो होती है, वो इलेक्ट्रोफोरेसिस होती है। तो due to the charge disperse phase particle the movement of the colloidal particles on uh, application of electric field uh, move towards the opposite terminal. जैसे ही हम इलेक्ट्रिक फ़ील्ड अप्लाई करते हैं तो डिस्पर्स फेस जो है वो पॉजिटिव चार्ज है तो वो नेगेटिव टर्मिनल की तरफ़ बढ़ेगा। अगर नेगेटिव चार्ज है तो पॉजिटिव की तरफ़ बढ़ेगा। वैसे ही डिस्पर्शन मीडियम जो रहेगा वो दूसरी तरफ़ बढ़ने लग जाएगा। ठीक है this movement और phenomena is called as electrophoresis इसी को हम इलेक्ट्रोफोरेसिस कहते हैं। डिस्पर्स फेज में पॉजिटिव जो रहता है वो पॉजिटिव अगर डिस्पर्स फेज पॉजिटिव है तो कैथोड की तरफ़ बढ़ेगा और डिस्पर्शन मीडियम नेगेटिव है तो वो एनोड की तरफ़ बढ़ेगा क्योंकि एनोड हमारा पॉजिटिव होता है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई, है ना? है ना? तो ये चीज़ है कि यहाँ पर हमने प्लस और माइनस लगाए, अल्ट्रा फ़िल्टर पेपर लगा दिया बीच में तो इससे क्या होगा कि जो पॉजिटिव चीज़ है वो नेगेटिव की तरफ़ बढ़ेगी इस तरफ़ को, और जो नेगेटिव चीज़ है वो पॉजिटिव की तरफ़ बढ़ेगी। ठीक है? तो इस वजह से restricting the disperse phase particle और बीच में अल्ट्रा फ़िल्टर पेपर लगाने से क्या हुआ कि जितने भी डिस्पर्स फ़ेज़ पार्टिकल्स थे फिर वो रुक जाएँगे। और जैसे ही वो रुक जाए ना तो restricting the disperse phase particle through the ultra filter paper and only allowing dispersion medium to pass through this process of electrophoresis is called as electroosmosis इसको हम इलेक्ट्रोऑस्मोसिस बोलते हैं कि जिसमें हमने जो मूवमेंट था disperse dispersion disperse phase particle का, उसको रेस्ट्रिक्ट कर दिया है यूजिंग अल्ट्रा फ़िल्टर पेपर तो यहाँ पर इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोऑस्मोसिस की प्रोसेस ठीक है? तो अब बात करते हैं हम यहाँ पर कोएगुलेशन की। कोएगुलेशन मतलब होता है, कोएगुलेशन का मतलब होता है कि नीचे जमा देना, इकट्ठा करवा देना। पहले हम चाह रहे थे कि स्टेबल रहे तो चीजों को हम चाहते हैं दूर दूर रहे, लेकिन अगर मान लो हमको किसी कारणवश हमको कोएगुलेट करना रहा तो क्या करेंगे? तो कोएगुलेट करना मतलब कि यहाँ पर हमको क्या करना है, नीचे जमाना है या अनस्टेबल बनाना है उसको। तो इसके लिए क्या करेंगे, the aim will be to attack on the reason of the stability of the colloid, that is most important, uh, importantly the charge, है ना। तो यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंटली द चार्ज, ये चार्ज है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हमको क्या करना है, जो रीजन ऑफ स्टेबिलिटी है उस पर अगर अटैक किया तो यहाँ पर ये चीज अनस्टेबल हो जाएगी और ये चीज नीचे जम जाएगी, ठीक है। अब मेथड्स ऑफ कोएगुलेशन की अगर हम बात करें, मेथड्स ऑफ कोएगुलेशन, तो इसमें सबसे पहला मेथड आएगा इलेक्ट्रोफोरेसिस, ठीक है। इलेक्ट्रोफोरेसिस जो रहा वो प्लस, आ, प्लस जो है वो माइनस की तरफ, माइनस की तरफ जाएगा और डिस्चार्ज हो जाएगा, माइनस जो है प्लस की तरफ जाएगा, पॉजिटिव, आ, आ, इलेक्ट्रोड की तरफ और डिस्चार्ज हो जाएगा और कोएगुलेट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने कोएगुलेशन करने के लिए क्या किया है, उसके चार्ज पर अटैक किया है, क्योंकि उसको डिस्चार्ज कर दिया अगर किसी तरीके से तो कोएगुलेशन तो हो जाएगा। फिर mixing two oppositely charge sols, अगर हमने दो अपोजिटली चार्ज सोल्स को मिला दिया, मान लो हमने एक पॉजिटिवली चार्ज सोल लिया, ठीक है, और दूसरा नेगेटिव चार्ज सोल लिया, तो दोनों चीजें मिल गई तो वापस से अगेन कोएगुलेशन हो गया, तो न्यूट्रलाइज कर देंगे वो एक दूसरे के इफेक्ट को, है ना। फिर एक तरीका है यहाँ पर बॉईल करने से, ठीक है, इसका जो तीसरा तरीका हुआ वो यहाँ पर बॉईल है ना, ये थर्ड मेथड होगा, ठीक है, थर्ड और ये फोर्थ मेथड कि बाय बॉइलिंग, तो बॉईल करने से काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स जो है बढ़ जाएगी, है ना। बॉईल करने से काइनेटिक एनर्जी की काइनेटिक एनर्जी तो पार्टिकल जो है वो बढ़ जाएँगे और कोलिजन्स जो है वो बढ़ जाएँगे। तो जैसे ही कोलिजन्स बढ़ेंगे तो चार्ज जो है वो कम हो जाएँगे, चार्ज पार्टिकल्स कम होंगे और कोएगुलेशन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से भी हम सोच सकते हैं। By persistent dialysis, continuous dialysis, है ना, परसिस्टेंट मतलब कि कंटिन्यूअस डायलिसिस, तो डायलिसिस या purification technique if continued for long then it will result in the loss of charge and hence coagulation, और इसी वजह से वहाँ पर कोएगुलेशन जो है वो हो जाएगा। तो डायलिसिस या प्योरिफिकेशन टेक्निक जो रहेगी if continued for long, अगर बहुत देर तक के लिए रही तो वो क्या होगा, it will result in the loss of charge, वो loss of charge, charge lose कर देगा और कोएगुलेट कर जाएगा, ठीक है। तो परसिस्टेंट डायलिसिस हो गया यहाँ पर। हाँ भाई, तो अब यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं हम कोएगुलेशन की, क्या बोलते हैं, मेथड्स ऑफ कोएगुलेशन में। तो सबसे पहले हम लोगों ने काफी कुछ देख लिया था, बहुत सारे तरीके थे। अब फिफ्थ मेथड जो आता है वो है यूज ऑफ इलेक्ट्रोलाइट। तो यूज ऑफ इलेक्ट्रोलाइट करना यानी कि यहाँ पर क्या कर रहे हैं, डिस्पर्स फेज पार्टिकल अगर पॉजिटिव चार्ज तो नेगेटिव आयन से न्यूट्रलाइज हो जाएगा वो, है ना। अगर मान लो हम उसमें नेगेटिव आयंस मिला दें तो वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा। ऐसे ही अगर डिस्पर्स फेज पार्टिकल नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव आयंस चाहिए न्यूट्रलाइज होने के लिए। So these ions which are responsible for the coagulation of colloids are called as coagulating और फ्लॉक्यूलेटिंग आयंस, ठीक है।
तो ये कोएगुलेटिंग या फ्लॉक्यूलेटिंग आयंस कहलाएँगे। तो नेगेटिव चार्ज है तो अब सीधी सी बात है, वो एक पॉजिटिव चार्ज है। एक नेगेटिव चार्ज सोल को एक पॉजिटिव आयन चाहिए रहेगा न्यूट्रलाइज करने के लिए। वहीं अगर हम बात करते हैं कि अगर हमारे पास दो नेगेटिव चार्ज सोल हैं, ठीक है, दो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल्स हैं तो वो क्या करेंगे कि अगर हमने एक टू प्लस एक वाई टू प्लस का लिया तो वो दो चीज़ जो है वो एक साथ दो कोलॉइडल पार्टिकल्स को लेकर के न्यूट्रलाइज करेगा, है ना? तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका मतलब ये है कि हार्डी एंड शोल्स रूल यहाँ पर आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बहुत बहुत इंपॉर्टेंट कि with greater charge on the ion comes greater power to coagulate तो यहाँ पर ध्यान रखना ग्रेटर चार्ज आयन के ऊपर होने से ग्रेटर पावर आती है उसको कोएगुलेट करने की। That is greater the charge on ion greater will be its tendency to coagulate greater the charge on ion greater will be its tendency to coagulate नीचे जमाने की टेंडेंसी ज़्यादा बढ़ जाती है। That is for negative charge sol negative charge sol की अगर बात करते हैं तो Al3 plus is more than Mg2 plus is more than Na plus ये ऑर्डर ऑफ़ फ्लॉक्यूलेटिंग या कोएगुलेटिंग पावर रहेगी। ठीक है? यहाँ पर Al3 plus जो है वो Mg2 plus से ज़्यादा रहा, फिर Mg2 plus Na plus similarly for positive charge sol FeCN6 4 minus जो है वो ज़्यादा रहेगा PO4 3 minus से SO4 2 minus से और Cl minus ठीक है? FeCN6 4 minus से PO4 3 minus से SO4 2 minus ठीक है? The minimum concentration of an electrolyte in millimoles per litre required to cause the precipitation in 2 hour is called as coagulating value ठीक है? तो ये चीज़ बहुत ध्यान रखना इंपॉर्टेंट चीज़ है कि minimum concentration minimum concentration electrolyte का जो मिलीमोल्स पर लीटर में चाहिए, जिससे प्रेसिपिटेशन जो है वो दो घंटे में हो जाए, उसको हम कोएगुलेटिंग वैल्यू कहते हैं। ठीक है? तो ये चीज़ ध्यान रखना। ग्रेटर कोएगुलेटिंग वैल्यू इसका मतलब लोअर कोएगुलेटिंग पावर ठीक है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो कोएगुलेटिंग पावर है, वो कोएगुलेटिंग वैल्यू से एकदम इनवर्सली रिलेटेड रहेगी। ठीक है? तो ये चीज़ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ये ऑर्डर ध्यान रखना कि इसके ऊपर देखो चार्ज ज़्यादा, जिसके ऊपर चार्ज ज़्यादा, वो ज़्यादा अच्छे से कोएगुलेट करेगा। यहाँ पर भी जिसके ऊपर चार्ज ज़्यादा, वो ज़्यादा अच्छे से कोएगुलेट करेगा। जो नेगेटिव वाले हैं वो पॉजिटिव को कोएगुलेट करेंगे, जो पॉजिटिव वाले हैं वो नेगेटिव नेगेटिव चार्ज सोल्स को कोएगुलेट करेंगे। ठीक है? तो इतनी बात तुमको अच्छे से क्लियर रहनी चाहिए। और अगर कोएगुलेटिंग वैल्यू की बात की जाएगी तो इसका ठीक उल्टा हो जाएगा, है ना? जो ऑर्डर आएगा वो उल्टा हो जाएगा अगर कोएगुलेटिंग वैल्यू की बात की जाएगी। ठीक है? Okay reason for stability of lyophilic sols की अगर बात करते हैं तो वो चार्ज और हाइड्रेशन दोनों होता है। अभी तक हमने बात करी थी कि जो स्टेबिलिटी का रीजन होता है, उस पर अटैक करेंगे तो कोएगुलेट करेगा वो। तो अगर यहाँ पर नॉर्मल लायोफोबिक सोल्स की बात करते हैं तो लायोफोबिक सोल्स जो हैं वो लायोफोबिक सोल्स के का जो स्टेबिलिटी का जो रीजन होता है वो चार्ज ही होता है। लेकिन जो लायोफिलिक सोल्स होते हैं उसमें चार्ज और हाइड्रेशन दोनों होते हैं, इसलिए तो लायोफिलिक सोल्स ज़्यादा स्टेबल होते हैं, ठीक है। So in order to coagulate lyophilic sols we use dehydrating agent along with electrolytes. तो इलेक्ट्रोलाइट्स जो हैं वो तो चार्ज को खत्म करने के काम आएँगे, लेकिन उसके अलावा जब हमको दूसरे रीजन पर अटैक करना है तो दूसरा रीजन करने के लिए हमको उसको डिहाइड्रेट करना पड़ेगा। तो डिहाइड्रेटिंग एजेंट और उसके अंदर डाल देंगे अलॉन्ग विद the electrolytes. तो इलेक्ट्रोलाइट्स तो चार्ज को खत्म करेंगे, लेकिन डिहाइड्रेटिंग एजेंट जो है वो हाइड्रेशन या सॉल्वेशन की प्रॉपर्टी को खत्म करेगा। और जैसे इन दोनों प्रॉपर्टी पर अटैक हुआ तब जाके ही लायोफिलिक सोल्स जो है वो कोएगुलेट करेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखना, जैसे एग्जांपल के तौर पर अल्कोहल या एसीटोन अगर हमने साथ में मिलाया अलॉन्ग विद the electrolytes तो वो चीज जो है कोएगुलेट करवा देगा, ठीक है, लायोफिलिक सोल्स को, ठीक है। प्रोटेक्शन ऑफ लायोफिलिक सोल्स, अब हम कोएगुलेट कर रहे हैं, अब हमको बचाना है, हमको कोएगुलेशन से बचाना है, तो कोएगुलेशन से बचाना है तो क्या करना पड़ेगा? So lyophobic sols being too unstable need protection from small amount of electrolyte, और इस वजह से हम चाहते हैं कि वो जो स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट अगर हम ऐड करते हैं तो उससे बच जाए। So in order to do so, इस वजह से हम क्या करते हैं, उसको बचाने के लिए क्या करेंगे, उसको बचाने के लिए, so in order to do so we prefer stable colloids, इसलिए हम वहाँ पर स्टेबल कोलॉइड्स यूज करते हैं आ, उनको बचाने के लिए, that is lyophilic sols. तो लायोफिलिक सोल्स को यूज करेंगे हम बचाने के लिए लायोफोबिक सोल्स को। Thus lyophilic sols are considered as protective colloid, इसलिए उनको प्रोटेक्टिव कोलॉइड्स भी कहा जाता है। So these lyophilic sols gets adsorbed over the surface of the lyophobic sols which protect them from small addition of electrolyte. तो these lyopho जो फिलिक सोल्स होते हैं वो एड्सॉर्ब हो जाते हैं लायोफोबिक सोल्स के सरफेस के ऊपर और उसको प्रोटेक्ट करते हैं छोटे मोटे स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स के ऐड होने से। स्मॉल अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट अगर हम ऐड करेंगे तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि लायोफोबिक फिलिक सोल्स जो हैं वो वहाँ पर एड्सॉर्ब हो गए हैं उसके सरफेस के ऊपर। जैसे एग्जांपल के तौर पर गोल्ड सोल जो है वो लायोफोबिक सोल है, तो वो आ, हमने वो जो है अनस्टेबल है, तो जिलेटिन या स्टार्च जो कि लायोफिलिक सोल्स है तो प्रोटेक्टिव कोलॉइड की तरह यूज हो सकता है, इसके अंदर हम डाल देंगे तो ये चीज जो है गोल्ड सोल को नीचे जमने से यानी कि कोएगुलेशन से बचा लेगा, ठीक है। तो इसी चीज को, इसी प्रॉपर्टी को हम गोल्ड नंबर कहते हैं। तो गोल्ड नंबर क्या होता है? It is the minimum amount of protective colloid in milligrams when added to 10 milliliter of standard gold sol is just sufficient to prevent the coagulation of gold sol on addition of 1 milliliter of 10% NaCl solution. 10% NaCl solution से अगर हमको ये एक इलेक्ट्रोलाइट है, इससे हमको बचाना है ठीक है, किसको? जो हमारा क्या बोलते हैं, ये प्रोटेक्टिव कोलॉइड्स है, प्रोटेक्टिव कोलॉइड मिला रहे हैं हम, कितना मिला रहे हैं, मिनिमम अमाउंट कितना मिलाएँ कि वो इस अटैक से 10 M L of gold sol को बचा ले, उसको हम गोल्ड नंबर कहते हैं। ठीक है, तो जैसे 10 M L gold gold sol है और ये हमारा 10% NaCl solution है, इसका हमने 1 एम एल लिया, ठीक है, और इसमें हमने मिलाया, तो हम कर रहे हैं इसके ऊपर अटैक ताकि ये हो जाए कोएगुलेट। लेकिन इसमें हम इसको बचाने के लिए हम यहाँ पर दूसरी चीज यूज कर रहे हैं, मान लो जिलेटिन। तो gelatin is a lyophilic sol, इसको बचाने के लिए तो minimum value of X is called as gold number. तो हमने मान लो एक्स मिलीग्राम ऑफ जिलेटिन इसमें मिलाया ताकि ये जस्ट प्रोटेक्ट हो जाए, तो इसलिए हम बोलेंगे कि यहाँ पर इसकी जो मिनिमम वैल्यू है, एक्स की जो मिनिमम वैल्यू होती है जिससे कि ये गोल्ड सोल कोएगुलेशन से बच जाए, तो उसे हम गोल्ड नंबर कहते हैं। तो gold number represents the protecting power of lyophilic sols. Lyophilic sols की प्रोटेक्टिंग पावर को रिप्रेजेंट करता है गोल्ड नंबर। तो गोल्ड नंबर जितना ज्यादा होगा प्रोटेक्टिंग पावर उतनी कम होगी, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। जितना ज्यादा गोल्ड नंबर उतना कम प्रोटेक्टिंग पावर, जितना कम गोल्ड नंबर उतना अच्छा, क्योंकि गोल्ड नंबर क्या है, अमाउंट ऑफ वो है प्रोटेक्टिव कोलॉइड कितना मिलाया है ना। Emulsions, last topic of this chapter, जहाँ पर अगर देखें तो इमल्शंस जो हैं वो colloids of liquid in liquid है। तो जैसे दो टाइप के होते हैं, एक ऑयल इन वाटर होता है, एग्जाम्पल मिल्क और क्रीम, वाटर इन ऑयल होता है जो कि एग्जाम्पल बटर होता है। So oil in water are generally unstable, ठीक है, वो अनस्टेबल होते हैं। So it requires emulsifying agents to stabilise, ठीक है, तो इसलिए हम उसमें इमल्सिफाइंग एजेंट्स यहाँ पर मिलाते हैं ऑयल इन वाटर को स्टेबलाइज करने के लिए। They form interfacial layer between disperse phase and dispersion medium. Disperse phase और डिस्पर्शन मीडियम के बीच में एक इंटरफेशियल लेयर बनाते हैं। Example of emulsifying agent for oil in water are proteins, gums, soaps, season, ये सारी चीजें जो होती हैं ये इसके एग्जाम्पल्स हैं emulsifying agents for oil in water. ऐसे अगर emulsifying agent water in oil की बात करते हैं तो हैवी मेटल सॉल्ट्स जैसे लैम्प ब्लैक हो गया है ना, heavy metal salts, lamp black, kajal, long chain alcohols, ये सारे जो हैं इमल्सिफाइंग एजेंट्स का काम करते हैं, ठीक है, तो इसको तुमको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके बाद फिर अगर प्रॉपर्टीज ऑफ इमल्शंस की बात करते हैं तो property, these are the dispersion of finely divided droplets in another liquid, ठीक है, दूसरे लिक्विड में यहाँ पर डिस्पर्स रहते हैं। Found by shaking the mixture of two immiscible और पार्शियली मिसिबल लिक्विड्स, ठीक है, ये दो ऐसी चीजें जो आपस में मिक्स नहीं हो सकती हैं उनको हम यहाँ पर मिलाते हैं। दे शो टिंडल इफेक्ट, वो टिंडल इफेक्ट शो करते हैं, ब्राउनियन मूवमेंट भी शो करते हैं क्योंकि after all they are colloids. Mostly negative charge होते हैं, ज्यादातर वो नेगेटिवली चार्ज होते हैं and can be coagulated by electrolytes. जैसे दूध जो होता है, ऑयल इन वाटर जो होता है, दूध is a type of emulsion, उसमें हम जब दही बनाना होता है तो नींबू डाल देते हैं या कुछ भी खटास डाल देते हैं जिस जो कि एक इलेक्ट्रोलाइट है, वही इलेक्ट्रोलाइट जो है उसको डिस्चार्ज कर दे मतलब डिस्चार्ज कर देगा जो इमल्शन है और इस वजह से दही जम जाएगा, है ना? तो दही जब जाता है ऑयल और वाटर अलग हो जाते हैं। So it can be diluted with any amount of dispersion medium it forms a separate layer with if disperse phase is added अगर डिस्पर्स फेस ऐड किया गया तो एक सेपरेट लेयर बन जाएगा। लेकिन डिस्पर्शन मीडियम ऐड किया तो और डाइल्यूट हो जाएगा। जैसे दूध में पानी मिलाया जा सकता है, लेकिन दूध में तेल नहीं मिलाएँगे। दूध में तेल डालेंगे तो वो चीज़ अलग लेयर बनाएगा। लेकिन दूध में अगर हमने पानी मिलाया, क्योंकि दूध और पानी, दूध को अगर देखा जाए तो उसमें पानी जो है वो डिस्पर्शन मीडियम है। तो डिस्पर्शन मीडियम मिलाएँगे तो डाइल्यूट हो जाएगा, है ना? तो इस वजह से मिला सकते हैं। ब्रोकन बाय हीटिंग और फ्रीजिंग और सेंट्रीफ्यूगिंग और उसको ब्रेक किया जा सकता है इन इन चीज़ों से, हीट करने से, फ्रीज करने से या सेंट्रीफ्यूगिंग करने से, ठीक है? अब क्वेश्चंस की बारी तो यहाँ पर चैप्टर खत्म होता है। अब हम क्वेश्चंस कर लेते हैं, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो नीट 2022 में आया हुआ question given below are the two statements. In the coagulation of a negative sol, the flocculating power of the three given ions in the order Al3 plus is more than Ba2 plus is more than Na plus है, ठीक है? तो जब हम नेगेटिव सोल्स के आयंस की बात करते हैं तो जो फ्लॉक्यूलेटिंग आयंस है, वो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि उसकी जो पावर रहेगी वो Al3 plus की ज़्यादा रहेगी then Ba2 plus की तो ये स्टेटमेंट तो एकदम सही है। फिर स्टेटमेंट टू की अगर बात करते हैं in the coagulation of positive sol the flocculating power of the three given salt is in the order तो यहाँ पर अगर हम इसकी बात करते हैं, यहाँ पर NaCl किसके कोएगुलेशन की बात हो रही है? पॉजिटिव सोल की। तो पॉजिटिव सोल किसके द्वारा कोएगुलेट होता है? नेगेटिव आयंस के द्वारा। तो नेगेटिव आयंस यहाँ पर कौन है? Cl minus है, यहाँ पर SO4 to minus है, और यहाँ पर PO4 three minus है। तो अब सीधी सी बात है कि यहाँ पर कौन सा जो है फ्लॉक्यूलेटिंग पावर का ये ऑर्डर तो उल्टा लिखा हुआ है, जबकि इसका सबसे ज़्यादा होना चाहिए था। तो इस वजह से ये स्टेटमेंट गलत हो गया है, ठीक है? तो इस वजह से statement one is correct and statement two is incorrect. In the light of the above statement, choose the most appropriate answer. Statement one is correct but statement two is incorrect. Four is the answer of this question. सही बात है ना? है ना? चलो एक और क्वेश्चन, नीट 2021 का question. The right option for the statement Tyndall effect is exhibited by. तो टिंडल इफ़ेक्ट जो है वो किसके द्वारा एग्जिबिट किया जाएगा? देख लेते हैं, एक यूरिया सॉल्यूशन है, एक NaCl solution है, एक ग्लूकोज सॉल्यूशन है, एक स्टार्च सॉल्यूशन है। तो हम जानते हैं यूरिया, NaCl और ग्लूकोज ये सब ट्रू सॉल्यूशन है, और ट्रू सॉल्यूशन टिंडल इफ़ेक्ट नहीं देते हैं। टिंडल इफ़ेक्ट कौन देता है? टिंडल इफ़ेक्ट देते हैं हमारे कोलॉइडल पार्टिकल्स। तो इस वजह से स्टार्च जो है वो इसका आंसर हो जाएगा स्टार्च सॉल्यूशन। तो इस वजह से Tyndall effect is shown by colloids, और इस वजह से आंसर इसका फोर होगा, कोलॉइड्स जो है वो स्टार्च है ना। तो ये चीज हो गई, आंसर इसका फोर। फिर measuring zeta potential is useful in determining which of the following property, ठीक है, कौन सी प्रॉपर्टी जो है हम यहाँ पर जीटा पोटेंशियल से निकाल सकते हैं? विस्कोसिटी निकाल सकते हैं क्या, सॉल्युबिलिटी निकाल सकते हैं क्या, stability of the colloidal particles निकाल सकते हैं क्या, या size of the colloidal particles निकाल सकते हैं। तो इसका आंसर जो है वो है स्टेबिलिटी, क्योंकि यहाँ पर जीटा पोटेंशियल जितना जो जीटा पोटेंशियल है, वो क्या बता रहा है? वो चार्ज को रिप्रेजेंट करता है, कितना चार्ज है। और चार्ज जो है वही स्टेबिलिटी डिटरमाइन करता है। तो जितना ज़्यादा चार्ज उतना ज़्यादा स्टेबल तो zeta potential is determined by charge and charge is denote stability and charge denote stability इसलिए आंसर इसका थ्री होगा, यानी कि स्टेबिलिटी होगा। ठीक है? बात समझ में आ गई। अब एक और यहाँ पर क्वेश्चन है नीट 2019 का क्वेश्चन है। Which mixture of the solution will lead to the formation of negatively charged sol colloidal sol AgI और आई माइनस का कौन सा यहाँ पर बनेगा? तो हम जानते हैं अगर हमको आई माइनस बनाना है, यानी कि हम क्या चाहते हैं कि के आई जो है, वो एक्सेस में होना चाहिए, है ना? हमने ये देखा था के आई को एक्सेस में होना पड़ेगा और अच्छा खासा एक्सेस में, ठीक है? तो अगर हम यहाँ मतलब अच्छा खासा नहीं, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर अगर देखते हैं 50 ml of 0.1 molar AgNO3 and 50 ml of 0.1 molar KI तो ये दोनों तो बराबर हैं तो इस वजह से यहाँ पर तो क्या बोलते हैं प्रेसिपिटेशन हो जाएगा। 50 ml of 1 molar AgNO3 and 50 ml of 1.5 molar क्या बोलते हैं 1.5 मोलर KI ठीक है तो यहाँ पर I minus जो है वो यहाँ पर एक्सेस में है, क्योंकि यहाँ पर इसके नंबर ऑफ़ मोल्स 1.5 है तो ज़्यादा है, ठीक है। वहीं अगर इसकी बात करते हैं 50 ml of 1 molar AgNO3 और 50 ml of 2 molar KI तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो वन मोलर 50 ml है और यहाँ पर टू मोलर है तो यहाँ पर तो टू मोलर के आई है, यहाँ पर भी एक्सेस में है बट ये बहुत ज़्यादा है। 50 ml of 2 molar AgNO3 and 50 ml of 1.5 molar Ki अगर यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर AgNO3 access में है तो यहाँ तो पॉजिटिव चार्ज सोल बनेगा तो ये हमारा आंसर नहीं होगा। अब बात करते हैं टू और थ्री की, इसमें दोनों में ही के आई ज़्यादा है, लेकिन हमारा जो प्रेफरेबल आंसर रहेगा वो टू रहेगा, क्योंकि in order to make the negative charge sol Ki must be in excess ठीक है? So this case is possible in option two and three but Ki must be in excess but not too much बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इस वजह से हम यहाँ पर सेकंड को प्रेफर करेंगे थ्री को नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर के आई जो है कुछ ज़्यादा ही एक्सेस में है, ठीक है? तो इस वजह से हमारा आंसर जो है टू होगा। On which of the following properties does the coagulating power of an ion depend? Coagulating power किस पर डिपेंड करता है? पहला magnitude of the charge on the ion alone क्या सिर्फ़ मैग्नीट्यूड ऑफ़ चार्ज पर डिपेंड करता है? क्या size of the ion alone पर डिपेंड करता है? क्या both magnitude and sign of the charge पर डिपेंड करता है? या sign of the charge on the ion पर डिपेंड करता है? तो इसका आंसर होगा थ्री जो कि मैग्नीट्यूड और साइन दोनों पर ही डिपेंड करता है। इस बात पर डिपेंड करता है साइन यानी कि पॉजिटिव है कि नेगेटिव है। पॉजिटिव होगा तो नेगेटिव वाले को करेगा, नेगेटिव वाला होगा तो पॉजिटिव वाले को करेगा। कोएगुलेट है ना? पहली बात, साइन पर तो डिपेंडेंट है, साथ में मैग्नीट्यूड पर भी डिपेंडेंट है, जो जितना हार्डी एंड शुल्ट्स रूल ये कहता है, जितना ज़्यादा चार्ज रहेगा, उतना ज़्यादा जो है वो यहाँ पर मैग्नीट्यूड ऑन चार्ज जितना ज़्यादा रहेगा, उतना आसानी से वो कोएगुलेट करेगा, उसकी कोएगुलेटिंग पावर उतनी ज़्यादा रहेगी। तो इसलिए दोनों पर ही डिपेंड करता है, इसलिए आंसर इसका थ्री ठीक है? Correct option for representing the Freundlich adsorption isotherm Freundlich adsorption isotherm की बात करते हैं तो यहाँ पर हम बोलते हैं कि ये कौन सा होगा? देखो यहाँ पर के एक्स बाय एम के पी की पावर 0.3 है एक्स बाय एम के पी की पावर 2.5 है, ये माइनस पॉइंट फाइव है, ये माइनस वन है। तो हमसे पूछा है कौन सा करेक्ट है तो हमारा आंसर होगा वन क्यों? क्योंकि हमको पता है कि जो पी की पावर में लगा होता है वो वन बाय एन होता है, और वन बाय एन की वैल्यू जो होती है वो ज़ीरो से वन के बीच में ही लाई करती है। तो ज़ीरो से वन के बीच में तो केवल यही ऑप्शन है जो लाई कर रहा है। इसके अलावा 2.5 ग्रेटर देन वन है, माइनस वन लेस देन ज़ीरो है, और माइनस पॉइंट फाइव भी लेस देन ज़ीरो है। तो इस वजह से हम बोलेंगे कि इसका आंसर हमारा वन हो जाएगा, क्योंकि ज़ीरो से वन के बीच में ही इसकी पावर लाई कर सकती है यहाँ पर। ठीक है, बात समझ में आ गई?
हाँ फाइनली हमने ये चैप्टर भी यहाँ पर फिनिश अप कर दिया है। सरफेस chhemmistrry काफ़ी बेहतरीन चैप्टर रहा और इसमें हार्डी एंड शुल्स रूल अच्छे से देखना और इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आते आते हैं। फ्लॉक्यूलेटिंग वैल्यू पूछी गई है कि फ्लॉक्यूलेटिंग पावर पूछी गई है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से करना। चार्ज वाला जो कॉन्सेप्ट है वो चीज़ प्रेफरेंशियल चार्ज की कौन सा चार्ज आएगा, किस चीज़ को किसमें मिला रहे हैं, ये सारी जानकारी अच्छे से होनी चाहिए। क्वेश्चंस की अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी तो फटाफट क्वेश्चन बन जाएँगे, बहुत ज़्यादा टफ नहीं रहेगा। ठीक है, लैंगमिर और क्या बोल सकते हैं हम, लैंगमिर तो नहीं, जो वो फ्रेंडलिक आइसोथर्म है वो काफी इंपॉर्टेंट है, उसको अच्छे से यहाँ पर हम लोग देखेंगे। ठीक है, बाकी सारी चीजें तो थ्योरी थ्योरी बेस्ड हैं, तो एक बार रीड करेंगे Bredig arc method, Brownian movement, ये सारी चीजें जो हैं वो बहुत ही आसानी से बन जाएँगी। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वन शॉट के लेक्चर में। Till then keep bye bye.